पहले दिन सेट और 14 वर्ष की उम्रुपूरी धेशन तक वो कफ के प्रभाव में होता है मतलब सीधा सही है कि बच्चों को बच्पन में सबसे ज़्यादा कफ के ही रोग होगा है सबसे ज़्यादा बच्पन जो होता है कफ के फिर 14 वर्ष की उम्र से शुरू करके लगबख साथ वर्ष की उम्र करके देनकंगीया क LAURIHB हो और नश्याद के सबस्ता, 14 आए पुर्ष की उम्र से 140 वर्ष की उम्र तक जो व्यक्ति है इस्त्री हो या पुरुष वो पित्त के प्रभाव में होता है मानि 14 साल से लेके 40 साल तक जितने भी रोग होगे 99 परसंट ये कि ये 40 साल मैंने किया, आयूवेट तो 60 साल की बात कर दा, ये 40 साल मैंने इसलिए किया है कि मेरे पास सप्ड़ों पेशेंट हैं जो बात के हैं 40 भी उमर, 40 की उमर में उनको घुटनी के साथ, कमर के दर, पाना है, इसलिए इसमें बात सबसे बिगडा हुआ है, तो 40 की उमर से हम शुरू करें और जीवन के आखरी दिन तक सबसे जादा बात का असर दोगा, बने 40 की बात के जो रोग शुरू होंगे आपके जीवन में, उमर के आखरी दिन तक तो आपको सबसे जादा तो बात के के रोग होंगे 40 प्लस पित्त के होंगे 14 प्लस 14 प्लस और कफ के होंगे 1 प्लस यह 0 प्लस इतनी मोटी बात की बाद अब हम पढ़ते हैं अश्टांग हिर्द्यम के सूत्र पर यह भूमिका मुझे बनाना इसलिए ज़िए ज़िए था कि मोटी जानिकार हमें लेगा है अश्टांग हिर्द्यम में बागवट्टी जी कहते हैं कि जिन्दगी भर बात पित्यकफ को संतुलित रखना ही सबसे बड़ी कला है और पौशन है कि सारी जिन्दगी आपको एक ही काम करना है प्रयास पूर्वक्त कि हमारा वाथ हमारा पित्त हमारा कफ हमेशा से सुरक्षित रहे नियवित रहे संतुलित जितना चाहिए उतना बात रहे जितना चाहिए उतना पित्त रहे जितना चाहिए उतना बात पित्त कफ हमारा रहे तो इसके लिए क्या करना है वो साथ हजार सूत्र है उसमें से पहला सूत्र बहुत चोटा सा सूत्र है आप पिछी जेटी पिर मैं आपको समझाओंगा कि यह सूत्र का मतलब क्या है और इसका असर इत्रा बात्य तकफ को जीमन भर संसुलिप रहता है तो उसका पहला सूत्र ह है कभी भी खाना खाने के तुरंत बात पानी नहीं कुलना कि पहला सूत्र है कभी भी खाना खाने के तुरंत बात पानी नहीं कुलना कि इतना सा इस कभी भी जीवन में खाना खाने के बात तुरंत पानी नहीं नहीं कुलना लिख लिख लिए आपने चलिए अब इसको समझ दे क्या कहा ये इस बाद वर्ट जी आने के बाद पानी नहीं तुरंत पानी नहीं अब आप इसको उल्टा करके देखिए कि हम तो रोज यही करते हैं मैंने 100 इसे 90 लोगों पो देखा है यह वो पानी यह बिना खाना नहीं खाते पानी पेले होता है को बहुत साने लोग को खाने से ज़्यादा पानी कि पीछे जो चार रोटी के ने का इसी इस तर्च कि अस्था में बागवट जी बिल्कुल ऐसी बात क्या है थि पानी ही नहीं प्वारीत तक्राइब यह जानना बहुत जरूरी है कि क्या इसी है कि हमारा जो शोड़ियर है यह पूरा केंगर है हमारा पेट यह पूरा शरीर चलता है पेड़ की ताकत सब्वक और पेट चलता है भुझली की ताकत से जो तो कुछ भी हम खाते हैं, वो ही हमारे पेट की तार है, हमने दाल खाई, हमने सबजी खाई, हमने रोटी खाई, हमने अचार खाया, दही खाया, लस्ती पिया, कुछ भी, दूद, दही, छाच, लस्ती, फल, खादी, ये सब कुछ भोजन के लूप में हमने गहट किया, ये पे पेट में सब्तू जाता है। इसको हम हिंदी में कहते हैं आम आशाय। कभी आप अनोटोमी का फिजिलोजी का कोई कलेंडर आजकल आते हैं शरीर विद्यामी के जिसमें शरीर के एक एक फंट को दिखाया जाता है। एक कलेंडर खरीद लीजिए दस-पंदर रुपर आएगा घर में टांटर रखिए। उस कलेंडर में आपको बताए जाएगा आपका पेट में जो नाभी इस्थान है। उसके विकुल लेफ्ट में एक इस्थान है उसको आमाशाय करते हैं आमाशाय। उसी इस्थान का एक द अंग्रेजी में हैं, एक संस्कृट में हैं एक पंजाबी में क्या कहता है। इस्थान है। यह इस्थान हमारे शरीव का सबसे महदू का इस्थान है। और यह इस्थान है। यह इस्थान है। इसमें अधिक से अधिक साड़े-300 ग्राम शट उसके लादा शरीव में है। वह कुछ भी कहते हैं, अब आमाशाय में क्या होता है। खाना जैसे ही पहुचता है यह निधा भगवान की व्यवस्ता है शरीव में है। तुरंत इस्म अगनी बिलाके बोलते जट्राइब यह जट्राइब होने वाली अगनी है यह आग ऐसी ही होती है जैसे रसोई गैस की आग आपकी रसोई गैस है ना एलपीजी सिलिंडर से जो अपने स्विच ओन किया आज जल गए ऐसी पेट जैसे आपके खाना खाया तुरंत आज जल गए यह ऑटोमेंटिक है रोटी का पहड़ा पहड़ा तुकड़ा आपने मुह में डाला इधर आज जल गए यह अगनी तब तक जलती है । जब तक खाना पचता है कि डाइजेस्ट है आप खाना खा रहे हैं कर दिया थोड़ा चावंड डाल रीज तो जब तक अठीज बने कि इसी तरह से आपने पानी रख दिया चावल डाल दिये अब जब तक अगनी जलेगी चावल पके आपने पानी रख दिया दान डाल मैं गटाके पानी पे लिया और खूब ठंडा पानी पे लिया और नहीं लोग तो बोतल पर बोतल उतार दिया अब होने कि अब हमारे पेट में धो ही क्रिया को थी खाने के पचने में एक जिसको करें ढब Reserve क्रिया जिसन दूसरी है आप्रमेंटेशन हे अक्रोभत लिवागा और जाःसी यंग का मतलग है खाना पचेगा तो रस बनेगा जो रस बनेगा तो उसी रस मेंसे मास बनेगा मास जिसको आप फ्लेश पर उसी रस मेंसे मज्जा बनेगी फिर उसी रस मेंसे रट बनेगा फिर उसी मेंसे वीरे बनेगा फिर उसी मेंसे हड्डियां बनेगी बोन्स फिर उसी मेंसे मल बनेगा एक्सक्रीटा, इस्टूल फिर उसी में से मूत्र भी बनेगा तो मास, मज़ा, रक्त, वीर, मल, मूत्र, अस्थी और सबसें अंत में मेद बनेगा ये फ़्म होगा जब खाना पचे गाता और आप ज़रा ध्यान से सुने इन शब्दों को मास की जरूरत है हमको मज़ा की भी जरूरत है रक्त की भी जरूरत है वीरी की भी जरूरत है अस्थी भी चाहिए, मेद भी चाहिए ये सब हमें चाहिए क्या नहीं चाहिए, मल नहीं चाहिए और मूत्र नहीं चाहिए तो मल और मुत्र तो बनेगा जरूर, लेकिन वो हमें चाहिए नहीं, शरीर को चाहिए नहीं तो शरीर हर दिन उसको छोड़ देगा, मल को भी छोड़ेगा, मुत्र को भी छोड़े बाकी जो चाहिए, शरीर उसको धारत करेगा खाना जब भजम होगा पचेगा तो रस बनेगा रस मैंसे मास बचा रक्त वीर मल मुत रस्ती बेद बनेगा मल मुत्र की जरूरत नहीं है शरीर उसको छोड़ देगा बाकी सब चीजों की जरूरत है शरीर उसको धारत कर लेगा यह एक है दूसरी तरफ क्या होगा आग नहीं जलेगी आपने गटागेट पानी पी लिया तो वही खाना सड़ेगा और सड़ने के बाद उसमें से जहर बनेंगे तो सबसे पहला जहर जो बनता है खाना सड़ने के बाद उसका नाम है यूरिक एसिड कई य करुछ के बार आप नायके जाता यह तेक है यह तकलीफ मुझे ऊड़र तो डरफ तो डॉक्तर सुरें ताइग्नोसिस करके आपको यूरिक एसिड नहीं ज़ल नहीं कफ G entre इस आध एगर अगर आपने इसको कट्रूल नहीं किया या बंद नहीं किया то यह आपके शरीर को कुस स्थती में ले जा सकता है कि आप एक कदम भी चल ना सके तोटली बैट रेडिंग हो जाए बिस्तर पे ही आपको पढ़ा रहना पड़े पिशाप भी बिस्तर पे निकले और आपको सेल्डास भी बिस्तर पे करनी पड़े यूरिक ऐसे इतना खतर ना ले वहां त बनता है वरीर में उसी को कहते हैं एन्डी एल लो डेंसिटी लिपो प्रोटीन माने खराब कॉलेस्ट्रॉल को है डाक। आपको लूर्टर क्षार को कहता है कॉलेस्ट्रॉल कौन सा बहुत है आप और जाद़ डीप लो डनसिटी लिपो प्रोटीन और इससे भी ज्यादा खराब और एक विश है वो है VLDL, Very More Density Lipoprotein, यह भी कॉलेस्टरॉन जैसा ही विश है, अगर VLDL बहुत बढ़ गया, तो भगवान में नहीं बचा सकता, फिर्टी खराब इस्तिती है शरी, और एक उधारन देता, खाना जब सड़ता है पेट में, तो इसी में से कुछ और भी जहर बनते हैं, उन जहर के कुछ नाम हैं, अंगरेजी में हम कहते हैं, ट्राइगलिसराइट्स, डाप्टर आपको डाइगनोस करके कहता हैं कि आपका ट्राइगलिसराइट्स बहुत बढ़े बुए हैं, समझ लीजिए, विश निर्मान हो रहा है तो कोई यूरिक एसिट के नाम से कहें, कोई कॉलेस्ट्रोल के नाम से कहें, कोई LDL के नाम से कहें, या ट्राइगलिसराइट्स, समझ लीजिए, ये सम विश हैं, और ऐसे विश एक सो थीन हैं, मैंने आपको चारपाँच नाम ले ये सारे विश तब बनते हैं, जो खाना पचता खाना सबता है मतलब समझ लीजे किसी का कॉलेस्टरॉल बढ़ा हुआ है तो एक in मिनट में ध्याना नांज यह खाना पच नहीं रहा है खुरी सब्सक्राइब कीजिए एक ही मिनWhen कर लिजिये आपकी खाना पच नहीं रहा हे कोई कहता है यूजी समझने में यह पच नहीं बनता खाने के पचने पर बनता है मास बज्जा रत वीरे मल उत्र हस्ती में यह सब पचने पर नहीं पचने पर क्या बनता है यूरेक ऐसे ट्राइगलिस्टराइड कॉलेस्ट्रॉल को यही आपको रोगों का कारण बना देती है तो अब्स customers किस बाद पर देना है इनमस Rules का की एक गहांद रहे हैं वो पूरा ठीक से पचना चाहीए और खाना ठीक से पचना चाहीए इसके लिए पेट में आग जलनी ही चाहीज़ चूंकि बिना आग के खाना पकता नहीं है और पचता भी भी रसोली में आग नहीं है आप कुछ नहीं बना सकते पेट में आग नहीं है कुछ नहीं पचा सकते तो महतु की बात है खाना खाना नहीं महतु की बात है खाने को पचाना आपने क्या खाया, कितना खाया, यह immaterial है, कोई कहता मैंने 100 ग्राम खाया, कोई 200 ग्राम, कोई 500 ग्राम, यह immaterial है, पचाया कितना उसमें से, वो material है, वो महत खाया, आपने 100 ग्राम खाया और 100 ग्राम बचाया, बहुत अच्छा है, और 200 ग्राम खाया और सिर्फ 100 ग्राम बचाय बहुत बेकार आपका report card बहुत कराट था 500 gram खाया और उसमें से 200 g ram भी पचाने ही सके तो बहुत कराद ही अगर 100 g ram खाके 200 g ram खाके पूरा पचानिया तो बहुत अच्छा आपका report card था तो हमें ध्यान दिहाने रखना है कि खाना खाना महतु का नहीं खाने को पचाना और खाने को पचाने के लिए महतु की चीज है अगनी तो अगनी जलेगी तो खाना पचेगा इसका मतलब खाना खाते ही पानी नहीं पिएंगे तभी अगनी जलेगी तभी खाना पचेगा तभी उसमें से मास मजजा रख तो मेरी म सवाल आना ही चाहिए आपके मन में कि ठीक है बात तो अभी समझ में आ गए कि खाने के तुरंब बात तो पानी लगी पीना लेकिन इतनी देर कर अब यह जो देर वाला किस्सा है इसको समझ ले हम जो खाना खाते हैं उसके पचने की तीन अवस्थाइं हैं पहली अवस्था य तो आपके शरीर में खाया हुआ सॉलेड और लिक्वट दोनों एक दूसरे में मिक्स होता पेस्ट बनता यह पेस्ट बनने की अवस्था एक घंटे 30 मिनट तक रहती है शरीर में और एक घंटे 30 मिनट तक ही अगनी भी जलती है पेट में अगनी का सबसे बड़ा काम है इसमें मदल देना यह अगनी का मुख्य का एक घंटे 30 मिनट के बाद अगनी अपने आप कम हो जाती है बुझ तो नहीं जाती है लेकिन कम हो जाती है उसके बाद क्या होता है उसके बाद आपके खाने का रस मनना शुरू होता है अब आप जानते हैं कि जब भी किसी चीज का रस बनेगा तभी उसमें पानी की जरूरत आएगी आपको अगर मैं यह कहूं कि आम का रस बनाएगे तो आम कछिलका उतारेंगे फिर उसका पल्प निकालेंगे फिर पानी मिलाएंगे तभी रस तैयार होगा वो पानी चाहे जूब के रूप में मिलाए या सीधे पानी मिलाएंगे तो आप भी करेंगे पल्प निकालेंगे फिर पानी मिलाएंगे जब भी रस निर्माण होता है बिना पानी के नहीं होता तो पेट में भी रस का निर्माण बिना पानी के नहीं होने वाला तो जब देड़ घंटे के के बाद ही रस बनना है तो आप खाना खाने के देड़ घंटे के बाद ही पानी पीना कुछ लोग ऐसे हैं दुनिया में जिनको खाना खाने के एक घंटे के बाद ही रस बनने लगता है कुछ ही लोग हैं बागी सब को नहीं बनता जो लोगों को एक घंटे में बनने लगता है वो लोग हैं जो बहुत मेहनत करते हैं केड़ में हल चलाते हैं फावड़ा चलाते हैं पत्थर तोड़ते हैं सरब पर रिक्षा खीच के ले जाते हैं हाथ गाड़ी लेके जाते हैं जो बहुत मेहनती लोग हैं उनको पेट में खाना खाने के एक घंटे में ही रस बगने लग तो क्लियर हो गया, खाने के तुरन बाद पानी नहीं पीना है, डेवल गंटे के बाद पानी पीना है, और डेवल गंटे के बाद कितना पानी पीना है, जितनी एक्षा करें उतना, एक गिलास, दो गिलास, तीन गिलास, पांच गिलास, आपकी जितनी प्यास लगी है, उतना कि रहुत को हम उसका में लुषा खाभाay मेशनी है विздते फिरते फोली फी उसका है जितना जाहे उत्ना त्युक्ट he द्जान रखना है खाना खुटाहने से 40 मिनट पहले 48 मिनिट 47 मिनिट पहे आप बोलेंगे 48 मिनिट का क्या कैलिकुलेशन है एक गंटा क्यों नहीं कहां मैंने 48 मिनिट क्यों कहां 50 मिनिट भी कह सकता था बात ऐसी है कि जब आप पानी पीना शुरू करते है तो पानी मूँ में जाता है और बात में सभी अंगों में जाता है मास में भी जाता है मज्जा में भी सब जगे जाता है रक्त में भी जाता है और अंत में पानी जो सर्पलस होता है माने जरूरत से ज़्यादा होता है शुरी को वो मूत्र पिंड में आके एकठा हो जाता है बाद में आप यू मूत्र के साथ उसको बाहर निकाल दे तो मूँ में पानी शुरू किया, मूत्र पिंड तक आने में उसको 48 मिनट ही लगता है, तो आयोवेज में ये कहा गया कि जब ये 48 मिनट पूरा हो जाए और मूत्र पिंड में स्थिर हो जाए तो पेट तो खानी हो ग के लास, तीन के लास, क्वांटिटी आपकी के उपए, तो खाने के पहले पानी पीना है, तो और ताई समय में, खाने के बाद पीना है, तो डिड़ धिंटे पर, अब आगरी प्रशना आएगा, खाने के बीच में, बीच में पीने के लिए कहा गया है कि कोई मजबूरी है, मुझा हैं को इमर्जेंसी हैं तो पी सकते हैं एक या दो पूट झाले में फस गया है फोगियो इस फिई हैं और मजबूरी आ रहे हों फाना खाते और गाउने तुर फिर तो वी आप और एक छूप्र फिसकते है और तीसरी एसी एक मझबूरी है और मजबूरी आयुदेद में ये कही गई है कि जब आप दो अन्म का खाना खाएं तो बीच में जरूर पानी पीना है दो अन्म का खाना मतलब रोटी खा रहे हैं गेहूं की और चावल में खाना है आपको चावल एक अन्न है गेहूं दूसरा अन्न है मकी की रोटी खा रहे हैं और उसके साथ चावल खा रहे हैं मखी एक अन्न है चावल दूसरा हैं तो जब भी दो उंद का खाना आप एक खाने के बाद दूसरा खाने से पहले थोड़ा पानी जरूर पीना निवारे है कि पारानी थे नहीं हैो नहीं पीएंगे तो नकसान कुछ नहीं होगा लेकिन पीएंगे सो फाइदा बहुत om एक खाने के बाद पानी कैसे पीना गटmüş पीना जाना उड़ा पानी के को करके बताugen कि क्यों पीलें आपके पेप में इंजाइम्स जो है न पचाने के लिए है अलग हैं यह उनको पचाने के लिए अलग हैं चावल वाले यह पानी बीच में जो पीना है वो एक दो सिपसे जादा नहीं है इस पर मैं उंतर दूंगा लेकिन थोड़ी देन के बाद अभी हम जो बात कर रहे हैं वहां तक सीमित है कि हमके बीच में पानी पीने के लिए तीन कंडिशन में बता ही या तो गले में खाना फस गया तो मजबूरी है या तो खासी आगई मजबूरी है लेकिन पॉजिटिव जो बिना मजबूरी का काव हो यह कि एक अन्म खाने के बाद दूसरा शुख होने से पहले दो तीन से पानी पी लिजे उसके बाद दूसरा अन्म शुख करें अब आखरी बात जो इस एक नियम से जोड़ी कुई है वह यह कि ठीक हमको समझ में आ गया खाने के डेड़ गट पी सकते हैं कोई भी फल का रस पी सकते हैं दूसरा कहा गया कि खाने के तुरन बाद आप चाहें तो लसी पी सकते हैं और तीसरा कहा गया कि खाने के तुरन बाद आप चाहें तो दूद पी सकते हैं तुरन भाद उसका भी टाइम बताने जा तुरन खाने के बाद अगर पी पी सकते हैं, दूसरी लसी पी सकते हैं, तीसरा दूद पी सकते हैं. अब बहुत अच्छा सवाल पीछे से आगया, इसका भी कोई टाइम है? हाँ, है. आयूर बेदमें बिना टाइम के कुछ नहीं है. हर चीज के खाने का टाइम है. मुनफली का दाना कब खाना चाहिए? चना कब खाना चाहिए? गुड कब खाना इसके भी टाइम फिक्स हैं. मुन की दाल किन दिनों में खानी चाहिए? कब नहीं खानी चाहिए? उसके भी टाइम फिक्स है. और की दाल, तूर की दाल कब खानी चाहिए? मा की दाल, हर एक चीज का टाइम फिक्स है. इसी के साथ हजार सूत्र है लेकिन आप घवराईयों मत इतने जादा नहीं बताऊंगा नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगा मैं आपको सीधे सीधे कुछ 20-25 या पच्छा सूत्री बताने वाला हुआ अब प्रवारा है उसको मैं रिपीट कर रहा हूँ आपको याद भोजा इसी एट खाने के तुरंगा पानी पीना और खाने के तुरंट बाद दूसरी कोई चीज पीने है पानी को छोड़कर तो लसी पीने है दूप पीना है और जूस पीना है इसमें जो ध्यान रखने की बात है वो ये कि जब भी जूस पीना है खाने के तुरंट बाद वो सबेरे ही पी सकते है नाच्टे के बार, ब्रिक्पास्ट के बार जब भी जूस पीना हो तो सबेरे ही पी सकते हैं आप पूछेंगे क्यों, बात सीधी सी ये है कि फल को या जूस को पचाने वाले जो एंजाइम्स हैं हमारे पेट में वो सबेरे ही सबसे ज़्यादा होते हैं तो सुबे के समय अगर आप जूस पी रहे हैं या फल खा रहे हैं तो जूस का एक एक बूद आपके शरीव में डाइजेस्ट हो जाएगा और वही जूस रात को पीएंगे तो वो सब फ्लश आउट होगा यूरिन के साथ उसका कुछ भी उप्योग नहीं आए तो सुबे सुबे जूस पीना सबसे अच्छा हरे एक बूद उसकी पचे हमारे शरीव को दुपहर के समय लसी पीना ही सबसे अच्छा क्योंकि दुपहर के समय हमारे जूस जो एंजाइम्स होते हैं वो दही को और लसी को डाइजेस्ट कराने वाले है, दुपहर को, तो दही या दही की कोई भी चीज खाना, दुपहर को ही सबसे अच्छा, सबसे अच्छा, सबसे अच्छा है, नुकसान थोड़ा हो सकता है, कब होगा, जब आपकी उमर 40-45 क्रोस कर जाएगी, 40-45 तक तो क्य मैं आओगा थोड़ी देर में, जो दो-दो गिलास लसी पीते हैं, वो काम भी बहुत करते हैं, आप से जादा करते हैं, उससे जादा करते हैं, उनको अभी बोलो कि पांच एकड़ का खेत जोतना है, तो वो चले जाएंगे, मेरी तो हिम्मत नहीं, आदे एकड़ में बैठ जादा हैं, तो जो गाओं में अभी महनत कर लेते हैं, हिम्मत उन में है, उनके लिए तो कुछ चीज़े एक्सेप्शन में आजाती हैं, मैं बात कर रहा हूँ आपकी, आप से मतलब जो शरीर शर्म जादा नहीं करते हैं, शहर में रहते हैं, ऐसे लोगों के लिए मैं आई जौसी पीएंगे दुपहद को, जूसी पीएंगे सबेगे, दूध का सबसे अच्छा समय है सूरियास्त के बार, जब तक सूरज रहता है, दूध को पचाने वाले Engyimensे पेट में नहीं आते हैं, जैसे ही सूरज डूग जाता है, दूध को पचाने वाले Engyammed में जबर जस् तो अब माताओं को यह परिवर्तन लाना पड़ेगा और आपको अपने बच्चों को सबेरे जूस पिला कि स्कूल बेजना पड़ेगा एक मिनट अशुर भाई का सवाले में एक पिरेट आपका सवाल है बहुत जैनुएन है पते आला में हूँ या जलदे में लोद्याला में हो या दिल्ली में ज्यादा तर घरो में मैंने भी देखा है पाता है अपने बच्चों को इसकूल बेज ती है तो दूद पिला के भेज पिला कर इन सबसे मेरी प्रांथना है कि उनको जूस पिला कर बेंचे बच्चे की दूद पिने की इक्षा नहीं होती आप मार के पीट के जवर जस्ती अपना फोर्स दिखाकर उसको पिला देते हैं इक्षा क्यों नहीं होती इंजाइमस ही नहीं है उसको बचाने होती है इसी एक्षा भी नहीं होती तो वो सही है एक्षा नहीं होती उसकी तो आप उसकी इक्षा का सम्मान करिए बस उसको सबेरे जूस पिलाना शुरू कर दीजे जूस नहीं पी सकता है तो फल खिलाना शुरू कर दीजे सबेरे का स स्कूल से लटते हैं तो दही का समय fix कर दीजे आप दही के लाइए लसी खिलाइए मठा के लाइए जो की नहीं और शाम का समय fix कर दीजे दूठ का अधिम में हम चाय काफी लेतें जाव के पहले एक नियम जो क्लियर हो जाए हम सब को बोगे हैं चोटे बच्चे दूर मालते हैं देखिए मैं एक खुदी करने जा रहा हूं आप एक मिनट के लिए बस शांत रहें घहरे रखेंगे मैं जो कहने जा रहा हूं उसको ध्यान से सुने यह जो नियम है जो मैंने बता दिया यह सामन्य लोगों के लिए ठीक है अब इसमें कुछ एक्सेप्शन से मैंने आप से काना अब हर नियम में कुछ एक्सेप्शन होता है इसमें पहला एक्सेप्शन यह है कि जो बच्चे मां के दूद पर निरभर हैं लगभव दो से धाई साल की उमर तक कई बच्चे तीन स ठीक है कि जो पूरी तरह से मां के दूद पर निरभर हैं उन बच्चों पर यह नहीं लागू नहीं होता मानें उनको एक्स्कलूड govern करके आप बात करेने मां के दूद पर निरभर पच्चों को दो भूख लगेघे उनको दूद पीना है क्योंकि उनके शरीर में तीन साल तक तो दूढ़ी हैं रगी वाले एंग्याइम्स तो तीन साल के बाद था को पचाने वाले एंग्याइम्स देड़ों पहुने दो साल के बादी बच्च के शरीड में आना शुरू होते हैं उसके पहले तो सिर्फ दूद और दूद के ये जैंस हैं उनको पचाने के लिए तो जो बच्छे मां के दूर पर निर्व रहे हैं उनको छोड़कर सभी के ऊपर ये नियम लावू होगा दख कहते हैं कि पास सब्सक्राइब रात के दूर नहीं देना चाहिए वह बैट बैटिंग करेंगा अब यह जो बैट बैटिंग है यह डिस यह हैं और दूर्ट जो है वो चाही है एल्किलाइं जी तो जो चाहरी चीजें है इसको और दूसरे तरीके से मैं समझाने की कोशिश कर करेंगा जितनी चाहरी चीजऑ रहें वो सब आप सूरज डूपने ऑद खाईए कि तो शरी निद्र को बहूत काम करते नी और जतनी अमली चीज़ें एक इस बूरत निकलने के बार कहिए Mickie तो शरी शरीर को बहुत लाप कर थे अमली अने as a prophetic ठोड़ी कटी तही एक हकता होता हुटका कटापन उसमें आता कितना भी ताजातों तु handlar हलका कट्टापन उसमें होता है तो हलकी खटी ज्यादा खटी रस वाली ये सब चीज़ें अमली हैं और जिनका स्वाथ थोड़ा कसेला होता है या नॉर्मल होता है जैसे पानी जैसे दूप वो नॉर्मल स्वाथ के हैं और बाकी सब कसेली चीज़ें तो ज्यादा कसेली है सूर्सभाने के बाद ही सबैस्का सब्सक्राइब सबसुंने केबाद है आगे दूसरे सूंतर पर चले दूस्षा सूंतर है लिख लोगा है लिए फिर बात स्क्रीट पहले पाथ में जी चाय की बात हो चलो चाय ही पढ़नेते हैं चाय के बारे में चाय जो है ना आपके देश का उतफादन नहीं है पहली बात जानकरी के लिए खता अंग्रेज आये थे जब इस देश में तो चाय का पौधा साथ ने लाए थे और उन्होंने भारत में कुछ ऐसे इस्थान है जो अंग्रेजों के अनकूल जहां ठंड जादा पड़ती है उन इस्थानों पर पहाड़ियों पर चाय के पौधे लगवा दिये तो उसमें से चाय भूने लगी अंग्रेज अपने साथ चाय लेके आये थे भारत में चाय कभी भूल नहीं 1750 के पहले इस देश में एक भी नामों निशान नहीं था बिटिशर में देश में फिर इस इंडिया कंपपीनी लेकर तो उन्होंने ऐपने लिए लगवान लगाए कियों लगाए चाय एक मैडिसीन मेडिसें इस बात को ध्यान से सुनिए चाय एक मेडिसें उनноеकि तिहों के लिए जिनका ब्लड प्रेशर लो रहता है चाय मेडिसिन है और जिनका ब्लड प्रेशर नॉर्मल और हाई रहता है चाय उनके लिए जहर है बता रहा हूं ना आगे बढ़ते हैं चाय उन सब के लिए जिनको ब्लड प्रेशर कम रहता है अमरुत है मेडिसिन है वीपी वालों रहे लेकिंच यूर्ण को ब्लेकरियों की एक समस्या आज भी है वो हजारों साल से साइसलियों की लोगन इनका गयूत की लोगन का और लोगों का जर्मन लोगों का स्वीडिश लोगों का डैनिश लोगों का सब का बी कि लोगों का करत क्या बहुत ठड़े अलाके से किनुप को थंड़े लाकर थे उनके थंडा तो हम स सोच नहीं सकते सके राँ टेंशन के लिए मैं बहुत आता हूं अभी एक بात पूरी हो जाएते हैं अंग्रेज और अंग्रेजों के आसपास के सारे देश दुनिया के इस हिस्से में रहते हैं जहां ठंड बहुत है साल में छे महीने सूरज नहीं कि इतनी ठंड है और आप अगर उनक्या टेंपरेचर रेंज देखेंगे तो माइनस फॉर्टी उनकी यह तेंपरेचर उनकी आज छे महीने रहता है सूरज निकलता नहीं छे महीने धुन्द ही धुन्द रहती है आसमान में यह इनकी सबसे बड़ी तक्लीट है अंग्रेजों की और अंग्रेजों के आसपास के देशों ज्यादा ठंडे इलाके में कोई भी रहेगा उसका देखे लिए लेट इसपाले मेरा बीपी चेक कर लिया और लेट गया तीन मिनट के बादी मेरा बीपी लो होना शुरू हो गया तीन मिनट से छे मिनट में इतना रो गया कि मेरी दम निकल जाई ऐसी हालत हो गए आग दस मिनट में ही मुझे बरफ से बाहर आना पड़ा फिर बीपी चेक किया मैं कलपना नहीं कर सकता इतना लो था इतना लो था फिर मेरे समझ में आ गया कि मेरे से ज़्यादा बिचारे तों अंग्रेज हैं जो बरफ की सिल्वियों में छे महीने रहते हैं फिर उनको इस्पेशल अवियान चलाना पड़ता है बरफ को तोड़ने का सारी सरकारों का बड़ा बजट तो बरफ तोड़ने में खर्च होता है कनाड़ा अमेरिका वगेरा तो वो लोग सच में बरफ में जादा रहते हैं ठंड बहुत है ब्लेड प्रेशर बहुत लो होत चाय और कॉफी उन सब के लिए बहुत अच्छी है जो ठंड वाले इलाके में रहते हैं और भारत के ऐसे कई इलाके हैं जहां बहुत ठंड पड़ती है अगर मैं जम्मू कश्मीर में जाकर ये व्याक्यान दूगा तो लोगों से कहूँगा चाय प्यो कॉफी भी प्यो क्य है वो भी साल में 10-15 दिन की है वो दस-15 दिन तब होते हैं जब कोहरा बहुत पड़ता है हाथ पर आपके गल्ले लगते हैं टेमपरेचर माइनस जीरो या जीरो के नीचे आ जाता है तब आपके हाँ शाहिद 2-4-5 दिन ऐसे आते हैं कि आप चाय पी लो कॉफी चाय पी लो क्योंकि उस समय भी पी बहुत लोड लेकिन पूरे साल चाय पीना और एवरी टाइम इस टी टाइम ये सबसे खतरना तो वह उटते ही चाय पीना कई लोग तो कहते हैं चाय नहीं पीएंगे तब तो पौटी भी नहीं कर सकते हैं ये तो बहुत खतरना है ये तो बहुत खतरना है इसलिए उटते ही चाय पीने का अगर आपकी आदत है तो इसको बदलिए नहीं तो क्या होगा मैं आपको बताता हूँ अगर लो बी पी और ब्लड प्रशन नॉर्मल है चाय पीना आप जारी रखते दीरे दीरे हाई होना शुरूग हो और वो हाई होते होते फिर आपको गोलियों तक लेके जाएगा तो डॉक्टर कहेगा बीपी लो करने के लिए गोलियां खाओ और जिंदगी वर चाय भी भी हो जिंदगी वर ग तो लियां खाके दिन्दा रहना है तो चाय पीते रहिए और अगर जो नहीं खानी है तो चाय पहले छोड़े दूसरी जानकर यह और दूं कि आपका पेट बहुत अभली होता है आप जानते हैं क्योंकि हम गरब देश में रहने वाले लोगों का नॉर्मल एसिडिटी से थ दोनों में अंतर हैं अगर अब पीएच स्केल को जानते हैं तो हमारा ब्लड जो है ना वो 7.5 के आसपास 7.4 7.3 कभी कभी 7.2 कभी 6.8 तक चला जाता है एसिडिटी में लेकिन यूरोप और अमेरिका में तो प्लस 8 और 8 के आगे रहता है तो उनका ब्लड जो है ना थोड़ हमारा ब्लड पहले से ही थोड़ा ऐसे दिख है और पेट भी हमारा ऐसे दिख है और हम चाय पी के और जादा ऐसे दिख उसको बनाते हैं और जादा हम लिए बनाते हैं तो जीवन का सरवनाश करते हैं इसलिए चाय आपके लिए नहीं है और मैं एक आखरी जानकरी आपको बड़वान ने जो चीजें आपके नजदीक में पैदा की हैं, वही आपके खाने पीने के लिए अच्छी हैं, जो चीजें आप से हजारों बील दूर पैदा होती हैं, वह आपके लिए अच्छी हैं, आपको खाने पीने को जितना लगता है, वो सब 20 किलो मीटर के दाइरे मे होता है आप पट्याला को केंद्र बनाकर 20 किलो मीटर का एक सरकंफरेंस बनादी है आपकी जरूरत की हर चीज वहां होती है पूर आपके लिए सबसे अच्छी है और हजारों मील दूर नील-गरी की पहाड़ियों में जो चाय होती है या करनाटक पे करग एरिया में जो काफी होती है वहां काफी होती है नट्याला और आसपास में कॉफी का कितना भी प्लांटेशन करेंगे होगी ने क्योंकि कॉफी की हमें जरूरत नहीं है ये तो गड़बड़ी क्या हो गई कि ट्रांसपोर्टेशन के साधन इतने हो गए तो दुनिया में जहां भी जो कुछ होता है हम उसे हासिल कर लेते हैं लेकिन वो शरीर के अनकुलने और एक और चोटी सी बात कि हमारे आसपास के जानवरों और पक्षियों को जरा अब्सर्व करें वो चाहे पीते हैं क्या मैंने बहुत पिलाके देखा है नहीं पीते हैं कोई पक्षी चाहे नहीं पीता कोई पक्षी कॉफी नहीं पीता मेरे घर का पाल्तू कुट्ता भी नहीं पीता वो भी मुई इधर उदर कर देता चाहे रखतो इधर उदर करेगा दूद रखतो फट सकी जाए एक मिनट नहीं लगता बिल्ली को पिला के देखा, कुते को पिला के देखा, वो भी नहीं पीते, उनको भी इतना sense है हम तो इतने sense-less होते हैं अपने को समझते हैं तो बहुत होशयार हैं कि हम हम रहे इंटेलीजेश, प्रॉप्बम हमारी intelligence है, यह sense-less हो नहीं तो आप थोड़े सेंस में वापस आईए, चाय कॉफी छोड़ीए, फिर आप बोलेंगे कैसे छूटेगा, स्वामी जी का एक सूत्र बताता हूं, चाय छोड़नेगा, स्वामी जी कहते हैं, चाय पीकर जो नुकसान आपने किया है, उसकी भरपाई भी हो जाएगी और चाय भ आपने किया किया, आपके ब्लड को ऐसे डिक बना लिया, अमली ये बना लिया, अब इसको वापस आपको चारी ये बनाना पड़ेगा, तो सबसे अच्छी चीज है, अरजुन चाल का पाउडर उसका काढ़ा बना के पीजिए, चाय जिनको छोड़ भी है, घर आने वाले को सबसे अच्छी आउडर चाल का पाउडर दे रहे हो, जो चाय छोड़ना चाहते हैं, और जिनों ने चाय पीकर नुकसान कर लिया अपने शरीर का वो नुकसान फिर ठीक करना चाहते हैं, उसके लिए सबसे अच्छी आयुर्वेदिक दवा है, अर्जुन चाल, आप जाए अर्जुन चाल का, कहीं भी मिलती है 35-40 रुपए किलो की है, बहुत सस्ती, चाय तो 1.500 रुपए किलो है, ये तो 35-40 रुपए किलो है, स्वामी जी का यहां अगर केंद्र होगा, सेवा केंद्र वहां से ले लीजे, अर्जुन चाल का पाउडर मिलता है, उसको कारा बनाए आप सब जानते हैं, पादी में डाल के उबाल दीजे, थोड़ा उसमें चाहे तो शक्कर मिला दीजे, गुड़ मिला दीजे, बहुत अच्छा प्यार होता है, टेस्ट उसका चाल कई जैसा है, और रंग भी चाहे के जैसा है, उसमें दूद भी डाल सकते हैं, गुड़ या नुकसान आपने कर लिया, वो सारा नुकसान उससे कवर पढूले आपके ब्लड में असीडिटी कम कर देगा और आपके ब्लड को अलकिलाइन कर देगा, और मजे की बात यह है कि ब्लड की असीडिटी बढ़ते ही, कॉले us disciples ये सब भणने लगते हैं, और ब्लड कीzagड़ की कोनस्टॉल और ट्राइगलिस्राइट सब घटने लगते माने हर्ट अटेक से बचना है तो भी अरजुन की चाल ही चाहिए आप तो चाहिए का सबसे अच्छा विकल्ब है और एक अच्छा विकल्ब है अरजुन की चाल बहुत चाल ये है ऐलकलाई ने ऐसी कोई भी चीज जो alkaline है वो आप पीना शुरू कर दीजे चाहे के विकल पूरूँ जैसे जीरा है ना जीरा बहुत alkaline है जीरे का काड़ा बनाई है, जीरे का काड़ा कैसे बनता है, जीरा पानी में डालिये, उबालिये, थोड़ा गुड़ मिला दीजे, और थोड़ा उसमें पुदीने का पत्ते का चट्नी मिला दीजे, ये बहुत अलकिलाइन हो जाता है, फिर इसको भी लिखे चाहे की तरह से, एजवाइन आजवाइन है बहुत अच्छा तयार होगा तो ऐसे बीसियों तरह के काड़ी है एक हमारे भारत देश में राहतरी परिवार नाम की बड़ी संस्था है उनका एक प्रग्या पे आता है वो भी बहुत अच्छा विक्रित है स्वामी जी ने भी एक विकल्प लाया है दिव्यपे वो सभी अल्किलाइन चीजें हैं उसमें चुद चुनकर अल्किलाइन चीजें उसमें रखी है वो दिव्यपे चाय का बहुत अच्छा विकल्प है तो विकल्प है अच्छा विकल्प है तो दिर जहर क्यों खाना और पाउडर कशुए को कौफी पिलाइए जल्दीमार डालिए उनको और अगनाव बानते हैं कि नहीं वो देवता है तो बिल्कुल चाह करें था पौफी बहुत अच्छा सबाइब जिनको सुबद जूस पीने से कॉल होता बस एतना सु छूटा काम करें कि जूस में काला नमगा आप सब के घर में तो कभी कोल्ड नहीं होगा दूसरा जूस में थोड़ा सा अधरक कादस्द है कमी कोल्ड नहीं होगा और तीसरा और आखरी जूस मे थोड़ा छून के पीए जिंदगी में कभी भी कोल टीए मातरा बहुत थोड़ी सी काला नमक होगा तो यह फिर्ट करने के बराबर न तो इन गडमत मिलानें नहीं तो काला नमक मिला लें नहीं तो जूणा मिला लें जिनको जूस पीने से खीишופ सर्थी यह स्था सब के लिए नहीं यह सिर्फ निक पानी को हमेशा पानी को हमेशा गूट घूट कर पीना पानी को हमेशा गूट-गूट कर पीना ये दूसरा कि पानी गटांगत नहीं पीना एक सात मुँए लोटा लगा के गटांगत ये बहुत खड़ाब तरीका पादी पीने का पानी पीने का तरीका है वैसे ही जैसे गरम दूँद पीते हैं एक सिप लें तोड़ी दे रुखते हैं फिर दूसरा से रूखना फिर तीसरा से ऐसे पानी के नहीं है और पूझेंगे क्यों मैं समझ भी एस पांट को क्यों मैं बात ऐसी है थोड़ी देख पहले से चल चल रही है हमारा भी मुह है ना यह बहुत बड़ा फैक्टरी बहुत बड़ा प्रड़क्शन यूनिट है किसका लार का लार जिसको अंग्रेजी में आप सलाइवा कहते हैं और एक अंग्रेजी में सैलीवा भी कहते हैं एक क्वालिडेश करती हैं नर्णती नैसमें और यह सबसे जाधा मदद करती हैं जीद के साथ कूछ लार ग्रथियां हैं वूदी का करती Kabul आपको सुनकर ताजू होगा फिजिलोजी एनोटॉमी का एक information आपको दे रहा हूं कि मुँ में एक लाख लार गृंदिया है एक लाख एक लाख लार गृंदिया है मुँ में और ये रात बिन काम कर रही है तो लार बन रही है अब ये जो लार बनती है हम़ारे मुmost ये फूरी तरह से चारी ऐह इल्कलाई में पूरी तरह सरा अल्कलाई में कभी भी आप इसको से निकालके टेस्ट कर सकते हैं लिकमस ये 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 इल्क्लाई में और पेट में हमेशा अम्ल बनता है और और बेट की फैक्टरी मी चाहलू रहती है हमेशा अमल बनाने की एपीगस्ट्रियम में अमल बनता है उसको हाइड्रोछोरिक एसट भी कहते हैं सब तो पेट में बनता है अमल एसट वह में बनती यह लार है अलकलाइन और अम्ल है ऐसे लिए कि यह दोनों मिक्स हो तो इस दूसरे को न्यूट्रल करते हैं तो गर्वार में व्यवस्ता ऐसी बनाई है कि पेट के अम्ल में मूं की लार जाकर मिलती रहे ताकि एसिट को न्यूट्रलाइज करें नौर्मल रखें ऐसी बढ़ने ना पाएं इसलिए व्यवस्ता है कि जो भी लार बनेगी वो अंदर जाएगी लार बनेगी अंदर जाएगी बनेगी अंदर जाएगी बनेगी अंदर जाएगी यह हमारे श्रीब करता है इसलिए कहा्quiera चैनल है, कि पानी को अगर आ खूट-खूट कर पी रहे हैं, सिप सिप कर कर के पी रहे हैं, तो ज्यादा मात्रा में लार अंदर जाएगी, और एक साथ गठागट पानी पी रहे हैं, तो बहुत थोड़ी सी लार अंदर जाएगी, पानी पाणी आपने दो सेकेंड में खतम कर दिया। थोड़ी सी ही लाज जाएगी लेकिन उसी एक बलाज पाणी को तीन चार मिनट दीरे दीरे पिएगे तो जादा लार जायेगी. पानी पीने का सबसे अच्छा तरीका बताए गया। में कि एक सिब पानी बुमे बरना, फिर उसको भुमाना पर चारों पर. अब भुमा तरीका पिर पूरी लार उसमें मिक्स हो जाए फिर फिर पीना. फिर एक दो मिनुनट वेट करना. अब यहाँ बार रार अंगर गई तो पेट का एसिद आपने निउट्रल कर लिया जिद का एसिद निउट्रल होता है उनको लाइफ में वाथ पित्ट कफ तीनों निउट्रल रहे हैं तो रही नहीं सकते घट भी नहीं सकते और जिन्दगी भर आप निरोगी रह सकते ये इतना पावरफुल सूतु है कि सिर्फ पादे को घूट घूट करके पीना मैंने इस सूत्र पर बहुत एक्सपरिमेंट किये और मेरे अलावा दुनिया के बहुत सारे वैग्यानिकों एक अमेरिकन इंसिट्टूट है जॉन होपकिन्स इंसिट्टूट वहाँ पर दो साइंटिस्त नेफरलोजिस्ट है उनसे मेरा कंप्यूटर के माध्यम से दोस्ती हो गया, इमेल के थूप, मैंने उनकी एक बार वेब साइट पे क्लिक किया, वो दोनों साइंटिस्ट बारे सा साल से एक ही ऐक्स कर रहे हैं, धोनों नेफरलोजिस्ट हैं, न मैंने किड़नी रोग के रिशेश है, उनका ये क्सपरिमेट है कि पानी गटागट पीओ तो क्या होता है और पानी गूट गोड़ पीओ तो क्या होता है, बारे साल से वो एकी काम ने लग लगे लिजी, बार दूसरी संभावना है प्रॉस्ट्रेट एंलार्जमेंट की वो कहते हैं कि यह प्रॉस्ट्रेट के जितने भी प्रॉब्लम्स हैं यह सब मैक्सिमम उन लोगों को हैं जो गटा गट पानी पीते रहते हैं और वो कहते हैं कि जो भूड़ भूड़ पानी पी रहे हैं वो कहते हैं इस इर लुड़ लखी है इस नियमका भारत को साड़े-तीन हजार साल से ग्यान है हमको तो अभी पता चला 12 साल पहले पानी भूड भूड पीना औरहों ने सौ से ज्जादा पेशन पर बारे सांगी। निकी कित्नियां ऐख राब हैं और जिनको डायेलीसिस कछिए यां ऐसे सौ पेशन, उन्हों लैंट के जितने पेशन को बूडूडूडा पॉन पीने को उन्होंने बोला सभी को डायेलेसिस देर में होना देर में वह समय पढ़ता ही गया और एक बार इस उतको करना पड़ा और शे महीने में करना पड़ा और जो गठागत पानी पीचे उनको हर दिन या हर दूसरे दिन डाइलिस इस पिल जाए तब उन्होंने थीसिस तैयार किया वह थीसिस को उन्होंने एक बहुत बड़ी मेगजीन आती है लेंसे उसका नाम ने लंदन से छपती है उसमें दिया हो थी से मैंने पढ़कर फिर उनको कॉंटेक्ट किया कि आपको यह पता कैसे चला गूट-गूट पानी पीने का तो उन्होंने का कि हमको किसी इंडियन में बताया था जो अमेरिका में रहता है और हमने उसको सीरिय करने लग गए उड़ते पानी को गूट-गूट पीओ तो खिट्टी भी अच्छी रहेगी लीवर भी अच्छा रहेगा सब कुछ अच्छा है तो आप इसको हमेशा याद रखिए कि पानी को गूट-गूट पीना ही सबसे उत्ता है और दूसरी जानका यह कि जब आप कि अच्छा रही का चान्स होता नहीं मैंने एक्सपरिमेंट बहुत सारे ऐसे लोगों पर किये जिनको मुटापा है बहुत ज्यादा वजन बढ़ा हुआ है मेरे ऐसे कई दोस्त हैं जो आई-टी इंडस्ट्री में काम करते हैं सौफ्ट्वेयर में काम करते हैं जिनको तो उसमें लिख दिया गया कि माफ करिये आदमी को तो हम काम पर रख सकते हैं हाथी के बच्चों को नहीं रख सकते हैं 150 किलो 160 किलो ऐसे मेरे दोस्ते हैं फिर जब वो परेशान हो गए मौकरी चली गई घवरा गए तब उन्होंने का आप बताओ क्या करें तो मैंने का सुमामी जी का शिवर करो तो उन्हेंक वो साथ दिखका हो बैंग ईसे मेरे दोस्ते अनुने शिवर किया फिर उसके बार क्या थ्यूश्व किया हम से नहीं हो जिसने दिखका उन्हों सब इसको कर रहे हैं अब किसी का बजन 160 किलो से अस्टी किलो हो घृघ किसी का वजन 140 किलो से 70 किलो हो गया। किसी का वजन 165 किलो से 89 किलो रह गया। वजन इतना तेजी से घठता है भूट-भूट पानी पानी में। और मेरे पास कुछ ऐसे भी पेशेंट हैं जिनका पेट बहुत ज्यादा बाहर आ गया था उनका सभी पेट अंदर चला गया भूट-बूट पानी कि जो पहले से पतले हैं वो और पतले हो जाएंगे बिल्खिन मत घब रही है आप जहां है वही इस्थिव हो जाएंगे उससे जादा पतले नहीं होंगे लेकिन जो हैवी हैं मोटे हैं उनके लिए तो यह इतनी रामबा ओशदी है कि आप बूट-बूट पानी पीना शुरू कर दीजे साल भर में आपके रिजर्ट आपकी आँखों के सामगे जिना थायराइड वाद आपके वेड़वाद है उनके लिए तो बात दूसरी उनको कुछ मेडिसिन भी खानी पड़ेगी लेकिन नॉर्मल लोगों को जिनको थाइराइड इसम नहीं भी है फिर भी सब भूओन कर पानी पीते हैं किसी चुडिया बने पानी हुआ पानी पीटेया पीते हैं फिर लिटे चलाती है ठिर दीजर चलाती है फिर फिर पानी तकूण सब्सक्वरा देर benchmark टित तीसरा पर लो ग्याराइड इस म Keysih या चुडिया एक एक ड्रॉप पानी पीती है। सारे विसीज और सारी तकलिफ है आदमी कोई है क्योंकि छोटी छोटी बात है वो नहीं परस्ता है अब मैं कई वार सोचता हूँ कि चुडिया को किसने बताया पानी गूड़ गूड़ पे हमको तो माममट्ट जी बताके चलेए चुडिया को किसने बताया इसका माने ये है कि बाई बर्द उनको ये नौलेज है इसका माने ये है कि नेचर में कोई ऐसी व्यवस्था की है प्रकर्टी में ऐसी व्यवस्था की है कि चुडिया जनम से ही इस बात को जानती है या कुटता जनम से ही इस बात को जानता है उनका कोई गुरू नहीं होता, उनका कोई कॉलेज नहीं होता, उनका कोई स्कूल नहीं होता, फिर भी उनको ये नॉलेज है, इसका माने ये नेचर का नॉलेज है, और नेचर के नॉलेज को वो अच्छी तरह से फॉलो कर रहे हैं, जिनको हम जानवर कह रहे हैं, और जो इंस किसी बात नहीं जानता पानी दूपी तो आप गए कि हमको किसी ने नहीं बता चुड़िया वो इस ने पता है तो हम थोड़ा सा अपने आपको समझ ने की कोशिश करें जांबर और पक्षियों की तुलना में हमारा नॉलेज वेस काफी कम है उनका नॉलेज वेस हमसे थोड़ जहादा है और वो बराबर उसको पाके से पॉल उकरते तो आप इस नियम को कोशिश करें कि आज से पॉलु करें क्योंकि इसमें नुकसान कुछ भी नहीं फाइदे यह इस नियम को पालब करने में थिर्फ सिर्फ आपकी हैविट बदलनी आपको और कुछ नहीं करते पानी को जैसे गटागट पी रहे थोड़ा थोड़ा दीमे दीमे कम-कम मात्रा में पीना फिर आप गएगे बहुत समय लगेगा मैंने वो भी करके देख लिया पंजाब का जो गिलास होता है वो भारत का सबसे बड़ा गिलास है उतना गिलास पानी पंजाब का एक गिलास तो मतलब एक दिन में दस ग्लास से जादा तो कोई भी नहीं पी सकता तो, 30 मिनिट एक दिन में आपको चाहिए पानी पीने के लिए. 24 गंटे का आपके पास दिन है 30 मिनट आप नहीं निकाल सकते गूट-गूट पाई पीने में कर सकते बस ध्यान देने और ध्यान देकर आप इसको शुरू कर अभी कोसा पाई टेना अभी मैं थोड़ी देर में आता हूँ कि कोसा पीना के तका है गूट-गूट पीना है दूद भी गूट-गूट पीना है काड़ा मी गूट-गूट पीना है जो भी लिक्विड चीज आप पीरेंगे गूट-गूट भी जिस चीज में पानी है सबको गूट-गूट पर यह जूत की जाहाए फूट क्यु नहीं खायansen students कि फल क्कषाना शूर्ब यूस पीने से सौग नाच्छा थाए तो फल के साथ यू स्थांते वह सब यह तो थोड़ी डिसीज की बात है लेकिन आइवेज की भाषा में आप अगर इस सवाल का जवाब दूनेंगे तो आइवेज में सभी वैद्दियों ने सभी रिशियों ने महिर्शियों ने का है फॉल खाना जूस पीने से कई गुना अच्छा तो आप कोशिश करिए नहीं कोई कारण से कोई प्राइब्लम है तो आप जूस पी लीजे लेकिन कोशिश ये करिए कि जूस निकालने के बाद जो फाइबर्स बच गए हैं उनको भी खा जें जैसे हम अनार का रस निकाल गए है तो अनार का जो दाना है ना पीस ले गए तो वो कुछ तो निकलेगा ना वेस्ट के रूप में उसको डाल में डाल के खा जाईए चावल में डाल के खा जाईए नहीं तो खुद ऐसे ही खा जाईए तो उसके जो फाइबर्स निकल गए उनको भी किसी तरह से खा लीजे जूस निकालने के बाद कोई भी फाइबर वेस्ट मत करिए क्योंकि वही फा जाडू और पोच्छे के जैसा है ताइब में जाडू को चाओ था नियुजां भूझा होता ने जो सफाई करने में सारा फाइबर आपके शरीर को साफ करता है इसलिए । फाइंबर गाना ही चाहिए पेट में अब जूस के साइब नहीं लेपाते तो पीछे से खा लीजे आ पहले खार लीजिए बार में जूस पी लिए अजिए। फाइवर हो नहीं चहिए। दो सूत्र हो गए हैं प्रफल सुबह सबसे अच्छा है रात को बिलकुल अच्छा है थोड़ा आगे बड़े तीसर सूत्र की चत्रा कर लएं तीसरा सूत्र समय हैं फिर आपके पशनांसर का समया हैं तीसरा सूत्र, कभी भी सबेरे सोकर उठें, तो सबसे पहले पानी पीए, कभी भी सबेरे सोकर उठें, तो सबसे पहले पानी पीए, माने दिन की शुरुआद पानी से करें, मैं बता रहा हूँ, दिन की शुरुआद पानी से करें, सबेरे उठते ही सबसे पहले पानी पीए, स्वामीर आप देव जी इसी सूत्र को दूसरी भाषा में कहते है उशा पान करें उशा पान का मतलब ही यह है कि सुवह चार बजे के आसपास उठना और उटते ही पानी पीना दाद नहीं साफ करना, मूँ नहीं दोना, कुला नहीं करना पहले पानी पीना दाज ही साफ करने हैं तो रात को साफ करके सोई कुला करना है तो रात को कुला करके सोई सुबह उठते ही पानी पीलेंगे क्यों पीना है दो कारण पहला कारण है रात पर आप सो गए तो मुँ में लार बन लेगी वो इकटी हो गए दोलों तरह बरपूर मात्रा में इकटी हो गए अब आप उठते ही पानी पीलेंगे तो सब अंदर जाएगी और दाज साफ करने लगेंगे तो ये सब बाहर निकल जाएगी ठोकना पुड़ेगा आपको इसलिए उठते ही दाज साफ नहीं करना मुह नहीं दोना पहले पानी पीलेंगे ताकि सब लार अंदर चली जाएगी सुबह की लार जो है न बहुत अलकिलाएगी सुबह की लार का मैंने पी-च निकाला तो 8.4 के असपास इतना अलकिलाएगी और ये इतनी medicinal property वाली है सुबह की लार कि कहीं भी आप इसको एपलाई करिए इसके medicinal result बहुत लोगों को आज की जमाने में खास-खास बीमारिया है जैसे हांकों के नीचे डार्क सर्क्ल होना अगर किसी को भी ये बीमारी है तो उनको आप बोलिए सुबह सुबह की लार हाथ में लगा के ऐसे मालिश करना हलके है तीन चार महीने करा दीजिए डार्स सर्क्ल निकल जाए किसी को आँखों में चश्मा है और वो हटाना चाहते हैं तो सुबह की लार को आँखों में लगाए काजल की तरह से आपका चश्मा उतर जाएग क्योंकि चश्मा आँख में लगता ही तब है जब आँख के लिक्विट की एसिडिटी बढ़ी हुई है और ये लार एलकेलाइन है ये एसिडिटी को ऐसे ही कंट्रोल करने का चश्मा उतार देता सुबह की लार का और बहुत अच्छा एप्लिकेशन है शरीर में कहीं चोट लग गई है और वो जल्दी ठीक नहीं हो रही है आप सुबह की लार उस पर अप्लाई कर दो ठीक कर देता और कही तरह से इसका उप्योग होता है जैसे किसी को कील महासे हो जाए पिंपल्स हो जाए और बहुत खराब चेहरा हो जाए उनको कहिए सुबह की लार लगा के मालिश करो कील महासे का दाग भे मिटा ले थी मैंने जले हुए का दाग मिटाया है समय लगता है तीन साल एक पार मेरे पास एक पेशेंट आया था जिसको हाथ जल गया था दूद गरम दूद से हाथ जल गया था तो ठीक हो गया, लेकिन निशान नहीं मिट रहा था, और उस पेशेंट, वो पेशेंट को जरूरी था, वो निशान मिट नहीं चाहिए, वो पेशेंट एक लड़की थी, उसकी शादी होने वाली थी, तो उसके घर वाले सब परेशान थे, कि सस्वाल वालों ने देख लिया, कॉस्परी है, साइड इफेक्ट नहीं है, एकस्पाइरी डेट कुछ नहीं है, आप कर लो इसको, तो उसने किया, हालिये में दूरूप से किया, साथ से आठ महीने में जले हुए का सारा निशान मिट गए, इसकी नेदब नॉर्मल हुए, आपको कभी देखने में आया है, कि जानवरों को जब भी चोट लगती है, वो चाटने लगते हैं अपनी चोट को, पर चाट करी ठीक कर लेते हैं, तो जानवरों का भी यही कहानी है, जो बना है, जानवरों की लार भी एलकिलाइन है, छारी है, और चोट को चाट कर वो ऐसे ठीक कर लेते हैं, गाय अपने बच्चे को चाट चाट कर उसकी सारी बिमारी मिटा देगी। मनश्यू भी कर सकता है। बस इसमें थोड़ा सेंसिबल होने की जरूरत है। मैंने बहुत पेशन्ट पे इसके एक्सपरिमेंट किये हैं। एक पेशन्ट मेरे पास है कैंसर का है। उसको कीमोतरफी हुआ तो कीमोतरफी में आप जानते हैं बाल वाल सब उड़ गए। लेकिन अभी वो ठीक स्थिती में हैं। अब उसको बाल वापस लाने हैं तो मैंने का बहुत लार लगाओ। तो वो लगा रहा है और धीरे धीरे नए बाल आ रहे हैं। तो सुबह की लार के बारे में मैंने बचपन न सुना था मेरी दादी मोलती थी कि इसको थूकना नहीं। तो पाप पड़ेगा, ऐसा बुलिभी मेरी दादी। अब वो इसको समझ में नही है वही पाप पड़ेगा, पुन्य होगा। मेरे आप समझ में आया, वो क्यों बोलती थी पाप पड़े का, क्योंकि वो मेरे लिए कीमती है, तो इसलिए आप सुबह की लार के बारे में थोड़े कौशस हो जाएए, इसको ब्रश करके, पेस्ट करके थूकिये मताई, वाश वेशन में, कितना वेस्ट कर रहा है, और उसस व्यवस्था दी है, आप भगवान का धन्यवाद करिए, मेरे पास दो पेशन्ट ऐसे हैं, जो कैंसर की लास्ट स्टेज में हैं, और उनके बचने की संभावना बिल्कुल ना के बराबर है, क्योंकि उनकी लार ग्रंदियां पूरी तरह से खतम हो गई हैं, अब उनको चार आवि भी पिलाओ, दूद भी पिलाओ, तो सब बाहर आजाता, कुछ भी अदधर मी जाता, क्योंकि लार ही नहीं है मिन, हैं दोनो करोणपती हैं, तो मुझसे कहते हैं, कुछ बता दो, कुछ बता दो, तो मैंने का अच्छा ऐसा करो, ज़्यादा पैस है, आपके पास तो अमेरिका से इंपोर्ट करो, लार का सैशे आता है, अमेरिका में मिलता है अमेरिका में कुछ कमपणिया हैं जो लार का बिजन्स करती तो मनुशीगी ही लार होती है, उसको जैसे शैंपू काrevट होता है न, उसमें भरके बेचती है पांच मिली ग्राम का एक शैशे दस हजाग हो पैगा है तो वो दोनों कैंजर पेशेंट हर दिन दस से बारे शैशे कंज्यूम कर लेते हैं साथ से सतर हजार खर्च करते हैं लेकिन इस्तिती अगले दिन सुबह फिर वही हो जाती है मौपूरे का पूरा सूखा रहता है माने दूसरे की लार किसी दूसरे को काम नहीं आदी लेकिन वो अपने संतोष के लिए करते जरूर है ये का तो भबभान ने आपको ये व्यवस्था दी है इसको खराब नद करना अब ये व्यवस्था खराब कहा होती है और ऐसे होती है वो जरूर लार बनना सबसे ज़्यादा कम होता है तब जब आप कोई ऐसी वस्तू का उपयोग करें अपने मुह में जो एंटी-अलकलाईन है एंटी-अलकलाईन बने ज़ार के विरुद्ध कोई वस्तू आप उपयोग करेंगे मुह में तो लार का बनना कम होगा उसका उत्पन कम होगा अब ऐसी कौन सी वस्तू हैं हमारे जीवन में आप जितने भी टूथपेस्ट करते हैं यह सब एंटी-अलकलाईन यह सब आपकी लार की उत्पन करने की खमता को घटाते हैं। ये sodium laurel sulfate को जहर माना जाता है दुनिया में ये थोड़ी भी मात्रा में जीप पर आप डाल दें तो लार गृंतियों को सुखा देता है पूरी तरह से इसलिए दुनिया में जो भी sensible doctors हैं दातों की, dentists वो सब brush करते हैं, brush को कभी paste नहीं नगा दे अमेरिका, यूरोप के बहुत सारे dentists को मैं जानता हूँ through email और मैं उनसे बार बार पूछता हूँ, आप क्या करते हैं, patient को क्या बताता हूँ, आप क्या करते हैं, we do not use any tooth paste हम नहीं use करते हैं, हम यूस्ते वाले नहीं करते हैं, क्यों? अगरे तुमको नहीं मालूम, लार बनना कम हो जाता है, तुम मैं पूछता है, आप करते हैं, जूरोप का खाली brush नहीं बढ़ते हैं, paste नहीं लगाते हैं अगर अमेरिका में तो आपको मालूम है, कॉलिगेट, क्लोज़प, अपसुदेंट, सभी टूथपेस्ट पर वार्निंग प्रिंट होती है, इस चूठरी वार्निंग, वैदानिक चेताव में, उस पर लिखा होता है, प्लीज कीप आउट इस कॉलिगेट नहीं बढ़ते है यह पेस्ट करेंगा, तो तुरंथ ऑस्पिटल लेके जाना उसको, थार्ड बार्निंग होती है, इफ यू आरे एडन, लिग टेक पेस्ट ऑन यूर ब्रश, एट यूर ओन रिस्क, इन पी साइज, पी साइज मनें, चने या पटर के दाने से भी छोटा, इतनी सी मात्रा में नहीं ब्रश पर बेस्क लेना, वो भी अपने रिस्क पर लेना, इतनी शार्व वार्निंग प्रिंट होती है टूथ पेस्ट, हिंदुस्तान में क्या होता है, इसका उल्टा होता है, तीवी में दिखाते हैं, ब्रश भर भर के पेस्ट, अमेरिका में बिल्कुल थोड़ा सा लेना, क्योंकि इसमें सोडियम लॉरेल सल्टेट है, और वो आपकी लार उत्पादन शमता को खतम कर देगा, तो थोड़ा साही लेना, हमको टीवी बताता, ब्रश भर भर के लेना, और दिन में तीर तीन बार लेना, सुबह में लेना, दुपेर को लेना, शाम को लेना, त की घटाने वाली चीज़ा, तो आप बुरेंगे कौन सी चीज़ा है, जो लार को बढ़ाती है, नीव का दातुन, सबसे जादा लार बढ़ाता है, करके देख लीज़े, नीव के दातुन को जैसे आप दात के बीच में फसाएंगे, तुरंत लार बनना शुरू हो जाएंग करके देखे, और जैसे जैसे आप उसको चबाते जाएंगे, लार का प्रड़क्शन बढ़ते ही जाएगा, बढ़ते ही जाएगा, बढ़ते ही जाएगा, इसलिए बेस्ट क्वालिटी है, नीव का दातुन, ऐसे बबूल का दातुन, जितना चबाएंगे, लार का उच्वा प्रादस आगया उपर से लार भी है दोनों बेस्ट अल्किलाइन प्रॉडक्ट है नीम के दात उनको चबाते हुए जो लार को भी सकते हैं मैं उनको स्टांप पेपर पर लिख के दे सकता हूं जिन्दगी में डाइबिटीस कभी हो नहीं सकती हुआ अर्थराइटिस होगा नहीं को दिया क्योंकि एसिविटी बढ़ेगे नहीं ब्लड की अलकिलाइन रहे लागे और अलकिलाइन रहेगा तो डाइबिटीस, अर्थराइटिस, हर्ट अटेक, कार्डिय करेस, ब्रेट, एमरेज, पैरलिस, कुछ नहीं होने वाला इसलिए नीम को बारत में नातुन के लिए सबसे अच्छा मता है, तो नीम का नातुन करिये दस्ट है, पुरी भी नहीं पीना, कितनी भी गर्मी पड़े, कितना भी पसी ना निकले, नहीं पीना, क्यों? आप उसको समझ लीजे, बात ऐसी है, कि जब बहुत ठंडा पानी आप पीते हैं, त बातों पेट पानी को गरम करता है, या पानी पेट को ठंडा बनाता है, थोड़ी देर के लिए समझने की कोशिश करें, कि मान लीजे, आपने बहुत ठंडा पानी पिया है, और पानी में पेट को ठंडा करते हैं, पेट के जैसे ही ठंडे होते ही, हिरदय ठंडा हो जाएग क्योंकि पेट और हिर्दय का आप इसमें connection है हिर्दय के ठंड़ा होते ही मस्तिश ठंड़ा हो जाएगा और मस्तिश के ठंड़े होते ही शरीर ठंड़ा हो जाएगा और शरीर के ठंड़ा होते ही आपको घर के बाहर निकाल के फेग देगे वो सब लोग जो आपको लिपट कर प्रेप करते हैं वो सब आपको छूना भी पसंद नहीं करेंगे क्योंकि शरीर ठंडा हो गया और वो एक ही बात बोलेगे जन्दी लेके जाओ इसको हटाओ क्यों रखा हुआ है अंतिन समस्कार करना है क्योंकि शरीर ठंडा होते ही राम नाम सत्युसी तो आप फिर ये शरीर को ठंडा बनाना चाहते हैं पानी प्रेपी लिए मत करिये ये गल्टी अब इसका दूसरा पार्ट है जो मैं समझाना चाहता हूँ आपको जब बहुत ठंडा पानी हम पीते हैं तो होता क्या है कि पेट पानी को गरम करता है उसको जिंता रखना है आपको तो एक सिस्ट्म बना रखा बंवाने आप बहुत ठंडा पानी प्येंगे पानी को गरम करेगा लेकिन गरम करने के लिए उसको इनर्जी चाहिए खुचुछूर्जा चाहिए वो energy कहां से आएगी, blood में से आएगी, रगत में से आएगी तो सारे शरील का खून पेट की तरफ जाएगा, पानी को गरब करेगे अब थूड़ी देर आप imagine करिए कि सारे brain का blood हमारे पेट में चला लिया heart का blood पेट में चला लिया, intestine का blood पेट में आ गया तो हर एक औरगन को blood की कमी आएगी brain को कमी आएगी heart को कमी आएगी brain को 3 मिनट अगर blood supply रुप गया या कम हो गया तो brain dead हो जाता है heart को 1.5 मिनट अगर supply रुप गयी तो heart dead हो जाता है बागी सभी organs तो ऐसी खतम हो जाएगी इसलिए कहा गया है ठंडा पानी पीना बहुत बड़ा risk लेगा है और एक समस्या होती है जब बहुत ठंडा पानी आप पीते हैं तो हमारे पेट का जो large intestine है बड़ा आथ जहाँ पर excreta है मल है वो बंदो जाता है large intestine ऐसा होता है pipe के जैसा खुले हुए pipe के जैसा जब ठंडा पानी पीते हैं तो यह पर जाता है अब होगा क्या आप ठंडा पानी पीपी के large intestine अगर आपका श्रिक कर गया बंदो गया तो सुबह जब आप toilet में जाएंगे तो यह गंदे बैठना हो अब क्योंकि यह बंद है स्टूली पास नहीं होगा सारी ताकत लगानी पड़ जाएगी आपको फिर भी स्टूल पास नहीं होगा माने constipation शुरू हो जाएगी और constipation को अईलवेज में mother disease कहते है सभी बीमारियों की माँ है कबजियत आपको एक बीमारी आगई कबजियत तो सारी पानी पानी पीने से सबसे जादा नुकसान होता है लार्ज इंटेस्टाइम के श्रिंक होने का माने कबजियत होने का इसलिए आप ये गल्ती मत करिए कभी मैंने मेरी आँखों से देखा है अमेरिकन और यूरोपियन लोग बहुत धंडा पानी पीते हैं इतना धंडा पानी पीते हैं कि हम सोच नहीं सकते हैं अमेरिकन और यूरोपियन लोग तो क्या करते हैं पानी को फ्रीज में रख देते हैं पांच-छे दिन रखा रहता है खूब धंडा होता है फिर पानी को निकालते हैं फिर आइस क्यूब डालते हैं परफ की टुगड़े फिर पीते लिए तुछ परिणाम क्या होता जो भी अमेरिकन ये अरोपियन लोग धंडा पानी पीते चिल्ड वाटर पीते वो सवेरे जब टॉइलेट रूम में जाते तो एक एक गंटे बाहर नहीं आए कुछ लोग तो दो-दो घंटे बैठे रहते है पूछ जो कि एक गंटे तॉइलेट रूम में तो गहते जोड़े बादे बाहरा चाई ये आपके टॉइलेट रूम में ये कमोट सीट क्यों लगाती है इंडीयन स्टाई का क्योंले लात magazine तो उसमें बहुत अच्छा उत्तर दिया, उसने का कि इंडियन स्टाइल वाला जो टॉइलेट पॉट है, उसमें पांच मिनट बैठ सकते हैं, क्योंकि बैठने की जो पुजीशन है वो पांच मिनट में ही ठका देती हैं, हमको दो-दो घंटे बैठना हैं, इसलिए हम पुरस जैसा ही कमोट बना लेते हैं, आरा जो बैठ जाते हैं, न्यूस पेपर पड़ते हैं, उस दिन मेरे समझ में आया, कि अमेरिकन टॉइलेट रूम में लाइबरेरी क्यों होती हैं, सारे अमेरिकन टॉइलेट रूम में लाइबरेरी मिलेगी, न्यूस पेपर मिलेगी, करने का बन करता है वो बिचारे किते परेशान होते होंगे सारी ताकत लगाते होंगे अगर आजा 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 फिर भी नहीं आती यह सारी सबस्या हुटगी दिद्रीद में और इन समस्याओं का जो रूट कॉज है वो चिर्ड वॉटर है ठंडा पानी आप मत गल्पी करना ये वो गल्पी कर रहे हैं उनका उनको मुबारक हमें हमारे जीवत को थोड़ा ठीक रखना है आप कभी भी ठंडा पानी बदती ना फिर आप बोलेंगे घड़े का पानी पी स क्योंकि वो धंडा नहीं है थंड़ो पानी की परिवाशा मैंने बताई 27 डिग्री से कम टेंपरेचर का सभी पानी धंडा है जब भी आप टेंपरेचर नोट करेंगे वो 35 डिग्री, 36 डिग्री, 34 डिग्री, 33 डिग्री ऐसे याता है और आपके शरीड का तापमान है 37 और आपका शरीद दोनों लगवर बराबर गरम है इसलिए आप कभी भी मिट्टी के गड़े का पानी पीना फ्रिज का बन पीना दरफ डाला हुआ इमर्जेंसी कितनी भी होने हो आप टेंप वाटर पीलेना नल का पानी सीधे पीलेना थेंडा पानी ये चौथा नियम है औ आज का आखरी नियम है तो मैंने आपको चार नियम बताए हैं इन नियमों के आधार पर कोई प्रश्ण आपके मन्ना हो तो जरूर पूछिए मैं आदा गंटे का समय देता हूं और आपको लगेगा तो और आदा गंटे उसको एक्सेंट करूँगा चार नियम अभी तक मैं बताए हैं जो समझ में आए तो दूसरों को बताए हैं तो दूद पीने का समय कितनी देर बाद खाने के रात को खाना खाते ही कभी में दूद पी सकते हैं तुरंत आप दूद पी सकते कोई दिकत नहीं है और अगर आप सोने जा रहे हैं उस समय पीएंगे तो और अच्छा लेकिन खाने के तुरंट बाद अगर आपको कुछ भी लिक्विड पीडिक रिच्छा है तो दूर पीकर उसी ख्षा की पूर्टी कर से मैं बता रहा हूँ वो कल बताओंगा नमक का बहुत फरक होता है लेकिन कल बताओंगा उसे आज सिर्फ इतना जाने लिजे कि दूर तुरंट खाने के बाद रात को पिया जा सकता है अब किसी ने सवाल पूछाए कि विदेशों में दातुन नहीं होती है तो हिंदुस्तान से एक्सपोर्ट करना शुरू करें कुछ तो फाइदा बिलेगा इस देश को एक दातुन एक डॉल नहीं विखेगी तो अपर रिज districts को कितना मिलेगा या आदे डॉलर में मिलेगी तो इसने विदेश में बताना चाहते हैं तो उनको कहिए कि दंतुमंजल मिलता है और दातुन चाहें तो यहां से एक्सपोर्ट की जा सकते हैं दातुन सबसे अच्छा नीम का है उसके अलावा दूसरा सबसे अच्छा मैंने बोला बबूल का पीसरा सबसे अच्छा दातुन होता है करंच का चोखा सक्षे अच्छा दाता करंच, करंच एक पेड़ होता, आप नहीं जाते क्योंकि आपके अपकी एय्टिया में नहीं होता ये करण्च का सारह पैर होता बंगाल में आसाम में उडी सामें पिहार में भारकन में पाच्छे राज्यों में तो नहीं होता है उसको छोड़ में होने वाला आम का आम का प्रिम्ट को आप सबी जानके एक छटे नमबर में जो सबसे अच्छा दातू ने अमरूद का अम्रूद और आपके बारे में जानकारी देए आपके घड़ में आपका अगर पेड़ है या पेड़ है तो एक पत्ता तोड़ लीज़े एक या आधा और उसको चबाई है खुब लार बन जाती है और चबाते चबाते उसका चट्नी जैसा बन जाएगा उसी चट्नी से दाद गिस लीज़े और उसको पी जाएगे हाँ गन्य से तो बहुत दाद साफ होते तो आपको मैं बता रहा हूँ अगर घर में आम का पेल है या अमरूद का पेल है आदा पत्ता तो लीए आम का या अमरूद का जाएगे चट्नी बन गया दाद पे गिसींगे पाली के साथ पीड़ेज़े जो फाइदे एक साथ दाद तो एक दम साफ करी देगा पेट में कुछ भी गंगड़ी नहीं आने लेगा तो आम के पत्ते से माने आम के डंडे से भी दातुन होता है अमरूद के भी डंडी से दातुन होता है और दातुन वाला एक पेड़ है बहुत अच्छा जिसको मीठा मीठ कहते है मीठा मीठ करी पत्ता करी पत्ता उसका भी बहुत अच्छा दातुन होता है करी पत्ते को चबा लीजे फिर उसका लूप भी बनेगा का चटनी उससे दात साफ कर लिए और आखरी पेड़ है जो दातुन के लिए हो सकता पीपल है पीपल और बर्गत दोनों को एक ही कड़े में तो भारत देश में दस से बारे पेड़ माले जाते हैं जिनके दातुन सबसे अच्छे हैं और इन दातुनों के हर महिने का समय है नी आप इतना जिनों ध्यान रखिए कि नीग तो आपके पंजाब में होता है दगूल आपके पंजाब में होता है आम आपके पंजाब में होता है अमूद आपके पंजाब में होता है पीपल भी आपके पास है बर्गत भी कम से कम छे पेड़ तो हैं दातुन करने के और मौल शीरी और शीशम अगर दोनों पेड़ आपके आस पास हैं तो ये भी दातुन में यूज़ी और कोई प्रश्ण मेरे पास जो प्रश्णा है उसका उप्तर देगा अब देखिए मेडिसिं डिसीज दोनों को आप आज मत पूछेए क्योंकि इसके लिए मैंने पूरा दिन ही रखा है तर्टियत और ट्विटीनाइंट को मैं यही बताओं आज तो आप उतने प्रश्ण करिये जो चार सूत्र मैंने बताए चार नियम मैंने बताए उससे जुड़े हुए उस चुड़े जो आपने बताया है तो खुड़े है क्यों से बताए जो आपने बताया है वह घृठनों के लिए ठीक है सबक्ड Rights möchte है इसके हर पेन के लिए उस है आप ने सबाल कुशा बच्चे को पनी कब से बिलाना चलेगे बर्चों को पानी पिलाने का उम्र है तीन महीने के बार तीन महीने तक कभी भी किसी भी बच्चे को बाहर का पाकिपन पिलाई क्यों तीन महीने तक उसके पानी की जरूरत मां के दुख सही होती है तीन महीने के बार फिर उसको पानी की जरूरत बार सब दो मिनट के लिए मौन रहेंगे श्रदान यली देने के लिए आज हमारे देश में इस बहुत दुखत गटना हुई है हम सभी जानेते हैं मुंबई शहर पर आतंगवादियों का हमना हुआ है और हमारे देश के पुलिस के नौ जवान शहीद हुए है उसके अलावा रेल्वे पुलिस का एक जवान शहीद हुआ है मुंबई की और महाराश्व की एक एंटी टेररिस्ट स्क्वेड है उसके जो चीफ हों हैं मत कर करे वो भी शहीद हो गए है तो दुखत गटना है हम सब हमारे देश के उन सब नागरिकों के जिनोंने आतनकवादियों से लड़ते हुए अपना सर्वसु निचावर किया है उनकी आत्मे उनकी आत्मा को शांती मिले इस दरश्टी से दो मिनट का मौन रखेंगे आप से निवेतन है कि अपने स्थान पे खड़े हो जाए जिनको शहादत मिली है उनकी आत्मा को शांती मिले कल की बात को आगे बढ़ाता हूँ और एक घंटे मैं बात करूंगा बाखी समय आपके प्रश्णों से लिए आदा घंटा कम से कम ज्यादा समय हुआ तो भी कल चार सूत्र पर बात हुई है एक मिनट में चारों को रिपीट कर देता हूँ याद आजया इसलिए सबसे पहला सूत्र था खाना खाने के तुरंद बाद पानी नहीं पीना कम से कम देवर घंटे बाद पीना खाना खाने के पहले पीना हो तो और तालीस मिनट पहले पीना बीच में पीना हो तो तब जब इमर्जनसी हो कोई और दो तीन सिब भी पीना है बीच में तीसरा सूत्र था सुबह उठते ही सबसे पहले पानी पीना, तमसे कम तीन गिलास और चौथा और आखरी कल का सूत्र था ठटड़ा पानी अभी ने पीना। पाच्वे सूत्र पे हम चलते हैं। पाच्वे सूत्र है बागवट जी का, अश्टान गिर्दियम का, वो ये है कि जब भी खाना खाएं, तो खाने को इतना चबाएं, जितने हमारे दात हैं। अब हमारे दात हैं 32, तो 32 बार चबाना, अगर 28 हैं तो 28 बार चबाना, 26 हैं तो 26 बार सबाना। जितने दात हैं उतनी बार बोजन चबाना है, ये नियम है। इसके पीछे का लॉजिक क्या है, क्यों ऐसा करना है, सीधा सा लॉजिक है कि ज़्यादा अगर चबाएंगे ठीक से खाने को, तो वो लार जो आपके मूँ में है, सलाइबा, वो खूब अच्छे से मिक्स होगा। और फिर ये अंदर जाएगा तो पचने में, डाइजिस्ट होने में बहुत आसान हो जाएगा। सिंपल सा लॉजिक है, इसलिए खाने को जितना जादा चबा के खाएंगे उतना अच्छा है। हमारे बुजर्ग लोग घर में जो बड़े बुड़े होते हैं, अक्सर ये कहते हैं, पानी को खाओ, खाने को पियो। अब पानी को खाने का मने सिप सिप करके पीना, और खाने को पियो मने खाने को इतना चबाना कि वो पानी जैसा हो जाए। यह नियम बहुत बहुत जुरूरी है सबको पालड कर known इस एक नियम के पालड नहीं करने से बहुत तक्रिक है आप सबी लोग जो परेशान है इस बात से कि हमारा मुटाफा हो गया है वजन बढ़ गया है, कोई परेशान है diabet novels हो गाई है कोई परिशान है, कॉलेस्टाल है, कोई परिशान है, ट्राइकिलिस रैज्ट हैं, कोई परिशान है, हाइपर थाइरएगिजम है. ये जितने भी रोगों के मैं नाम ले रहा हूं, ये सब आपके रोग खतम हो जाएंगे, बस आप खाने को चबा के खाना शुरू कर दीजे, जितना जाला खाना चबाएंगे, बजन उतना ही आपका कंट्रोल रहे, एक साल कर दीजे इस नियम को, तो जितना सर्प्लस वेट है वो सबका सब आपका साल बर में निकल जाएगा, चबा चबा के खाना शुरू कर दीजे, इतना सिंपल है और लिकिन बहुत इफेक्टिव है, बैने इस छोटे से नियम का हजारों हजारों लोगों पे परिक्षण किया है, पिछले बारे वर्षों, और इतने अच्छे परि आप चाहते हैं शुगर ना बढ़े आपकी, बस इतना सिंपल है कि चबा चबा के खाना शुरू करते हैं, चबाने के लिए दो तीन दिन आपको बस इतना ध्यान रखना पड़ेगा, कि रोटी का एक टुकड़ा मुमें डाला, तो गिन कर उसे चबाएगा, गिनते जाएग तो ये माइन जो है ना, ये सुपरकंप्यूटर है, एक बार इसमें फीड हो गया, तो तीसरे दिन से फिर आपको गिनना नहीं पड़ेगा, वो अपने से ही उतना ही गिनेगा, उतना ही चबाएगा, ये पांचवा नियम है, बहुत आवश्चत है, आप इसको फालो करें त तो जमीन पर बैठ के खाएं, भूमी पर बैठ के खाएं, ये जो नियम है कि जब भी खाना खाएं, भूमी पर बैठ के खाएं, जमीन पर बैठ के खाएं, आप तुरन पूछेंगे इसकल और जे क्या, सिंपल सी बात इसमें हैं जो समझने की वो ये, कि हमारा जो शरीर बन बदबिक पोन्त को इं спुझ प्रद्वी है कि रिक बनने ही इसur हैं आपक जिसी को हम सब कहते हैं गुरुड़वा करशेंग बनत force of gravity और ये पूरी दुनिया में जहां तक प्रधवी है वहां तक ये है जब भी आप खड़े होते हैं, बैठते हैं, उठते हैं, चलते हैं, फिरते हैं हमेशा ये force of gravity आपके उपर काम करता है हर समय काम करता है जब आप बैठे होते हैं तो एक आसन होता है, जिसको योग और प्रणयाम में कहा जाता है सुख आसन आलती पालती मार के बैठना ध्यान करने का आसन तो ये जो सुख आसन है, इस स्थती में जब आप बैठते हैं तो center of gravity एकदव आपके नाभी पे होता है exactly नाभी पे होता है और नाभी के बारे में अगर आप कभी भी observe करें तो ये आपके body का center part है एक तम केंदर बिंदो है आप जानते हैं, एक मोटी सी बात कहता हूँ कि जब भी center part पर या central कोई भी बिंदू है वहाँ पर जब force लगता है तो equally distribute होता है उस subject physics की एक छोटी सी जानकारी है जो मैं याप यूज कर रहा हूँ कि अगर केंदर मिंदू पर कोई ताकत लगेगी तो वो हर तरफ बरावर मात्रा में distribute हो तो हम जब बैठ जाते हैं सुखासन में center of gravity हमारे नाभी पर केंदरित हो जाता है तो पूरे शरीर में उसकी ताकत बढ़ी हुई रहती है और दूसरी बात क्या है जो समझने की है कि center of gravity चुकि नाभी पर है हर एक force जो होता है हर एक बल जो होता है उसकी कुछ charging capacity होती है तो charge करता है आवेशित करता हर चीज को तो center of gravity अगर नाभी पर है तो नाभी चार्ज होती है आवेशित होती है नाभी के बिलकुल परोस में जखर है epigastrium तो epigastrium उससे charge होता है epigastrium की charging का मतलब है उसमें अगनी जादा होती है और अगनी जादा होने का मतलब है dization के लिए paste अक्छे से बनता है और paste अच्छा बनेगा तो raps अच्छा बनेगा रस अच्छा बनेगा तो maas, manja, rus रग्त्मीर जो मैने कल बताया वो अच्छे से बनेगा और वो अच्छे से बनेगा तो life आपकी disease free वो पक्रेषय पनेदा इसके बारे में अगर हम थोड़ा समझ लिया है तो बहुत अच्छा होगा हम ऐसे किसी ने भी अपने घर में अगर डाइनिंग टेबल लाया है तो कोई दिमाग लगा के नहीं लाया कि हम इसको क्यों लाया है जादा तर घरवालों को मैंने पूछा है कि भई आपने टेबल लिया तो उसके पर ले कुछ सोचा होगा कि इसको लाना है तो क्या करना है क्यों लाना है इसका यूटलाईजेशन क्या अगर एक हजार लोगों को अगर मैंने पूछा तो 900 इंडियाद मैंने जवाद दिया कि हमने तो इसलिए लाया कि स्टेटस सिंबल है घर में लगता है कि भई स्टेटस बड़ा है अगर डाइनिंग से बिल है तो हमने कभी नहीं सोचा कि ये डाइनिंग टेबल उन लोगों के लिए है जिनकी हट्टियों के जोड जिनको जॉइंट साब कहते हैं वो स्टिफ होते हैं उनमें फ्लक्सिबिलिटी नहीं होती है फर एक्जामपल अमेरिकन लोग यूरोपियन लोग अभी थोड़े दिन पहले स्वामी राम देव जी अमेरिका गए जब वो लोट के आये तो मैंने स्वामी जी से पूछा क्या अनुभ रहा तो उनका यार बड़े विचित्र लोग है मैं पूछा क्या क्या आसन लगा के भी नहीं बैठ सकते सुखासन में भी नहीं बैठ सकते वो मुझे बता रहे थे कि सुखासन में बैठने के लिए सिखाने को ही उनको सबसे ज़्यादा समय चला गया तो मैं बजरासन उनका बजरासन की तो कल्ब नहीं छोड़ दो कि वो बैठ पाएंगे कभी और स्वामी जी कहते थे कि जब भी मैं कहता थे आसन लगा के बैठो सुखासन में जैसे मैं बैठाओं तो कहां किसी के पाओं ऐसे निकले हैं किसी के ऐसे निकले परफिक्ट कोई भी सुखासन में बैठ नहीं सकता वजरासन तो बिलकुल नहीं बैठ पाते कारण एक ही है कि उनके jouintz जो है उनको बहुत इश्वर का बनाया हुआ प्रकरती का दिया हूँ हमारे भारत के लोगों का ये बहुत अच्छा सदभाग्य है कि वो भारत की जलबाईों में है इसलिए उनके जोइंस में स्नोवियल फ्ल्यूड बहुत है बहुत flexible joints हैं हमारे हम जैसे चाहें अपने को मोड कर बैठ सकते हैं बशर्ते की बजन जादा ना बढ़ा हुआ हो लेकिन European और American लोगों को ये बहुत तक्लीफ है धंड में बहुत रहना पड़ता है मैंने कल आप से कहा 6-6 महीने सूरज के दर्शन नहीं होते हैं उनको 6-6 मही माइनस 30 माइनस 40 टेंपरिचर होता है तो जादा बरफ में रहने से जादा ठंड में रहने से स्नोडियल फ्यूट बहुत कम बनता है तो joints बहुत कड़क हो जाते हैं इसलिए उन्होंने कुर्शी बनाई या कुर्सी का invention किया या discovery की जो भी आपके हैं कुर्सी उन्होंने इस करते हैं हमने उनकी डगल करके हमारी घर में लई और हमारी घर में आ गई अब हमने उसको स्टेटस सिंपल की तरह से इस्तेमान करना शूरू किया हैं और माफ कीजिए का ये बात कहने के लिए कि जब से हमने टाइनिंग पेब्ल बहुżenie कि चैँन के तभी से हमारी पेट ब आप समझते हैं, बलड का फ्लो रुप जाता है, जंगाओं से नीचे बलड नहीं जाता है, जब जमीन पर सुखासन लगा के बैठ जाते हैं, तो सारा बलड मैकसिमम इस्टमक रीजन में रहता है, तो खाने के लिए सबसे जादा बलड यहीं चाहिए पचाने में मदद करने क तो मैकसिमम बलड हमें यूज होता है, जब हम कुरसी पे पाउं लटका के बैठते हैं, या खड़े-खड़े खाना पाते हैं, तो सारा बलड नीचे तक जाता है, वो इस्टमक रीजन में रोकी नहीं पाता, तो बलड का यूज कम होता है, तो पाइचन बराबर नहीं होता डाइजेशन परफेक्ट नहीं होता, इसलिए हम लोगों को तकीफ हैं बहुत होती है, तो मेरा आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, कि जिनके भी घुटनों में दर्द नहीं है, जिनके भी घुटनों में दर्द नहीं है, वो कोशिश करें जमीत पर बैठके खाने की, एक आसन खरीद में, आराब से बैठें, जमीत पर आलती पालती लगा के और खाना शुरू करें, लगातार आप कर लीजे, अपने आप आप देखेंगे, पांच्छे महीने में पेट अंदर जाना शुरू हो जाए, अपने आप, बिना किसी एक्सरसाइस के, और दूसरा फाइदा क् आप हमेशा इस बात को याद रखेंगे, हमारे भारत में कहा जाता है कि जमीन पर खाना, जमीन पर सोना, जमीन पर मरना, तीनों महत्वों हैं, भारत में जो म्रत्यू होती है ना, तो जमीन पर ही लिया जाता है, क्योंकि शास्त्रों में कहा गया है कि जिनकी धर्ती पर म्र प्रद्धियों अच्छी है। बैड पर मिरतियों अच्छी नहीं मानता है। सारे भुजरुग लोगों को इस बात का ध्यान रहता है। मेरे दादेजी का स्वरवास हुआ था मेरी आपों के सामने। तो बार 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 मुझे ये बुल रहे थे कि जैसे ही मेरे प्राण निकले मुझे जमीन पर ले लेगा। मैं बोला क्यों इतना अच्छा तो बैड है उन्होंने का बैड पे मरते नहीं। तब से मेरे दिमाग में आई क्यों नहीं मरते बैड पे तो पता चला उसका पूरा विधान और शास्त्र है और विधान और शास्त्र ये ही है कि आपका जो अस्तित्व है इस प्रत्वी पर वो सेंटर ओफ ग्रेविटी के कारण है, आपका सा रास्तित, आपका जीना, आपका मरना, सब कुछ उसके साथ है, तो जब आप मर रहे हैं, तो उसके संपर्थ में रहिए, खाने खाने के समय उसके संपर्थ में रहिए, जमीन के संपर्थ में जादा से जादा रहना, इसी ब और दूसरा, आप मुझे फिर प्रशन करेंगे कि फिर डाइनिंग पेवल का क्या करेंगे, मेरी बात तो माने इसको एक्सपोर्ट कर दीजे अमेरिका और यूरूप के देशों में, जरूरत तो नहीं कि है, वो उसको यूज करेंगे, कुछ आपको डॉलर्स की मिल जाएंगे फिर आप बुलेंगे कि नहीं कुछ तो करना है उसका, मैं एक बात आपको ये कहना चाहता हूँ, आप इसको अनिता मत लीजेगा, पट्याला जैसा शहेख हूँ महंगा है, एक स्क्वेर फिट जमीन कम से कम यहां तीन चार हज़ार उपई की तो हो, क्या रिख है, यह यह जमीन मिलती हो, वहाँ डाइनिंग टेबल से आपने कितना स्क्वेर फिट घर में कवर करके रखा है, ज़रा कैलकुलेट करो, एक तो डाइनिंग टेबल में इन्वेस्ट कर दिया, फिर कम से कम आपने 5-6 फिट लंबा चोड़ा होगा, और 2-3 फिट चोड़ा बने उसकी ब पोचा लगाने के लिए भी तकलीफ होती है, और अल्टिमेटली जो मैं आपसे कहना चाहता हूं, वो ये कि हमारे देश में वास्तु शास्त्र नाम का एक बहुत बड़ा विज्ञान है, वास्तु शास्त्र में ये कहा गया है, कि घर में जितना स्पेस खुला रहता है, दि उने हमारे घरों में आजकल एक स्टिट सिंबल के लिए काम शुरू किया है, कि हम घर बनाते हैं इस पेस की, फिर उस इसके इसको घेरने के लिए, कवर करने के लिए बहुत सारी चीज़ें उठालाते हैं, सोपा ले आते हैं, कुरसी ले आते हैं, डाइनिंग टेबल ले आ मैंने इसी पंजाब में, हर्याना में, राजिस्थान में, गुजरात में, गाओं में बहुत प्रवास किया हैं, तो गाओं के जो घर देखता हूं इतने बड़े और खुले हुए, उनके पास क्या है, वो चारपाई उसकरते हैं, कितने इंटेलिजेंट लोग हैं, ये मैं स पाके रख देंगे तो इस्पेस ओपन हो गया, विछा दिया तो इस्पेस कवर हो गया, सबसे सस्ती है और सबसे अच्छी है, तो आप कोशिश करिए, ज्यादा से ज्यादा समय जमीन पे बैठने का हो, खाना खाते समय जमीन पे बैठना पड़े, आसन प्राणायाम करते जमीन पे बैठना पड़े, सोने का भी अगर आप जमीन पे शुरू करने हैं, तो उससे अच्छी कोई चीज ने, जितना ज़्यादा शरीर आपका ग्रेविटी के नस्दीक होगा, माने शरीर का सारा का सारा भार सौप दीजे घरती माता को, वो आपको समझ लेगे, डाइन जमीन पे बैठने के लिए नहीं होते हैं, तो उसको भी एक एंटीक पीस मानके आपके घर में रखिए, ज्यादा समय जमीन पे बैठके खाना शुरू कर दीजे, और खाने के तुरन बार, पांच मिनट नहीं तो दस मिनट, पांच मिनट तो कम से कम, दस मिनट तो अधिक सा वजरासन में बैठना शुरू कर दीजे, वजरासन आप सभी जानते हैं, नहीं जानते हैं, तो ये पतंजली योग समीति के सब कारिकरता योग सिख्यका आपको सिखा देंगे वजरासन कैसी लगाया जाता, तो लंच के बाद जमीन पे बैठके ही वजरासन लगा लें, डि आपकी चिंदा दीगी वजर और कम तो नहीं हो जाएगा, बिल्कुल नहीं होगा, जहां रहना चाहिए, आपकी हाइट के हिसाब से जो आपका वेट होना चाहिए, वहीं पे जाके स्टैडिनेट हो जगता है, उसके नीचे कभी भी नहीं जाता, क्योंकि ये मेरा बारे साल का तज्यूर्बा, और मैंने कल आपको उधारे दिया था, फिर उसको रिपीट कर रहा हूँ कि मैंने ऐसे बहुत पेशेंट को वेट लूज कराया है, जिनका हंड़ेट सिक्स्टी, हंड़ेट फिप्टी, हंड़ेट फॉर्टी, हंड़ेट सेवेंटी, सिंपल से इस सूत् का पालन करके साल वर में किसी ने 40 किलो डूस किया, किसी ने 50 किलो डूस किया, किसी ने 25 किलो डूस किया, कोई मेडिसिन नहीं, कोई डाइटिंग नहीं, मैं बहुत सक्त किलाफ हूँ कि डाइटिंग करके वजन कम किया जाए, क्योंकि जैसे ही आप डाइटिंग करके वजन कम ना करें डाइटिंग करके कभी भी बजन ना कम करें जब आपके पास alternate है तो डाइटिंग की ज़रूरत नहीं है क्योंकि डाइटिंग से क्या होता प्रोटीन बहुत कम हो जाते हैं शरी वह फिर दूसरी तरह की कमजोरियां आपको दे जाते हैं फिर क्या होगा कि एक तरह आप वजन कम करते जाएंगे दूसरी तरफ आपको जॉइंट बनता चला जाए एक बीमारी से निकलेंगे दूसरी में फश जाए तो डाइटिंग करके वजन कम कभी कभी भी उपवास रखके वजन कम मत करिए आप बर्पेट खाईए जितना चाते हैं जितनी आपकी कैपसिटी अगर आपकी कैपसिटी है उससे थोड़ा कम खाईए बस इतना ही मेरा खहना है बाकी इस नियम को ध्यान रखिए जबी तुबट के खाने का चबाचबा के खाने क खाने के दिड़ गंटे के बाद पानी पीने का पानी गूट गूट करके पीने का सुबर उठते ही पानी पीने का ये छोटी छोटी बातों को फॉलो करते हुए आप देखेंगे एक दिड़ साल में आपकी बाड़ी एक तम चुस्त और दुरुस्त और पहले से जाला फ्रे करना वो यह है कि जवीerem करें जवी बू इस 23 वाराम करना सहे बहुत आंगश करें मिस जिनकी की एक फॉट्टी प्लस एंँनको तो कंपल से ऍलें महरा लट के बार आराम कहए इसको नियम को ऐसे कहा गया है कि लंच के बार कभी भी कोई काम नहीं करा ये ऐसे कहा था लंच के बाद कभी भी कोई काम नहीं करना कितना भी ज़रू ही हो आरभ करना अब आप तुरन बोलेंगे फिर तो वजन बढ़ेगा वजन कब बढ़ता है ध्यान रखें जब लंच के बाद आप दो घंटे सो गए तीन घंटे सो गए दो वजन बढ़ता है आयूवेट में कहा गया है कि लंच के बाद सबको 48 मिनट सोना ही चाहिए 48 मिनट से 50 मिनट का टाइम दिया गया ब्रेक लेना ही चाहिए क्यों लेना है वो डाइजेशन के लिए क्या बात है जो लंच के तुरन बाद हमको लेटना चाहिए आराम करना चाहिए बात सीधी सी यह है बार बार मैं आपसे कह रहा हूँ कि जैसे ही हम खाना खाते हैं पेट में अगनी जल जाती है अगनी जो है वो सारी की सारी ब्लड की मदद से जलती है हमारा जो ब्लड है ना बहुत गरम है खून बहुत गरम है इसी की गरमी से रक्त में जो गरमी है खून में जो गरमी है वोई गरमी है जो खाने को डाइजेसर करने में मदद करती है तो ब्लड का फ्लोच हो होता है वो सभी इस्तमक की तरफ आ जाता है खाना खाते ही, ब्रेन का ब्लड इस्टमक में आ जाता है, हर्ट का ब्लड इस्टमक में आ जाता है, ये निचुरल है, अब ब्रेन का ब्लड जब इस्टमक में आ जाएगा, पेट में आ जाएगा, यू एपिडेस्ट्रियम की तरफ आ जाएगा, तो ब्रेन को ब्लड कम होगा तो blood come होगा तो कोई भी ऐसा काम मत करिये जिसमें brain का use हो क्योंकि blood come है उस समय उसको आराम करने को छोड़ दीजे brain को heart का भी blood come हो जाता है खाना खाते ही तो heart में ऐसी कोई काम नहों जिससे heart पर pumping करने का pressure आए तो आराम करना चाह होता है तो इसलिए बोला गया है कि दुबहर का खाना खाते ही आराम करें और दूसरा एक कारण है दुबहर को जब हम खाना खाते हैं तो सूरी का प्रकाश बहुत तेज होता है और सूरी का प्रकाश शरीर को गरम करता है और शरीर जितना भी गरम होगा तो उसका blood pressure बढ़ने ही वाला है और बढ़े हुए blood pressure में किसी भी डॉक्टर से पूछना क्या करना चाहिए तो गएगा आराम करना चाहिए क्योंकि physiology एनोटोमी यही सिखाती है कि जब भी blood pressure बढ़ा हुआ है कुछ मत करिए चुपचा पैश जाएए या लेट जाएए लेटने की एक विशेश अवस्था है दुपहर के लेट के बाद लेटने की बाद आप जब लेटे हैं तो हमेशा left side यह जो आपकी left side है इस करवट लेट जाएए left side में लेटने को आएरुवेट की भाषा में कहते हैं वाब कुछी की अवस्था में लेटना बहत अच्छा होता है मैं आपको एक जानकारी देता हूँ कभी आपने विश्नु भंवान को लेटे हुए देखा हो तो वाब कुछी की ही अवस्था में लेटना है उसी position में उसी posture में आप लेट जाएए इस posture में आपको अगर नीद आ गई है तो उसको छोड़ना मत जरूर लेना क्योंकि ये नीद बहुत किम्ती है इस नीद को पाने के लिए लोग पता रही कितने हजार कितने लाख लोग अगर आपको नीद आ गई है तो बहुत सुखी आदमी है लेनीजे लेकिन कंट्रोल नीद पर ये रखिए कि वो 48 मिनट से ज्यादा की ना हो 48-50 मिनट बहुत अदिक एक घंटा एक घंटे के बाद उठी ही जाए क्यों एक घंटे से ज्यादा सोने लगेंगे तो फिर आपको बेट बढ़ना शुरू हो जाएगा मेद बढ़ना शुरू हो जाएगा मोटापा बढ़ना शुरू हो जाएगा ये है दुपहर को खाना खाते ही आराम करेश का ये आठवा नियम है इसका बिलकुल उल्टा है आठ्वा नियम ये है कि रात को जबी भी खाना खाएं तो दो घंटे तक आराम नहीं करना दुबहर को खाना खाते ही आराम करना रात को कभी भी खाना खाके दो घंटे बाद भी आराम करना अब आम बुलेंगे रात का क्या है रात की बात ऐसी है कि सूरी चला गया जद्रमा शीतल है तो शरीर भी शीतल है और शरीर शीतल है तो ग्रट प्रशर लो है और जब लो बीपी होता है तो काम ही करना चाहिए आराम करेंगे तो फिर तकील फाएगी हर्ट हो। सबसे अच्छा काम क्या है आईवेद में कहा गया है रात को खाने के बाद सबसे अच्छा काम है टहलना कितना टहलना कम से कम पांच सो कदम गिन करना अधिक से अधिक हजार कदम पांच सो तो कम से कम तो आप जो मॉर्विंग वॉक करते हैं मेरा एक छोटा सा सजेशन है कि evening walk शुरू कर लीजे morning walk की जगए evening walk शुरू कर लीजे खाने के बार बले गली में कर लीजे अधेरा है light नहीं है तो छट पर कर लीजे आपके पिछवाडी में कर लीजे गिनके आपको 500 कदम चलना जिन गी आपकी इतने आराम से कटेगी शाम को खाने के बाद जो इवनिंग वॉक कर लें 500 कदम 1000 कदम इतने आराम से कटेगी कि आप सोच नहीं पाईए मौर्निंग वॉक के लिए मैं क्यों मना कर रहा हूं मौर्निंग वॉक के लिए इसलिए मना कर रहा हूं कि भारत में सवेरे सवेरे हम जब सोकर उठते हैं तो शरीर में वाद का प्रकूब होता है वाद वायू और वाक करेंगे दोड़ेंगे, भागेंगे एकसरसाइस करेंगे तो वायू और बढ़ता है तो वायू का प्रकूब है जो मैंने आपसे थोड़ी दिर पर निका असी रोगों का कारण होता है इसलिए भारत के आयुवित शास्तर में कहा गया है कि सुबह की समय में आराम से बैठ कर योग करें प्राणायाम करें जिसमें दोड़ भात जादा ना को और रात को खाने के बाद आप थोड़ा चाहें तो दोड़ भात करें, वाकिंग करें, फास्ट वाकिंग करें, ब्रिक्स वाकिंग करें मीडियम स्पेस पे करें, मीडियम स्पेस में करें जैसे करें वाकिंग रात को कम से कम हजाद है दुपहर को खाने के बाद आराम और रात को खाने के बाद थोड़ी देर वापिंग और फिर थोड़ा कुछ इदर उदर का काम कुछ रीडिंग, कुछ स्टडी दो घंटे बिता दीजे खाना आपने साथ बजे खालिया तो नौ बजे तक समय निकाल दीजे फिर आप सोने के लिए चले जाए या आट बजे खालिया तो दस बजे तक का समय मिता दीजे फिर आप सोने के लिए चले जाए तो ये आठवानिया नवा नियम है, नाइव ये सभी के लिए बहुत आवशक है जानना, विशेश रूप से यहाँ जो माता ही आई है उनको तो यह बहुत जरूरी है वैसे तो पुर्शों के लिए भी जरूरी है बाईयों को भी जरूरी है कि इसका connection है सीरा सीरा siitä वह यह कि जब भी आप भोजन बनाते हैं और खाते हैं तो कभी भी भोजन में दो जो चीज एक साथ ऐसी मत बनाई है जो एक दूसरे के विरोधी है तासीर में एक दूसरे के उल्टे है तासीर में एक दूसरे के उल्टे होने का मने कोई धंडा है कोई गरव है ऐसी चीज़े एक साथ मत बनाई है कोई एसे डिप बहुत जादा है कोई एलकलाइन बहुत आता हूं ज़्यादा उसको घुमाने की बजाए कि आप जिन चीजों की एक दूसरे के विरुद तासीरे उनको साथ में ना बनाए ना खाएं जैसे दूद और दही दोनों एक दूसरे के विरुदी दही जो है ना ऐसे डिख है और दूद एल के लाइन है दूद छारी है दही अगली है ये दोनों साथ में नहीं खा सकते हैं खाएंगे तो जहर है और आपके वीस्यों रोगों का ये कारण बनेगा दूद और दही साथ के खाएंगे इसी तरह से हमारे रसोई घर में प्याज है प्याज है प्याज कभी भी खाएं तो दूद के साथ नहीं खा सकते हैं प्याज बहुत ऐसी लिख है, दूद बहुत छारी है, दोनों साथ में खाएंगे तो जहर है। तो जब भी प्याज खाना है, कच्चा खाना हो या सबजी में खाना हो, दूद की कोई चीज उसके साथ ना हो। खीर खानी है तो प्याज की कोई चीज साथ नहीं होनी जाए और प्याज खानी है तो दूद की कोई सी चास चीज साथ में मत खाए प्याज के साथ जो दोस्ती है वो दही की है दही के साथ भरपूर प्याज खाए दही में प्याज डाल के खाए प्याज में दही डाल के खाए हम कई वार सलेट बनाते हैं न दही का उपयोग करते हैं तो प्याज दही बेस्ट कॉम्बिनेशन है सलेट का तो दही प्याज का कॉम्बिनेशन बनाईए प्याज दही का कॉम्बिनेशन बनाईए दूद उसके साथ नहीं तो दूद के साथ दही नहीं, प्याज के साथ दूद नहीं इसी तरह से एक तीसरी चीज़ हमेशा याद रखे लाइफ में शहर्द के साथ घी कभी मत खई घी और शहर्द दोनों एक दूसरे के जानी दुश्मन हैं अगर एक साथ खाएंगे तो वैसे दोनों अमरुत हैं घी भी अमरुत है, शहर्द भी अमरुत है लेकिन साथ में खाएंगे तो यही दोनों जहर्द तो घी और शहर्द नहीं खाएंगे इसी तरह से उड़त की दाल काली वाली उड़त की दाल दही के साथ कभी मत खई इसको मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ सुनने में गल्टी मत करना आप इसको काली वाली उड़त की डाल दही के साथ कभी मत करें मा की डाल पंजाब में आप सब लोग उसे मा की डाल करते हैं मा की डाल अकेले खानी दही उसके साथ में क्यों नहीं मां की दाल के साथ कभी भी दही मैंने खा के देखा आयरोगेज में तो मैंने ये बारे साल पहले पढ़ा था बहुत दिन मैंने खा के देखा पांच-छे महीने मेरा ब्लड प्रेशर नॉर्मल है लेकिन जब भी मां की दाल के साथ दही खाया भी भी खाया जब भी खाया तो मेरा आप सभी माताओं को विश्वेश निवेदन है कि दही बड़ा अगर उड़त की दाल का बड़ा है तो दही के साथ मत खई मूम की दाल का बड़ा दही के साथ खई मूम की दाल दही के साथ खा सकते हैं अरहर की दाल दही के साथ खा सकते हैं, तूर की दाल दही के साथ खा सकते हैं, मसूर की दाल दही के साथ खा सकते हैं, चले की दाल की दही से बहुत अच्छी दोस्ती है, खेसारी की दाल दही के साथ खा सकते हैं, सोयावीन की दाल दही के साथ खा सकते हैं, एक ही दाल है भारत दुनिया में अगर सबसे जादा प्रोटीन अगर आप लिकालेंगे तो मां की डाल नहीं है और हाई प्रोटीन डाइट का नियम यह है कि उनको किसी भी ऐसिडिक चीज के साथ नहीं खाया जाए क्योंकि हाई प्रोटीन को डाइजिस्ट होने में सबसे जादा समय लगता है और कोई भी ऐसिडिक चीज है वो हाई प्रोटीन को डाइजिस्ट होने में रुकावत पहला करती है तो मां की डाल के साथ नहीं खाना बाकी किसी भी डाल के साथ नहीं खाया फिर आप पूछेंगे कि कोई इमर्जेंसी हो जाए, दही भी खाना है, मांकी दाल भी खानी है, तो दोनों के बीच में एक गंटे का डिफरेंस कर दीजाए. क् है कि भागत गंटे बार दही खा सकते हैं या दही खाने के एक गंटे के बाद मांकिदाल खा सकते हैं इसके आगे का एक भिए है जो बहुत जरूरी है आप सब को follow करना वो यह कि कभी भी दही को नमक के साथ मत खई है कि बाहा जाना लप्टी नीज़ा जाए बाहा की दाल के साथ लसी है, एक गंटे बार, दही को कभी भी नमक के साथ मत खाये, दही को हमेशा मीठी चीजों के साथ खाये, दही को शक्कर के साथ खाये, दही को गुड के साथ खाये, दही को बूरे के साथ खाये, दही को खांट के स है क्यों मैं आपको एक छोटा एक्सपरिमेंट करने के लिए बोलता हूं आप बाजार में जाए कोई भी साइंट पिक इंस्टुमेंट की दुकान से एक लेंस करीब दाई छोटी चीजों को बड़ा दिखाने वाला जो लेंस होटा है मिल जाता है दस बारे रुपय का आएगा एक दिन लाके अपने दही पे लगा के देखिए तो इतने बैक्टिरिया दिखाई देंगे आपको जो करोड़ों की संख्या देखिए जो इधर जाते हुए उधर जाते हुए घूमते हुए टैंते हुए दिखेंगे यह सब जीवित और शरीर को यह चाहिए सब जीवित अवस्था में चाहिए क्योंकि यह बैक्टिरिया दही के साथ जब हम खाते हैं तो अंदर जाके हमारे जो एंजाइम सिक्रिशन है उसको यह बैक्टिरिया बहुत मदद करते हैं तो दही हम खाते हैं बैक्टिरिया के लिए जीवाणों के लिए दभी काते हैं, दभी को आयोज्रेट की भाषा में कहा जाता है, जीवाणों का घर, और एक दो नहीं, करोडों. एक कब दभी में अगर कैल्पुलेट करेंगे, एक करोड से जाधा जीवाणों. अब होता क्या है? कि एक कब दभी में जो एक करोड जीवाणों है, ये अब वो अंदर गया तो दही के नाम पे आपने खातो लिया लेकिन उसके जो फंशें है वो काम नहीं आने वादी अब अच्छा सवाल है कि ये वेजिटेरियन है या नाम वेजिटेरियन है थोड़ी देर में मैं बात करूंगा जीवाणों पर तम इसमें से क्लेड़िपाई हो जाएगा अभी जो बात चल रही है वो ये एक चुपकी नमत डालते ही सो किलो दही के सारे जीवाणों मर जाते ह हाँ ये बात सही है दुनिया में कुछ भी वेजिटेरियन नहीं है हम थोड़ी देर में इसके एक्स्प्लेनेशन करेंगे दही में एक चुटकी नमत डालते ही समभर जाते क्योंकि नमत की जो क्यमिकल्स हैं वो जीवाणों के दुश्मन है सारे नमत के सारे क्यमिकल्स जीवाणों के दुश्मन इसलिए आयोवेट में कहा गया है कि दही में कोई ऐसी चीज पिलाए जो जीवाणों की संख्या को बढ़ाए मारे नहीं खतम न करे इसलिए कहा गया है दही को गुड के साथ है गुड दालते ही जीवाणों की संख्या कि इतनी तेज उनकी प्रोथ है दही में बूरा डाल दीजिए पूरा समस्क्राइब तो दही में पूरा डाल दीजिए मुल्टिप्लिकेशन इतना फास्ट होता है कि कोई सब्सक्राइब तो आपको समझ में आ जाएगा कि जीवानु कितनी तेज मुल्टिप्लाइब करते मीची चीज डालें चीनी भी डालें तो भी मुल्टिप्लिकेशन होता है गुड़ डालें तो और ज्यादा होता पूरा डालने पर सबसे ज़्यादा होता है और एक मिश्री और जाती है मिश्री वो पीस के डही में डालती है तब तो अधूब्स होता है सोने में सुहागा बग्वान खरशन दही को मिश्री के साथ ही कह देती और ले ओंध तो आप जो है दही को खाने का नियम तो अदो रिदिए मैंने पंजाब में बहुत लोगों को देखा दही में नमक डाल के खाते हैं या लस्ती में नमक डाल ते ये लस्ती नमक के साथ नहीं खाई जाती गुड़ के साथ खाई जाती है खांट के साथ खाई जाती है, चीनी के साथ खाई जाती है, मुझे पुराने समय का याद आता है कि हम लोग हमारे मामा के घर जाते थे दही बूरा खाने के लिए, दही नमक खाने के लिए कभी कोई कही नहीं जाता है, दही बूरा खाने जाता है, और दाबते होती थी गाओं हैं तो दही के साथ बूरा ही डाला जाता था बहुत इंटिलिजेंट लोग थे वह से अब शुगर जो है वो आपकी एक specific problem है वो तो पूरे देश की नहीं है आपकी problem है तो आप अपनी शुगर को control करने के तरीके में बता दूगा वो आप करते हुए दही को इस्तिमाल कर सकते हैं मीठा दही भी इस्तिमाल कर सकते हैं लेकिन दही के लिए विशेश मैं आपसे कह रहा हूँ कि दही में नमक नहीं है और इसी तरह का और एक नियम है वो ये कि दूद खाते हुए या दूद पीते हुए कोई भी नमक की चीज़ नहीं है दूद और नमक क अगर कोई चीज दूद्ड की खा रहें तो नमक की चीज ना हो, नमक की चीज खा रहें तो दूद्ड की चीज ना हो, अब आप कहेंगे it is highly impossible, ऐसे impossible है कि खीर खाने है और सबजी ना हो यह तो बड़ा पुश्मिन, तो मेरा तो आपको request है कि खीर खाने है तो रोटी, खीर ख कि अगर आप दूद को नमक के साथ खाना चाहते हैं या दूद की चीज के साथ नमक की चीज भी खाना चाहते हैं तो नमक बदल दीजिए अपने घर का नमक लाइए सेधा जिसको हम पाकिस्तानी नमक कहते हैं लाहरी नमक कहते हैं वो नमक खाईए अब आप बोलेंगे इसमें क्या फरक है बहुत बड़ा फरक है एक तो नमक बनता है समुद्र के पानी से जिसको आदमी बनाता है जो आजकल आपके घर में आता है ये बजार से जो आप नमक लाते न आयोडी नियुक्त ये सब समुद्र के पानी का नमक है और एक नमक है जो भगवान बनाता है इश्वर बनाता है वो वही नमक है जिसको लाहरी नमक कहते हैं सेदा नमक कहते हैं कुछ लोग उसको उपुवास का नमक भी कहते हैं परारी नमक कहते हैं वो उपुवास में इस्त करके तो अचला कि जो समुद्र का नमग है समुद्र पानी का नमग है इसमें शरील के काम आने वाले या चार ही माईक्रो न्यूट्रेंट्स हैं उन्हें चार कभी ओहते हैं कभी चार और यह जो समुत्र की नमक को छोड़कर हम सेधा नमक खाना शुरू करें पाकिस्तान वाला लावर वाला या उपवास वाला उसमें 94 तक माइक्रो न्यूट्रेंट्स चौरानवे अब आप देख लीजिए फाइदेका सौदा क्या है ये नमक है जिसमें तीन से चार माइक्रो न्यूट्रेंट्स है वो नमक है जिसमें 90 से 94 माइक्रो न्यूट्रेंट्स है तो आप सीधे कहेंगे हम तो तो वो ही चाहिए वो ही नमक सबसे अचाए और मैंने इस पे थोड़ा काम किया तो पता ये चला कि जब हम समुद्री पानी का नमट खाते हैं तो शरीर के सारे complications बढ़ते क्योंकि वो शरीर को अनकूल नहीं पढ़ता क्योंकि समुद्र का पानी ही अनकूल नहीं है किसी को समुद्र के पानी को शुद्ध करने की ताकत तो भगवान और ईश्वर और वाहे गुरू के इपास है और किसी पे पास आदमी तो नहीं कर सकता यह समुद्र का पानी जब धूप पड़ती है वेपराइस होता है बादल में पढ़ने वाले है समुद्र के पानी का जितना नमक खाएगे ब्लड प्रेशर उतना ही बढ़ेदा आपको और आजकल ब्लड प्रेशर एक कॉमन डिसीज हो गई है जो इलर है किसी को भी मार डाए हर दूसरे तीसरे आतमी को पूछ लो तो कहता बीपी हाई है उसका सबसे बड समुद्र के पानी का नमक हम भारतवासियों ने मात्र सब्तर साल पहले से खाना शुरू किया है सब्तर साल पहले कोई भारतवासी समुद्र के पानी का नमक नहीं खाता था हम सब सेदा नमक आयोडीन की नाम अब समस्या इसमें एक आती है वो यह कि हमको आयोडीन की डिफि हुआ। तो समस्य आती हैं। और वो समस्या क्या आती है। सबसे घ्री समस्या आती है नượng सकता की। से लिए बाश्च ऐगा अल्ग चैज हम लगातार नपंसक बनाता जाए चैज सब्सक्या हैं और हमारे धेश में यह केस्ज geben दें हैं। मैं तो डॉक्टर की तरह से भी काम करता हूँ पिछले बारे साल से और ट्रीटमेंट देता हूँ, निशुलक देता हूँ, फुकट में चिकता करता हूँ इसलिए बहुत पेशेंट होते हैं मेरे पास ऐसे हजारों पेशेंट हैं जिनकी शादियां हो गई हैं, दस साल हो गई, बारे साल हो गई, कहीं कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, बच्चा नहीं हो रहा है मैं दोनों की रिपोर्ट निकलवाता हूँ, पती की, पत्नी की, कहीं कोई मुझे कॉम्प्लिकेशन समझे नहीं आता लास्ट में फिर मैं डाइगनोसिस करते हुए आयोडीन का चेक करवाता हूँ तो उनके ब्लड में जरूरत से ज़्यादा आयोडीन मिलती है जरूरत से ज़्यादा आयोडीन ब्लड में अगर है तो ये क्या करेगी आपके इस पर काउंट कम कर देगी अगर आपको रुष्ण है तो और अगर इस तरी है तो आपका ओविलेशन का काम खतम कर देगी और फिर आप माँ या पिता नहीं बन पाएंगे ऐसे हजारों केस आरे फिर मैं क्या करता हूं जब मुझे कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं लगता आयोडीन सर्प्लस दिखता मैं उनको कहते हूं नमक बदर दो आप ये सेदा नमक खाना शुरू करो काला नमक खाना देगी एक साल के बाद वो आते हैं कहते हैं बच्चा तो हो गया देड़ साल में आके कहते हैं बच्चा तो हो गया फिर वो मुझे कहते हैं आप तो बड़ी चमतकारी आत्मी है मैं कहते हूं मेरा पूरी चमतकार नहीं है आप में बड़ी सिद्धी है ऐसी बातें करना शुरू करते हैं बहुत हम ये मेरा चमदकार नहीं नमक का चमदकार है इतनी सिम्पल सी बात है किसी को भी अगर ऐसा लगता है कि उनकी इनर्जी लेवल कम हो रही है सेक्स पावर कम हो रही है आप सिम्पल इतना ही करो नमक चेंज कर दो आप नमक चेंज करते हैं आप देखना ऐसा दिमाग खराब किया है कि हर व्यक्ति को लगने लगा आयोवी नमक नहीं खाएंगे तो मेरा बेटा ऐसा पैदा होगा जैसा उसका टीवी में दिखाते हैं या आयोवी नमक नहीं खाएंगे तो मेरा गला ऐसा हो जाएगा जैसा कीवी में दिखाते हैं कि इसमें नमग बंता है समुद्र का 15 पैसे किलो आप जाने की शक्रूट का स्वार्च की रोशनी है वह भी मुफत यह मशीन कोई लगती है पंद्रे पैसे किलो का नमक बिखता है, बनता है, अब उसको बेचना है दस रुपई किलो, तो कैसे बिखेगा, तो कुछ तो कुछ उसमें शिभूफा लगाना पड़ेगा, तो वो बताना शुरू करते हैं, आयोट आइस्ड है, आयोट इन्युक्त है, एक्स्ट्रा फ्री फ फ्री फ्लो हिना नहीं चाहिए, नहीं तो वो नमक नहीं रहेगा, एक्स्ट्रा फ्री फ्लो करने के लिए पता है क्या किया जाता है, नमक की जो नमी है, उसको निकाला जाता है, और नमक की क्वालिटी है, वो नमी को एब्सॉर्फ करता है, खुला हुआ नमक यहां रखता सुखा हुआ दस मिनित की बाद आप देखेंगे वो गिला गिला हो जाएगा भातवरण में जितनी भी हुमिनिटी है उसको खींचता है इसी की क्वानिटी है नमक की अब वो नमी को निकालने के लिए एक केमिकल डालते हैं उसका नाम है अलुमिनियम सिलिकेट और ये केमिकल है हमारे शरीर को बहुत कॉप्लिकेशन दे रही है अब मैं आपको एक और जानगारी देना चाहता हूँ जो आपको होनी ही चाहिए यूरोप और अमेरिका में एक्स्ट्रा फ्री फ्लो नमक की जरूरत है उनको जरूरत है क्यों क्योंकि उनके यहां सबजी बनाना किसी को नहीं आता है वो बनी बनाई सब्जी लाते है जो पैकेट में आती है डबा बंद आती है और बनी बनाई सब्जी में नमक मिलाके पैकेट नहीं बना सकते कि नहीं तो खराब हो जाती है तो बिना नमक की सब्जी बनाके पैकेट में बंद करके अमेरिका में बेचा जाता कर हमारे हिंदुस्तान में बिल्कुल उल्टा है। हमारे हिंदुस्तान में ऐसा कोई घर नहीं है जिसको सबजी बनाना आता हूँ। अमेरिका में ऐसा कोई फैमिली नहीं है जिसको सबजी बनाना आता हूँ। वो प्रोफेसर हो सकते हैं, डॉक्टर हो सकते हैं, मैनेजर हो सकते हैं, इंजिनियर हो सकते हैं, लेकिन सबजी बनाना किसी को नहीं आता, रोटी बनाना नहीं आता, पराठा बनाना नहीं आता, पूरी बनाना नहीं आता, कुछ भी नहीं आता उनको, तो इस टेकनॉलोजी मे हमें हमी मास्टर है और कोई 누Cre A'm कुछ आते नहीं हे वो तो जजार से पाउरोल भी खरीद लातें । दबंड नोटी खरीद लाते हैं उसको ऐसे काच लो इसे काच लो बीचसे काच लो उसमें कुछ भरोफार लुप हलूं कि वह बंती के गेहूं के आटे से ही है, हम भी गेहूं के आटे से पूरी बनाते हैं, पराठा बनाते हैं, ये बनाते हैं, हम सो आइटम बनाते हैं गेहूं के आटे से, उनको एक ही आइटम बनाना आता है, वो पाव रोटी, डबल रोटी, वो भी सड़ा कर, फरमेंटेशन करा कर, छे-छे कर देमाभाइन सड़ाना परता है आठे को मैदा बना के तब वो बनती है तो उनकी प्राउब्लम है सब्जी बना नहीं सकते, दाल बनानी सकते आती है नहीं टिक्नॉलेजी उनको किसी ने बताई नहीं, उन्होंने कभी ली भी यह नहीं दुनों से, दूनों की, दुनिया की किसी देश से. तो उनको उपर से नमक दाली के खाना पड़ता है. सलाग में डालेंगे, सब्जी में डालेंगे, तो उनको एक्स्ट्राफीटों चाहिए. हमारे हाँ तो उन्टा है हम तो सब्जी बनाते समय नमक डालते हैं आपको मेरा पॉइंट समझने आ रहा है हम सब्जी बनाते समय नमक डालते हैं हमको एक्स्ट्रा फील्फो की जरूरती दी क्योंकि हमारे हाँ डाल बनाते हुए नमक डाला जाता है सब्जी पकाते हुए नमक डाले हैं हम सब्जी बनने के बाद नमक डाले के नहीं खाते करें हम सब्जी बनाते हुए नमक डालते हैं उसमें बॉइलिंग आता है उबाल आता है फिर जाके हम वो सब्जी खाते तो हमको एक्स्ट्रा फ्री फ्लो की जरूरत नहीं है अच्यूबर क्लोसेस है क्योंकि अल्यूमिनियम स्लीकेट बहुत ख़दा खराब के दिदा है अल्यूमिनियम का ही नाम आम जाते है वो बहुत खराब है हेवी मेटल है वो सब डिपॉसिट होता है फ्लश आउट नहीं हो सकता बोड़ी से कि इसलिए मेरी आपको हर जोड़कर वित्ती है कि जो जिन्दभी भर आप स्वस्त रहना चाहते हैं तो नमक तो आज से ही बदल दीजे आपके है कि अधिका का यह तो बहुत है अच्छा है मीठा दही है ताजा दही है खटापन नहीं आया है तो फीका खा लिजे थोड़ा खटा पनाया है तो फुर डालके खाये चीज़ी डालके शक्कर डालके तो जी मैं अभी थोड़ी देर में आगे आ रहा हूं इसी नियम पर तो अभी तक मैंने नौ नियम बताये हैं नवा नियम रिपीट कर रहा हूं कि दो बस्तुएं एक दूसरे के विरोधी हैं तो साथ अगर मीठा खाएंगें तो सबसे अच्छा है नहीं तो आइं तो आप हमेशा किये जाए ना नमक की बदल दीजिए तो ये कहानी shuttle तब हो जाएजी मुझे समझाने ही पोड़ेगा इसके आगे दो तीन चीज़ छूट गई है खटे फलों के साथ कभी भी दूद नहीं खाना है खटे फल संत्रा है मुसम्मी है अंगूर है यह सब खटे फल है सित्रिक इन फलों के साथ कभी बी दूद नहीं, इनके साथ हमेशा दही लस्ती आदी-ादी ले सकते हैं, खट्टे फलों के साथ दूद नहीं खाना है, आम एक exception है, क्योंकि आम जो है न एलकलाईन है, आम एसेडिक है नहीं, आम जो तक खट्टा है मने कच्चा है तो एसेडिक है, पक है अंगूर है यह दूद के साथ नहीं खा सकते हैं और एक चीज जी जी सिर्फ खा सकते हैं दूद के साथ क्योंकि सेब सिप्रिक नहीं है तो वह दूद के साथ खा सकते हैं गाजर है सेव है दोनों एकलाइन है मुली एसे डिक है मुली दूद के साथ नहीं खा सकते हैं गाज के साथ मंठी जी और च्छोटी सी बात इसी में जोड़नी है कटल की सब्जी कभी भी खाएं तो इसके साथ दूद मत खाएं यह एक ही exception है कटल एज़ेडिक नहीं है कटल एलकिलाइन पिर भी वो दूद के साथ वर जिब है यह एक exception है और exception का कारण ही है कि कटल का वोई किस्सा है हाई प्रोटीन है दोग जाना उसको डाइजेस्ट होने के लिए कि इसको अलग alternatory और तुटD चीजें कि किसके साथ क्या खाए किस के साथ क्याए नहींगें गर八 जिताहि चीज़ कुछ जैसे आजकल मैंने देखा है हम गरम गरम खाना खाके आईस्क्रीम जरूर खाते हैं अपना सत्यानाश करें और यह सत्यानाश कैसे होता है कोई आपको शादी में बुलाता है इन्विटेशन देखे कि आईए और हमारे यांग गरम डिनर खाके आईस्क्रीम खाके मर के जाईए और एक नहीं खाईए डबल खाईए और मैंने तो पंजाब में ऐसे भी महान-महान लोग देखे हैं कि आईस्क्रीम में गरम रसुल्ह डालके खांडे वहां मूर खुलो पत कर रहे हैं तो कहते हैं तो आप कहीं पर दिनर में जाईए लेकिन ध्यान रखिए कि अगर गरम-गरम आपने खा लिया है तो ठंडी आईस्क्रीम मत खाईए और कई लोग पंजाब में ऐसे हैं याद ही नहीं रखते अभी चाहे पी अभी आईस्क्रीम खाले हैं उनको बिल के इधर चाहे पी या इधर काफी तो चाही और काफी दोनों गरम है और आइस्क्रीम बहुंठ थंडी है इनका कोंबिनेशन नहीं नहीं है वह तकलिफ होती है श्री को प्षाब एक घंटा कम से हाग गरम चीज़ खाने के एक गट्टे के पाद थंडी चीज या ठड़ंड फिर आइस क्रीम को कैसे खाएं गरम करके खाईए अगर आइस क्रीम खानी है तो इसको गरम करें फिर खाईए मैं एक अम्रत सर गया था एक बार तो अम्रत सरे में बहुत अच्छी चीश शाहिद यहां भी होगी कुल्फी यह जो कुल्फी है इसको थोड़ा गरम करके खाने जिए आइस्क्रीम से बैटा है थाउजन्ट टाइम्स पैठा है क्यों हाई रबडी खाइए ना तो कुल्फी वो शाहिद रबडी की ही पनाई है खूप गरम करके रबडी जैसा हो जाता फिर कुल्फी जबाते तुप कुल्फी को ठोड़ा गरम करेंगे तो रबडी जैसा ही कुल्फी पे आजाईए और कुल्फी को हलका गरम करके खाईए वह आपके लिए बहुत मुफीद है कारण एक है कि आईस्क्रीम में जितने क्यमिकल्स हैं कुल्फी में एक भी नहीं कुल्फी में दूद है वह अच्छे से गरम किया हुआ है बस उसको जादा ठंडा कर दिया तो मुझम गया है आप उसका ठंडा पन निकाले के खानी जाए और नहीं तो एक आखरी आप्शन बताता हूं खाना ही है आपको तो मेरा ये कहना है कि उसको सली के से खाए जैसे आप कुल्फी खा रहा है ना तो उसका तरीका ये है कि पहले उसको मुह में रखिए थोड़ लेड़े ये लास्ट ऑप्शन है जब खानी ही है मेरी बात तो मानिये उसको गरम करके खाये खानी ही है तो थोड़ी दिर मुह में रखिए उसको भूमाईए थोड़ी लाल से वो गरम हो जाएगी फिरा अभी लास्त आज का आखरी नियम पिर उसके बाद क्रुश्टन अं सर्दें में में बड़ा जोर देकर बार बार रेपीटिशन करके यह नियम बताए गया जो शाहिद बहुत मेहत CT असा इसलिए रेपीटिशन बहुत हुआ है भोजन को बनाते समय हुआ जो भी पात्र का इस्तेमाल आप करते हैं वो खुला रहना कि कि अ भोजन को बनाते समय जो भी पात्र हम इस्तेमाल करते हैं वो बात्र खुला होना चाहिए भगोना होना चाहिए कड़ाई होनी चाहिए खुला रहना चाहिए क्यों तो उसके आगे का नियम है कि भोजन को बनाते समय पकाते समय सूरी का प्रकाश या पवन का इसपर्श होना बहुत जरूरी है बनते हुए भोज़ग को पकते हुए भोज़ग को सुरी का प्रकाश या पवन का इसपर्श अब सुरी का प्रकाश आजकल हमारे घरों में चूले खतम हो गए पहले गाओं में चूले होते थे आज भी हैं तो खुले में होता है ना चूला तो सूरी के प्रकाश की संभावना पूरी है और वो अलग से बनाते हैं क्या कहते हैं उसको हम तंदूर कहते हैं तंदूर भी खुले में बनाते हैं तो वहां भी सूरी का प्रकाश आना संभब है तो खुले में अगर खाना बन रहा है तो सूरी का प्रकाश आएगा वो पक्की बात है नहीं तो कवर्ड एरिया में बना रहे हैं तो खुला रखिए ताकि पवंद जा सके उसमें हवा जा सके प्राण वायू जा सके प्राण वायू माने ऑक्सीदन, ऑक्सीदन माने आग, उतनी जादा प्राण वायू जाएगी और भोजन जो पकेगा वो बहुत अच्छे से पकेगा नीचे से आग लग रही है वो अगनी की है ऊपर से आग है वो ऑक्सीदन की है वो कंप्लीट डाइजिस्ट होगा क्योंकि कंप्लीट उसका कुकि इसका सीधा सा मतलब एकी है प क्योंकि वो खुला हुआ नहीं है प्रेशर कुकर चारों तरफ से बन ना उसमें पवन जा सकता है ना प्रकाश जा सकता है उसमें से पवन बाहर तो आ सकता है बाहर से अंदर जाने का कोई रास्ता नहीं है इसलिए कुकर का खाना क्वालिटी में सबसे खराब हो था हम कि अध्य दिफिए वह होने में दाल बने दोनों को टेस्ट कि तो पता चला कि कोड़ की दाल के जो Silicon हैवो ही नहीं जादा और फुले हूँ भगोने की ऑने करा कर दो का चण आद बनाई कि अधेज़ी बनाईयों को कर में सब्संद्र अधा जाता कर 11 से एक तो कुकर में परवन म provide यह दूसे डूसरा कुकर जो है ईलिूमीनियम कि और के दूनिया का सब से खराब मैटक्ट बैखना बनाने के लिए और झाल noveट कि अलुमीनियुम का इंवेंशन वा आविशकार वा हौई जाज बनाने कि वृष्ट को फैयर प्रिश होता व्ता है तो एर्क मिस्टि का हवा जाओ कि पृट जाएगा प्लास्ट को जाएगा। इसलिए अच्छा में आच्छा मैंटल है, एक सर्वे किया था मेरे जीवन में जिस दिन से मुझे ये बहुत तकलीफ हो गई इसलिए मैं सब को बोल के बोल के कहता हूं ये एक हजार गरीब मरीज मेरे पास ऐसे हैं जो दमा अस्थमा ब्रहं के मैं स्थमा चुबर कुरसिस के पेशन हैं हजार से जाता है और कई साल से ट्रीक्मेंट उनका चलता है दीरे धीरे ठीप होता है आप जानते हैं टीवी जल्दी ठीप होती उनके घरों में जा जाके मैंने देखा क्या होता है वही क्यों इनको टीवी है क्यों अस्थमा हैं क्यों दमा हैं ना सिगरेट पीते ना बीडी हुँआ तो लिए लिए लिएक सब्सक्तराइए सब्सक्राइब वो बरतन लाके खाना बना रहे हैं उखा रहे हैं उसका अंतिम दुश्परिणाम है टीवी से मर रहे हैं इधर पैसे बचाए उधर अपना जीवन कमा और मैं आपको थोड़ा एक अगरेजों के बारत में खाने पीने के काम में कब से आये अंग्रेजों की जब यहां सरकार चलती थी इस देश में तो अंग्रेजों के देश में ऐलिमेनियम का आविश पार गुआ इटीन सेंचुरी उसके बाद उन्होंने हवाई जाज बगरा बनाया 1905 में उस समय अंग्रेजों को किसी वैग्जानी इसने बताया उनके देश के कि यह खाने पीने के लिए बहुत खराब बाकी के लिए अच्छा है तो अंग्रेजों ने भारत के लिए कानून बना दिया कि बारत की जेलों में जितने क्रांतिकारी बंद हैं सब को एलिमीनियम के बर्तन में ही खाना दो ताकि जंदी मरे हमारे जो क्रांतिवीर थे अंग्रेजों के लिए वो सब आतंग वादी थे बगत सींग, उदम, सींग, चंदरशेकर, सुभार शंद्रबो, साश्पा, कुल तो अंग्रेज चाहते थें कि जेलों में बंद करके इनको मारा जाए, और स्लो बॉइजन लेके मारा जाए, पता भी न चले और मर भी जाए, तो उनके लिए उन्होंने ऐलिमीनियम के बर्तन लाए, और तब से भारत की जेलों में कानून आ गया, कि जो जेल का कहदी है, उ अलिमीनियम के पात्र में ही पानी मिलेगा, उसी में रोटी खानी पड़ेगी, उसी में सब, और आज तक वो कानून हमारी जेलों में चला आ रहा है, अंग्रेज तो चले गए, उन्हीस सो से तालीस में, लेकिन वो कानून अभी भी है, अभी भी जेल में आप जाएंगे, तो हमारे भाई बंदे जो कैदी बनके वहाँ हैं, उनको अलिमीनियम में ही खाना है, मेरे बहुत सारे दोस्ते हैं, जो जेल सुपरिंटेंडेंट हैं, जेलर है, मैं बहुत उनको बोलता हूं कि इसको बदल दो, अंग्रेजों के जमाने का नियम था, अब तुम बदल दो, तो हो कहते हैं कि यह हम नहीं बदल सकते, यह संसत बदलेगी, तो संसत में बैठे हुए लोगों को बताओ, समझाओ, तो कहते हैं, आप समझाओ, मैं क्यों समझाओ, सुपरिंटेंडेंट कहता है, जेलर कहता है, मैं क्यों बताओ, आप बताओ ना, और भिर वो अंद में कह तो मेरी आपको मिन्ती है कि आपके घर में कोई भी अल्यूमीनियों का बर्दन तो कभी मतला है कोकर तो जितना कम इस्तेमाल करें उतना अचा है फिर आप कहेंगे कि उसमें समय कम लगता है मैंने उसका भी क्या कुकर में डाल बनाने में उसमें समय में बनाएगे तो उसमें 25 मिन वह नगता है 15 मिन आप बचाते हैं एक दिन में तो महिने का पिस साल का फिर सालका City क्यश्य ज़ा जाता है उतना आपका हॉस्पिटल में चला जाता है जब आप दमा के मरीज हो जाते हैं या अस्थमा के मरीज हो जाते हैं या टीबी के मरीज हो जाते हैं और वो समय बचाया हुआ वहां जाता है पैसे के साथ समय तो जाता है यह पैसा भी जाता है तो अल्टीमेटल यह कोई बेनिफ कोशिश कुछ इस तरह सकते तो आप बोलेंगे सबसे अच्छे बरतन कौन से एलम्यूनियम तो सबसे खराब है यह जांग दीजे फिर सबसे अच्छे जो बरतन भारत में वाने जाते हैं उनमें पीतल सबसे अच्छा बोलं बनाने के लिए भोज़न खानां की बाद दूसरा सबसे अच्छा एलोय है वो कांसा अब पर कांसे के बरतन अभी भी बनते हैं बंजाब में हड्याणा में छोटे-छोटे गाउं में बहुत सारे बरतन बनाने वाले लुबों की जातिया हैं जिपको शायद फटेरे कहते वो नोप बनाते ठोक कर पीटकर तो कांसे के ब्रतन लियाए भाप अच्छी है पीतल के बरतन लियाए बहुत अच्छी और आसे थोड़ी देर पहले का रही धरी हमेशा कांसे के लोहे के बरतन में खाएंगे तो लोहे जैसा है हाँ बहुत अच्छा सवाल हरा कभ होता है जब दही खटा होता है खटा दही का से बरतन में डालने से पहले नमक सौरी गुड़ मिला के फिराब खाई ये कभी भी हरा नहीं हो दही जैसे ही खटा हुआ तुरन खोड़ डालने जिए उसके लिए क्या करना है आपको इसके लिए थोड़ी व्यवस्ता ये करनी है कि का से के बरतन में सब्जी डालनी है तो जितना जल्दी खा लेंगे उतना अच्छा है जितना दिल दिखानें उसको स्टोर करके नहीं रखना स्टोर करने के लिए जो बरतन है वो पीतल वाले और स्टोर करने के लिए इन तोनों से भी अच्छे कुछ बरतन हैं पी तल और कासि से भी अच्छे कुछ बरतन हैं चांदी के लेकिनती नी मेहगी है। बीस हजार रूपए किलो है तो मैं डर लगता है किसी को बताऊं और चांडी से भी अच्छे बरतन होते हैं सोने की इस्टोर करने के लिए लेकिन सोना तो और भी मेंगा है अब आखरी बात जो मैं कहने जा रहा हूं वो यह है कि सबको नहीं कर सकते ही तो मिट्टी के बरतन ल पकता है हांडी में खिचुणी भी पकती है और तवे पर रोटी भी बनती है मिट्टी की हांडी 15-20 रुपए में मिलती है तीन-चार महीने चलती है यूजन थ्रो है तो फिर ले लिजे फिर ले लिजे उससे हमारी एकॉनमी भी चलती है हां गैस पे चलेगी बराबर दाल पकाई या चावल पका कुछ भी पकाया तो गैस दीमी रखी मिट्टी की विशेष्टा है कि उसको आग दीमे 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 चलती है तो दीमी आद में पकाएंगे तो गैस की बचत होगी और जो दाल पकेगी उसका स्वाद इतना जबर्चस्त होगा कि आप उंग हांडी की दाल कभी जैपुर जाहिए तो जैपुर शहद से पहले एक चोखी डानी करके रेस्टोरेंट बना है तो वहां लोग सिर्फ खाना खाने इसलिए जाते हैं कि विट्टी की हांडी की डाल में अब धाइसो रुपाई की थाली देता और दाल तो थोड़ी ही देता है दूसरी बार ले लो तो 400 रुपाई ले जैता है अब मैने एक दिन हिसाब लगा 400 रुपाई में तो 10 हांडी घर में आती है लेकिन लोग ऐसे हैं कि 400 रुपाई की डाल खाने वहां जाते हैं लाहीं लगाके घर में चार हांडी ले आएं और उसमें दाल पकाएं वो उनक पकते आज पर वह दूद पकता था पक्ते पक्ते एकम लाघ करता था और इस दूद का जो avd शुन का जब धी जमाते थे इकम लाँ सुरग दूब रहि उसका जब था तो में उसका एसा ही होता था और उसकी चाज पीते थे मने लसी और भी अद्बूत हो दिया वो स्वाद हमने सब बुला दिया मॉडरनाइजेशन के चक्कर में अमेरिका की और यूरोप की नकल करने के चक्कर में हम मिट्टी को भूल गए कुकर ले आए यूटेंसिल्स आ गए फ्यूचुरा आ गया यह आ गया महंगे महंगे चीज़ें सस्ती चीज क्वालिटी अब मैं आपको और गहरी बात कहने जा रहा हूं वो यह कि मिट्टी के बरतनों में खाना बनाएं और उसका उप्योग करें उसम की मत्री भूल जाएं नहीं बनाया की मिट्टी की हाणडी में रति पीजिए जने सांवस अच्छी को अजन गार्ऴ ही चना हूं जो बनता ना मिट्टी सभी बनता सilly का तो काज पातन भी बिटी के अल्टरेनेट के रूप में जो सकता लेकिं थोड़ा महगा उससे भी सब्सक्रीब ती और एक बात जान लीजे बिटी जो है सारे माइक्रो न्यूट्रेंट्स की मां हैं दुनिया के सारे माइक्रो न्यूट्रेंट्स मिट्टी से मिलते हैं कैल्शियम आपको चाहिए मिट्टी से मिलता है सल्फर चाहिए मिट्टी से मिलता है जिंक चाहिए मिट्टी से मिलता है मैंगनीशियम चाहिए मिट्टी से मिलता है म क्षिप कि लाकों करोड़ों साथ तकि कई बार मुझे लगता है कि वाध्बाब の महावीर स्वामीन जितनी तपस्या गए उससे जादा मिड़ीने तपस्या की है माइकम करोड़ों साल से धूब सूरज की ले रही है तुब औरक्र रही है उसके तपने से उसमें जो इसको तो आपसे मेरी एक छोटी सी गुजारिश है पंजाब में अभी भी मिटी बहुत अच्छी है और पंजाब में कुमार भी है कि मैं थोड़े दिन पहले जलंदर गया था जलंदर शहर में सड़क के किनारे बैठे हुए दस बारे कुमारों से मैं मिला था और उनसे पूछता था वही आपकी रोजी रोटी कैसे चलती के तकलीफ में चलती है क्यों के ते गड़े बनाते हैं फूरे बिख नहीं पाते हैं तो जिन्की चलती तो है गिसेत के चलती है फिर मैं बोला अगर आपका बिखने लगे तो नहीं कहारो थो हुए तो उनका कहना था कि हमारा वेचे का क्वान है हम員 चार्भर कि तो जाहरात करने का एकुर्डीसमेंट करने का प्रशा नाहीं है। मैंने का 많ा करूँंगा मारकों के दो-चार हंडिया लिया एक टो घड़े लिया तवा मिट्टी का मगा लीजिए जो दो-चार चीज़े आजाए आपके घर में तो बहुत सुधार आजाएगा खाने में क्योंकि केल्शियम आयरें की डिफीशेंसी हमारे बोज़न में खूब हो रही है और आजकल उस डिफीशेंसी का दुशपरिणाव जानती हैं हम सभी की माताएं और महने जब घर्भा वस्ता में जाती हैं तो बिना सीजर बच्चे आते ही इस दुन्या में, वो कैंशियम की डिफिशेंसी का कानओ है, । आइरन की डिफिशेंसी का कानओ है। आइरन और कैंशियम दुपनी कम होगा, बाडी में फ्लेक्सिमिलिटी हो पी नहीं बच्चा तो सीजर करना ही पूरे बाब जिनके बच्चे सीजर हो गए याद रखियेगा, जिन्दगी बर उनको कोई भी दर्द से छुटकारा दिला नहीं सकता पीट का दर्द, पाउं का दर्द, गुटने का दर्द, होने ही वाला है सीधर होने के बाद तो कोई भगवान भी आपका दर्द में मिटा सकता जिन्दगी पर डॉक्टर कहेगा दवा खाते रो दवा खाते रो दर्द बटाते रो या कम करते रो फिर दवा बद करो फिर दर्द आएगा तो इतना बड़ा जुल्म क्यों करना अपने शरीप पर माताओं को अक्सर मैंने देखा गर्बा वस्ता के समय में हीमोगलोमीन 8 और 9 और 7 के आसपा से आईरन की इतनी कमी है खाने में आईरन मिल नहीं रहा है केल्चियम कम हो गया है क्योंकि यूरिया डिये पी इतना डाल दिया है खेप में कि उससे हमारे शरीर के भोजन की गुर्वत्ता प्रभावित हुई है तो इसको कुछ बैलेंस करना है तो मिट्टी ही कर सकती है क्योंकि मिट्टी में भरपूर नहीं बरपूर पॉस्पोरस तो मिट्टी में डाल पकाते ही आप देखते है कैल्शियम बढ़ जाएगा टेस्ट उसका बता देगा आपको पॉस्पोरस बढ़ जाएगा टेस्ट बता तो मेरा आपको फूर्स फुली ये रिक्वेस्ट है जोर देकर मैं आपसे कह रहा करोड़ा पुमाहर पीज करोड़ ने मिए इस देह अगर अगर हर परिवार 2-4-4 अंदिया खरीद ले एक एक तवक खरीद ले एक घड़ा खरीद ले तो एक करोड़ पचास लाग की जिन्दगी हमेशा के लिए खुशाल मुचाए और वो एक करोड़ पुचास लाग जब अपनी जिन्दगी आपकी मदद से चलाएगे तो आपको ही भगवाम मानेगे है बंता आप जो है मैं जलंदर में देखा बहुत अच्छा तबा काली मिट्टी का तबाह है लाल मिट्टी का तबाह है पीली मिट्टी का तीन तरह के तबे हैं जलंदर में जहां आकाशवाणी है ना आकाशवाणी के बिल्कुल बगन में बैठता हुमार उसके पास एक तब है उसने का यहों की रोटी के लिए अच्छा इतना माईक्रो कैलकुलेशन है उसका कि ये मक्की की रोटी के लिए ये बाजरी रोटी के लिए अच्छा ये गयों की रोटी के लिए अच्छा ये जरूर है कि उतके पास डिग्री नहीं है लेकिन नौलेज तो है तो वो knowledge जो उनके पास है परंपरा से आया हुआ उस knowledge का समाज के लिए सदुपयोग हो मेरी इच्छा है और करोड़ों लोगों को रोजगार मिले और आपका kitchen का थोड़ा रंग रूप बदले मैं आपको एक छोटी सी बात और share करना चाता हूँ थोड़े दिन पहले में मद्रास गया था मद्रास में एक बहुत बड़ा ग्रूप है TBS आप तर नाखना TBS जो मुट साइक की लाइए बहुत बड़ा ग्रूप है जैसे हीरो हंडा हमारे उत्तर भारत का वैसे दक्षन भारत का TBS ग्रूप है शायद उनका टर्नोबर 2-5 लाग करोड का है तो उनके घर के किसी सदस्य में मेरी कोई CD सुनी CD सुनके वो लेक्चर में आये लेक्चर के बाद उन्होंने मुझे इंवाइट किया कि आप हमारे घर डिनर को आएंगी मैं लंगा अगर फूर्सत हुई तो उर्क आईए हमको बहुत मुश्य होगी तो में उनके घर गया Chapter इतना हैरान हो गया कि उनके रसौई मेस तारे वर्तन मिट्टी कि है है कि गणा मृत्टी का करो है तबा मिट्टी का है हांडी मिट्टी की है वो आटा गूंदें के लिए जो थाली होती है न वो भी मिट्टी की पराद उसको ज़िए सब किछ मिट्टी की अब मैंने उनकी घर की मालकिन से बुखता है कि डाईला करोर का एंपाइर आप समालती है पती पत्ती दोनों मिलके काम करते हैं इतना वड़ा एंपाइर समालती है मिट्टी की हाटी में डाल पकाने का समय कम दिलता है आपको तो उनका जो उत्तर था वो देखके मैं दंग रेका उन्होंने कहा कि मिस्ट लदीखे दुनिया में हेल्थ से ज़्यादा महतुपूर कुछ नहीं होता अगर हमारी हेल्थ हम मेंटेन नहीं कर सकते तो ये डाईला करोड कुछ काम करें अगर हम बीमार पड़ते हैं डॉक्टरों के पास जाते हैं इधर हजारों करोड कमाते हैं उज़र कमाते हैं तो ये किसी काम करें और अगर मिट्टी के बर्दनों का इस्तेवाद करके हमारी हेल्थ सुरक्षित है और हमको सालों साल डॉक्टर के पास जाना नहीं पड़ता, दवा खानी नहीं पड़ती, तो इससे अच्छा क्या सोदा है तो मैंने का समय आना लगता है, तो अनुनने का मैं मैनेज करतीू उस समय इधर दाल चढ़ा दिया, अधर ये चढ़ा दिया तो तो मैनेज करतीू है तो management का इसारा किस्ता है तो मुझे समझ में आया कि ये बहाने भाइजी हम छोड़ें कि इसमें समय आता लगता है कि इसमें ऐसा होता है ये धुले में तकलीफ है या इसमें कोई तकलीफ दुनिया में बड़ी नहीं है आपके health से जाना तो आपकी हेल्थ को ध्यान में रखके अगर आप मिट्टी के परतन लाएंगे तो बहुत ही अच्छे इस्टोरिक के लिए भी पकाने के लिए दूद आप जरूर पकाईए मिट्टी की हांडी में फिर पिके देजिए दही जमाईए मिट्टी की हांडी में फिर खाके देजि कदियों में दही चुना क millennials दूथ मिट्टी की हाड़ी में उबालते हैं तब कि रसमुलाइक वह नहीद हैं बनाते हैं तो सौफटने साथी तो पूरे बंगाल में उड़ी साथ में और अब तो मैं एक और बात आप से शेयर करने जा रहा हूं कि भारत के सारे बड़े मंदिर देवाले भगवान के इस्थान मिट्टी के बरतनों में ही प्रसाद बनाते हैं और भगवान को अरफां करते कउर आप पुरी जाएं जगननाथ पुरी जगननाप पुरी में भगवान करश्न का मंदिर है वहाँ जो प्रसादम बनता है भोग लगता है वो मिट्टी की हाड़ी में लगता है पहली बार जह में गया तो वहाँ के पुझा कि आपको में ने पूचा कि आपका मंदिर बहुत गरीब है कि जो मिट्टी की हाड़ी में खाना बना तहुत हम जीफारे मंदिर के पास 5600 किलोग्राम सोना है मंदिर के टीफ आप चाह केतें गरीब है? मैंने का हाँ यह तो नहीं कह सकता गरीब है. उन्होंने का हम तो मिट्टी के हांडी में इसलिए भगवान को के साथ अलपर करता है कि मिट्टी पवित्र होती है. उससे जादा पवित्र दुनिया में कोई चीज है. तब मुझे स्ट्राइक किया कि म उससे जादा इंटेलीजेंट तो यह मंदिर का पुजारी है. जो यह मानकर काम कर रहा है कि मिट्टी पवित्र होती है. मुझे यह बात समझने में लेबरेटरी लगती है, रिसर्च लगता उसको यह बात समझने में एक ही मिनिट लगती है, मिट्टी पवित्र होती है. तो वो तभी संबब है, जब मिट्टी की हांडिया है, मिट्टी की कड़ाई है, मिट्टी के बरतन है आपके घर में, कोशिश करिए घड़ा तो आई जाए मिट्टी का पानी के लिए, दूसरी कोशिश करिए पीने के लिए गिलास जो चाहिए वो मिट्टी के आजाए आपके घर और आपकी जिवन और आपकी जित्वगी दोनों बदलेगी और मैं आपको एक छोटी सी अपनी observation कहना चाहता हूँ जिनको भी diabetes है, जिनको भी arthritis है, जिनको भी blood pressure high है जिनको भी blood pressure low है, जिनको भी cholesterol जादा है, जिनको भी triglycerides की problem है ये सब लोग कल से ही मिट्टी की अर्दाल खाना शुरू करें, हांडी की, चावल खाना शुरू करें, खेच्वी और तीन महीने के बाद आप आप अब्जर्व कर देगे, बिना medicine कहाई आपका triglyceride कम हो रहा बिना medicine कहाई आपका diabetes, बने sugar control हो रहा, बिना medicine कहाई आपका BP control हो रहा, बिना medicine के बहुत सारी चीज़ें हो रहे क्योंकि body को जो खुराट चाहिए, वो आपको भरपूर मिल रहा अब इसके बाद, मैं चाहता हूँ कि आपके मतने जिस प्रश्न है, तो आप जरूर करें लोहे के बरतन के बादे में ये कहा जाता है, कि लोहा जो wrought iron है, एक तो stainless steel है, ये अच्छा भी होता, wrought iron बहुत अच्छा जो pure iron form में मिलता ना थोड़ा काला काला हो, वो लोहे के बरतन, तो उस लोहे के बरतन में आप सबजियां बना सकते हैं, डाल भी चाहें तो पका सकते हैं, लोहे की कड़ाई आप बादार में मिलती है आसानी से, वो कई गुने अच्छी है प्रेशर को कर से, काली हो जाती है, तो उसका खरीका बताता हूं साथ करने का, लोहे की कड़ाई को साथ करने के पहले उसमें नीबू ने चोड़ दीजे, या नीबू के छिलके से उसको अच्छे से गुआ दीजे, और आपके घर में जो भी साथ करने के लिए है, उसको रभ करके कर दीजे, तो तो थोड़ी ब्लेकिशनेस आएगी उससे घबराईए बद क्योंकि आईरेंग की गोलिया खाते हैं आप हजारा रुपए खर्च करते हैं उससे अच्छा आईरेंगी कड़ाई है आपके बद इतना जरूर दिहान रखें कि ये जो आईरेंग है कड़ाई में रौट आईरिंग यह स्टिल नेस इसिटिल से अच्छा है और कई गुना यह अलियो मीधियों से भी जाज़ अच्छा है ये स्टिल अच्छा है लेकिन 100-100 फिफ्टी फिट स्टीन से अच्छा आइरन हैं से अच्छा हमेशा कासा है निसरक्ति पैत हैं यह से अच्छा पीटल है और उसमें जादा गी भी नहीं चिपकें, क्योंकि वो कलरी करते ही थोड़ा stickness उस की कम हो जाती है. तो गी ज़्यादा नहीं चिपकता, तिल ज़्यादा नहीं चिपकता, लेकिन कलरी ना करें तो अच्छा ही है, कलरी कर भी लेगे, तो इतना खराब नहीं है, कि इतना खराब नहीं है आज नहीं बीबारियों पर बात शुरू करूं उसके पहले आज के सूर्पियों के आप प्रश्ण कर लीज़ें मिट्टी से नहाते भी थे मिट्टी से बाल भी दोते मिलतानी मिट्टी से नहाता, मिलतानी मिट्टी से बाल दोना, बाल किसी के तूपते नहीं था, सभी काले रहते थे मजबूत रहते जब से शैंपू आया तब स्टि में सस्ती है आंगला, आंगला क्या? आउनले वो दूट से थोड़ा आगे पीछे खाईए ना आउना खच्टा है जी चबन प्राश खा सकते हैं क्योंकि उसमें आउनले को ऐसे जित्ती हैं उसको न्यूटरलाइज करने के लिए दूसरे केमिकल भी हैं तो चबन प्राश तो खा सकते हैं लेकिन आउनला खा देख भी है अई ही यह ना देश घी मिश्वी कोई दिका के यह आवर भी और दूट के आजए पीछे एक δूसरे को रखतिजिERS हमें दहीं के साथ दहीं मिर्ची डाली है काली काली मिर्ची जिसको हम क्या लाल वाली अच्छी ने लाल वाली मिर्च किसी चीज में अच्छी ने लाल वाली मिर्च के अच्छी है हरी मिर्च हरी मिर्च से अच्छी है काली मिर्च आम लेके कई तरीके हैं खाने के सबसे पहला तरीका कच्छा खाने जे लेकिन आमले की एक दूसरी बात है आप करके देखिये कल थोड़ा आमला काटिए दाट से तुरंट इतनी लार निकलती है इतनी लार निकलती है क्या भहरान हो जाएं और वो लार जादा इसलिए निकलती है कि आंगले की एसिविटी को कंट्रोल करें क्योंकि लार चाले तो आंगले को चवा चवा के कच्छा खा सकते हैं सबसे अच्छा तरीका दूसरा अच्छा तरीका आंगले की चटनी बना के खाना तीसरा अच्छा तरीका आउले का मुरबबा बना के खाना चौता अच्छा तरीका आउले की केंडी बना के खाना पांच्वा अच्छा तरीका है आउले का कुछ भी बना के खाना चाहे जवन प्राज चाहे वो इसको अमरत प्राज यो कहना लेकिन खाये जरूर आमगा, अचार खाये, बहुत अच्छा है, आज के सूत्रों पे प्रशन, प्राटे में अगर सेधा नमक है, या काला नमक है, तो जरूर दही के साथ खा लेजे, अगर उसमें ये समुद्री के पानी वाला नमक है, तो बन खाये, जी, प्लाट प्रेसर बढ़ेगा जी, जी, सेधा नमक से प्लाट प्रेसर आपका नॉर्मल, अगर लो है तो बढ़ेगा, हाई है तो घंटेगा, ये दोनों काम आटोमेटिक करता है, मैं आपको पूरे एक साल का शेडियूर बताता हूँ, जब गर्मियों का सीजन शुरू होता है, गोली के बाद से, और बारिश के पहले दिन तक, मिट्टी के बरतन में रखे हुए पानी को ही पीना अच्छा है, नात्री को दिन को हमेशा, जब बारिश शुरू हो जाती है, उस दिन से लेकर, और बारिश के अंतिम दिन तक, तावे के बरतन में रखा हुए पानी पीना हमेशा अच्छा हो जब बारिश खतम होती है और सर्दिया शुरू होती है उस दिन से लेकर और फिर होली के दिन तक सोने के बरतन में रखा हुआ पानी अच्छा होता है बारिश के पहले दिन से और होली के पहले दिन तक का जो समय है गर्मियों का ये मिट्टी का है फिर बारिश शुरू होके और बारिश का खतम होने तक ये तावे का है और बारिश का खतम होके सर्वियां शुरू हो और फिर गर्मियां शुरू हो तो ये सोने का अब प्रशनुता है कि वैस सोने के बरतन कहा से आएंगे इतनी महगाई के जमाने में तो आप ऐसा करिए बरतन कोई भी रख लिजे मिट्टी का ही रख लिजे सोने की उसमें एक पाइदा तो हो गाई नुक्सान तो नहीं होगा पाइला तो थोड़ा हो नहीं है सोना जो है ना सोना बहुत गर्म और चानी बहुत ठड़ी तो गर्मिया है तो सोने का पानी जहर है लेकिन वही पानी अवरुत है जब ठंड का समय है तो ठंड के समय में सोने के अंगूठी का पढ़ा हुआ पानी विकल कर शोटा सा वह कुछ भी और इस पानी को बेस्ट मेरे सिने सोने के रिज़ातें में रख्था हुआ पानी जिनको नगुकी बेस्ट medicine है सोने के बरतन में रखा हुआ पानी जिनको हमेशा बुरे-बुरे विचार आते रहते हैं हमेशा negative अभी मैं मर जाओंगा अभी वो मर जाएगा ऐसा हो जाएगा कुछ भी positive नहीं है जिनके life में उनकी best medicine है सोने के बरतन में रखा हुआ पानी जिनको कभी भी अच्छी दील नहीं आती रात को हमेशा शिकायत करते हैं मैं सो या नहीं मैं सो या नहीं उनकी बेस्ट मेडिसन है सोने के बरतन में रखा हुआ पानी जिनका माइंड कभी डवलप नहीं हो पाया बहुत पर ऐसा होता ना शरीर बढ़ गया लेकिन माइंड बच्चे का ही है ऐसे बहुत सारे केसिद आपके जीवन में आ सकते हैं उनकी बेस्ट मेडिसन है सोने के बरतन में रखा हुआ पानी और आखरी बात के दो कफ की हर बीमारी की बेस्ट मेडिसन है सोने के बर्दन में रखा हुआ पानी कफ, सरदी, खासी, जुकाम, माइग्रेन, लेफ्ट में, राइब में, ये सब कफ की बीमारियां हैं, इनकी सब की बेस्ट मेडिसीन हैं, सोने की बर्दन में रखा हुआ पानी, इसलिए आप पूरी बात सुलिएजे, कफ का रेंज मैंने बताने कफ का एरिया क्या है छाती से लेके सिर तक इसलिए छाती से शुरू करके सिर तक के सारे गहने सोने के ही पहने जाते हैं क्योंकि वो कफ को कंट्रोल करते हैं ये जो है ना सोने का होगा ये सोने का होगा ये सोने का होगा है सब सोने का है और इसके नीचे जो भी कुछ है वो सब चाने ना है तो सोना जो है छाथी के उपर के सारे अंगों में पहना जाता है क्योंकि कफ को कंट्रूर करता तो मैं कहने जा रहा हूं वो ये कि हमारे जो गहने हैं वो सब हमारे हेल्ट से जुड़े हुए हैं स्वास्त से जुड़े हुए हैं जी ये अगूटी सोने की डालते हैं वो ग्रहों के चक्कर वाले है वरना हमेशा हाथ में जो अगूटियां प कोशनी का चेकर है पंडिटी बताते हैं तो हम प्रेंट के तो मैं जो कहना चाहता था वो शायद आप समझ पाई है कि चार महीने जब सर्वियां है तो सोने के बरतर का पानी पीना है चार महीने जब गर्मियां है तो मिट्टी के गड़े का पीना है चार महीने जब बारिश है तो तावे के बर्दर का पानी दीजाए है जी पानी को हमेशा पीने का तरीका है कि सबसे पहले गरम कर लिजे सबसे पहले सबेरे सबे खूब उबाल दीजे फिर उसको रूप टेंपरेचर तक ठंडा हो जाने दीजे फिर बर्तन में डाल दीजे चाहे वो मिट्टी के गड़े में डाल दीजे चाहे तावे के बर्तन में डाल दीजे चाहे सोने वाले उसमें डाल दीजे फिर उसी को दिन भर पीते दे हर समय गरम करके पीने की जरूरत नहीं है एक बार बॉइल करके रूम टेम्परेचर तक ठंटा कर दीजे फिर उसको किसी भी बरतन में डालके सबेरे के साम तक यूज करते है अभी आरो का सवाल आया तो मैं इसको जरा बता देता हूँ वैसे मैं कल बताने वाला था ये आरो का पानी अच्छा के नहीं मैं आपको पानी के बारे में जानका नहीं देतू मोटी सी दो-तीन मिनट में वो ये आयू वेट जो कहता है सबसे अच्छा पानी है बारिश का पीने के लिए जिसको अमृत कहा गया तो आप कुछ अगर ऐसी व्यवस्था कर सके है बारिश का पानी इकठा करें और उसको साल पर पी है तो आप से ज्यादा सुखी कोई नहीं दोनिया आप बोलेंगे कैसे कर सकते हैं बहुत आसान है आपकी जो छट है ना उस छट को तो आपने सब में सीमेंटिट कराया ही हुआ है छट में से जो पानी गिर रहा है किसी पाइप में होते हुए इस पाइप को आप आपके बोर में लगा दीजे अगर बोर है तो बोर में ही है तो वो पाइप को किसी टेंग बना के उसमें डाल दीजे अंडर्राउंड टेंग बना दीजे आपके घर और उसमें पूरा पानी डाल दीजे बारिश के पानी में कोई expiry date नहीं है इसको ध्यान रखें बारिश के पानी की कोई expiry date नहीं है अगर underground time में आपने collect कर लिया तो साल भर दो साल तीन साल आप पी सकते हैं कोई तकलिफ नहीं आएगी तो बारिश का पानी आपके लिए सबसे अच्छा जैसे भी हो आप इकटा करिये दूसरा पानी जो सबसे अच्छा माना जाता है वो नदियों से आने वाला जो नदियां ग्लेशियर्स के साथ जुड़ी हुई जैसे गंडा लदी है ये सीधे glacier से आती है glacier की बरफ है वो पिड़नती है बेरिट होती है फिर उसका पानी नदी में आता है तो दूसरा सबसे अच्छा पानी है उन नदियों का जो glacier से आती है पहाडों से आती है तीसरा सबसे अच्छा पानी होता है तालावों का जो बारिश के पानी के रूम में ही इकठा होता है और चौथा सबसे अच्छा पानी होता है वो बोर का जो बारिश के पानी को रीचार्ज करके ही बोरिंग में आता है और पांचमा सबसे अच्छा पानी होता है मिनिसिपल कॉर्पॉरेशन का जवाब पीदे अब आप सोच लीजें कि मिनिसिबल कॉर्पूरेशन का पानी लास्ट में है तो माने सबसे खराब है सबसे अच्छा बारिश का तो अब आपको तो कॉर्पूरेशन का पानी है या आपकी मजबूरी है मैं चाहता हूँ आप मजबूरी को थोड़ा बदलिए दो चार हजार रुपई खर्च करिए या जादा से जादा दस हजार रुपई खर्च करिए आपकी छट में स्लोप बना दीजें और पाइप में पूरा पानी उतारिए फिर उस पाइप को आपका एक टैंक बना के अंड सेवा ग्राम गाओं में रहता हूं तो हमने चोटा सा अपने घर में ऑल्टरेशन किया छट को थोड़ा स्लोप दे दिया और उसके बाद सारा पानी एक पाइप में दे लिए नीचे एक अंडर ग्राउंट टेक बना दिया उसमें पूरा पानी कठ्था होता है साल मरूं उस सरफिकरी दे ये कुछ Package अब चाहरे तो पज्जाब में भी हो सकता है हमारे यहां तो बारिश पंजब में पंजब साल में 25 इंच बारिश है है और पंजब में उसको निकालेज़े जाती है तो उसको साफ कर लीज़े या उसमें कोई आपको confusion है तो मिट्टी के ऊपर चूना भेग दीज़े बस वो पानी को अपनी आप साफ करके नीचे दीज़ेगा चूने से अच्छा पानी को साफ करने वाला दुनिया में कोई चूने के पत्थर डाल दीज़े दो चार जितना भी पानी कॉंटेक्ट में आएगा सब फिल्टर होके आएगा तो मिट्टी का उसमें दुश्वरवाव कतम हो जाए तो च्छत का पानी कोशिश करिए एक अठा बिरने का नहीं कर सकते हैं तो नहीं कर सकते हैं तो आपके पास कॉर्परेशन का पानी है इसको बिना उबाले मत पीजिए अब आप कहेंगे इस पानी को हम एरो में डाले और फिल्टर करें या उबाले और पियें दोनों में क्या बहतर है उबालना बहतर है क्योंकि जब एरो में आप पानी को फिल्टर करते हैं तो उसमें पानी को फिल् आप इसको मजाख मत कहिएगा, मैं आपको सीरियसली कहता हूँ, मैंने एरो के जितने भी ब्रेंट है मार्केट में, एरो तो एक ब्रेंट है, बहुत सारी वाटर प्यूरिफायर मशीन है, सब का पानी निकाल निकाल के लेबरेटरी बेजा टेस्टिंग के लिए, सबी आपकी मशीन बहुत अच्छी है, पानी को प्यूरिफाई करती है, तो उसने का हम कब मुलते हैं, वो कहते हैं हम पानी को प्यूरिफाई करने की मशीन बनाते हैं, पानी को क्वांटिफाई करना, इसके लिए मशीन नहीं बनाते हैं, बहुत पानी की क्वालिटी को इंप्र क्वालिटी इंप्रूव कर दिया तो आपको थोड़े से ब्रह्म जाले में फसा के वो अपना विज़ा करते हैं पानी क्वालिटी मेंटें रहती है जब पानी बॉइल करके आप पीते आपके शरीर में बगवान ने पेस्टी साइड रिमूब करने के लिए दो किट्नी दे रखी दो मशीने हैं उनका कम इस्तेवाल करी गया तो आप ये तो भूल जाएए बगवान ने हमको दो किट्नी दिये एक छोड़के दो दिये मूह तो एक ही दिया खाने को किट्नी दो द करें या फ्रश आउट करें तो आप उसकी चिंता मत करिये किट्नी अगर फंक्शनल है तो आप ते इवन में कोई तकलीफ नहीं है तो जरूर यह सोचने की बारी बारिश के पानी को बारी करने की जरूरत नहीं वो तो भगवान का पानी उससे जादा शुटित तो होता ने नहीं कभी मत रखिए बारिश के पानी को मिट्टी के टैंक में रखना सबसे अच्छा है कांच की बोटल के चले कांच जो हैना मिट्टी का ही तूसरा स्वर्ण और को थोड़ा प्यूरीफाइए करते हैं तो कांच बन जाता है निसविका वाने मिट्टी श्मुष्वाह रूपानीे गुन्गुना गरम नहीं गुन्गुना है रातों तावे और सोनेका कॉम्बिडेशन नहीं ओढ़ージ आम सोने का सिख्का अलग रखे रावे का लग रखे है सोने का सिख्का अभी डालिए इन दिनों में जब सर्दिया में और तावे का तब डालिए जब बारिश आजाए नहीं नहीं रात को बॉइल किया हुआ पानी आप रख लिजे सुबह उठके इसको पी लिजे कोई जरूरत नहीं दुबारा जरब करने रूम टेमरेचर का पानी पी सकते हैं यह सिर्फ एक ही व्यक्ति के लिए है सुबह का पानी गरम गरम पीना जिनको दमा जिनको अस्थमा जिनको ब्रॉंकियल अस्थमा जिनको चीवर क्लोसिस है उनको हर समय पानी गरम ही पीना चाहिए लें 30 कुछ नहीं 9 हो आपको कोई नुक्सान नहीं है आप पीज़े कोई नुक्सान नहीं मैं तो कह रहा हूं जरूरत क्या है जरूरत है अस्थमां प्रॉंक्यल अस्थमा क्यूम नोशिस टेशं CBD को हर समय पानी भीने उन की जरूरत डाल दीजे तूर्ण बिट्टी के गड़े में सोनीकिन द्हें की नहीं ढल दीजे कि स्टील के बंदन में अंगूठी डालें कि SHGD ऐसके प्रविद के प्रतं में सोना नहीं दाला चांटा ऑना के बरतं में नहीं इंफ परियाद ईक्ति Commons मिट्टी अबसां स्टील का मट्रकर दोहका परतन और कशनो वह उस है है अ हरा एक बार गरम करके रूम टेपरेचर पर ठेटा करके मिन ताव्य के बरतन में भरी जो पारी है अभी इसको फ्टोड़ा मैं कंट्लूड करता हूं एक ही मिननत में मैं कंट्लूड करता हूं कल फिर हम देखें कल में आपको एक क्षोटी लेकिन मुझे थीज को दुपहर का टिकेत मिला है ट्रेन का रात का ट्रेन का टिकेती नहीं मिला है एसलिए मुझे थीज को दुपहर के जाने हो घृथ reciprocal नहीं वह न्याईप्ञ पचुन हजा तो है उन्हीं की आज हेज़र दिखी नहीं आ लेट पाइब देट रहा है जो डूड बोडु शब्सक्राइब बाकी इन्थ मुझे बहुत ही तर्माधियां श्री हौपी तादिवाद यह जड़िए चेट ताहीं तके मिनिच्टर पांसरर सब्दा इंदर ईंदर सेंगी खरोड श्री हर्वंदर सेंगी प्रेशें प्रेद आपने नाज देग चाओदाव सो मोड़ेदी स्पोर्ट अनकंडिशनल सौमी राम देज नो दिती है कि जित्ते भी सौमी राम देज भी जाना भी वार रहा है कि तो हर्वेंजर सेंगी एक वर एक वर लोगे जाले को अपने है जड़े कि नेशनल इंसिट्यूट अप फेशन दिजाइन कोने जड़े कि सारी कॉडिनेशन दिरिक नों कौन सुदिया ने कौन कदों आरे कदों नहीं आरे तो नाज एक तो चाली सब्सक्राइब करते पर दोना जो दो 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 लेक्शेर हों साथे फी हो गया है पुरिस डिपार्ट परक्टर के तो उनना जो तो अठे ब आपको जबरजस्ती ऑपरेट करता है मैं आपको दो बाते कहना चाहता हूं कि कभी भी कोई डॉक्टर आपको कहता है कि हर्ड की आर्टीज में वेंस में ब्लॉकेज हैं 70% तक है तब तो आप बिल्कुल हशी खुशी रहे कोई चिंता की बात में 75 है 80 है 85 है तो आप चिंता आपको औरोट्र सबस्क्राइब को चाहता है अगरेशन होता है neutral है जिसमें आपको ऑंचियो प्लस्क्राइब कि दाना और धैडर तो दोक्रिक немे और तो नहीं है और आपकी अरट्रे में डालने्ग का कट करेंगा यहाँ से आरट्री को उठाएगा और स्प्रिंग उसमें इंसर्ट कर लेगा वो स्प्रिंग इतनी बड़ी होती है वो जो बॉल पेन में आपने देखा है कि स्प्रिंग वो ती एक्जेक्टी वही स्प्रिंग बस उसमें मेडिकेशन किया भॉल धाए दवा उसमें लपेटी होई ती वह इस परिंग दस रुपई की बनती है लेकिन आपके हर्ट में डलने के बाद उसकी कीमत दूर लाग रुपई हो जाएका हूँ दस रुपई की बना जिए अपको हैरानी होगी ये जानकर, इतनी लूट मच्छी है, हाँ, इतनी ही लूट मच्छी है इस देशुए, दस रुपई की चीज़ को आपके हर्ट में डालके वो कहेगा, अब तो दू लाग कबिल हो गया, ठाई लाग कबिल हो गया, आपको पता नहीं है आप प्रॉस चेक नहीं करते हैं और हम ये मान के बैठे हैं कि ये तो भगवान है ये डॉक्टर है लेकिन आपको मालूम नहीं है कि भगवान जब होता था डॉक्टर तब होता था अब नहीं अब तो वो शेतान से भी ज़्यादा फ़कर आखाता बगवान पर भी आपकी जान ही लेगा यह तो इतना शेतान है कि जान भी लेगा पैसे भी निकाल देगा इसलिए मैं आपको थूड़ा अवेर करना चाहता हूं कि हर्ट की प्रॉब्लम लेके कभी भी किसी डॉक्टर के पास आप जाए और कोई डॉक्टर आपको ये कह दे कि आपका कॉलिस्टोन बढ़ गया इसके कारण ब्लॉके जा गया है तो आप बिल्कुल मत घबराईए जब तक आप अपनी रिपोर्ट नहीं देख लेते कि इसमे कुछ उपाय हैं जो मैं आपको बताना चाहिए और इसमें और टी तो इसमें होगा कि आर्ट्री का थोड़ा एक्सपेंशन हो गया तो खुन जाना जाने लगेगा एक दो दिन आपको बहुत रिलीफ लगेगा लेकिन आगे और पीछे जहां इस्प्रिंग है ना उसके आगे और उसके पीछे वहाँ फिर जमा हो जाएगा क्या कच्रा, कीचर कॉलेस्ट्रोल फिर जमा हो गया तो फिर तकलीफ आए गया फिर दुबारा आप डॉक्टर के पास जाएगे फिर कहेदा आपको एक और इंजियोप्लास्टी तरह ना पढ़ेगा तो जहां पे उसने स्प्रिंग डाला था उसके आगे पीछे और एक डाल देगा फिर आपका उदू ढही लाग का कर्चा फिर उसमें क्या हो गया जहां इस्प्रिंग पढ़ गई वहां से तो ब्लड निकल गया फिर उसके आगे और पीछे फिर वही समस्य मतलब सीधा सा ये है कि ब्लॉकेज होने की टेंडेंसी जब तक आपके ब्लड में वहेगी तब तक ये होता ही रहेगा आप चाहे कितनी एंजियो प्लास्टी करानी जाएगा और एक आर्ट्री में दो या तीन से ज़्यादे एंजियो प्लास्टी होनी पाती क्योंकि वो बहुत वीक हो जाती है तब डॉक्टर आखीर में कहता आप बाइपास सर्जरी करानी जो जो आर्ट्री है उसके पैरेलल इंदूसरी आर्ट्री लगाएगा और इसको बंग कर देगा लेकिन अगर ब्लॉकेज की टेंडेंसी उसमें भी बनी हुई है तो थोड़ी दिन में उसमें भी ब्लॉके जाएगा कीचड भरने की अगर नाली में टेंडेंसी है तो नाली कितनी भी नहीं बनाते रों कीचड भरने ही वाला है आप कुछ ऐसी वेवस्था करो कि पानी के साथ नाली में कीचड ही ना जाए ब्लंड में कॉलेस्टरॉल बढ़े ही नहीं ट्राइग इसराइट बढ़े ही नहीं और कॉलेस्टरॉल बढ़े तो वो बढ़े जो अच्छा वाला है जिसको हमें HDL कहते हैं खराब वाला क्यों बढ़े है? LDL और BLDL तो मूल बात जो हमें समझने की है हो ये कि हर्ट की प्राब्लम में कभी भी आपको डाइगनोसिस कर दिया किसी डॉक्टर में कि आपको हर्ट टेक आने वाला है हर्ट फेल होने वाला है कार्डियक अरेस्ट होने वाला है क्योंकि आपके आर्टीज में यहां ब्लॉकेज है यहां blockage है तो इसमें चिंता नहीं करना है चिंता करना है चिंता करेंगे आप घबराएंगे घबराहट में वो सारे पैसे आपकी निकाल लेगा क्योंकि यही आपका weak point है आप चिंता यह करिए कि मेरे blood में जो खराब कॉलेस्टरॉल है वो बढ़ क्यों रहा है यह कम हो जाना चाहिए अब blood में खराब कॉलेस्टरॉल बढ़ने से ही blockage है तो खराब कॉलेस्टरॉल बढ़ने के कारण जान लीजे किन कारणों से खराब कॉलिस्टरॉल पढ़ता है और किन कारणों से अच्छा कॉलिस्टरॉल पढ़ता है जिन्दगी में जितने भी लोग डालडा खाते हैं डालडा डालडा आप समझते हैं वेजिटेबल वाई ये डालडा सबसे खराब बस्तू है जो खराब कॉलिस्ट्रोल को बढ़ती है खराब कॉलिस्ट्रोल मैं ने फिर बोला N-D-L और B-L-D-L N-D-L और B-L-D-L आपके खून में सबसे ज़्यादा तब बढ़ता है जब आप डालडा खाते हैं और रिफाइन डॉयल खाते हैं और डबल रिफाइन डॉयल खाते हैं तो रिफाइन डॉयल डबल रिफाइन डॉयल ट्रिफिल रिफाइन डॉयल डालडा ये चार नाम हमेशा याद रखिए जो सबसे खतरनाख हैं आपकी जिंदगी के लिए इन से जुड़े हुए अगर प्रोड़क्ट आपके घर में हैं, डालडा या डालडा का कोई भी प्रोड़क्ट, X,Y,J, ब्रेंड नेम से आ सकता है, रिफाइन डॉयल, रिफाइन डॉयल का कोई भी प्रोड़क्ट, X,Y,J, नेम से आ सकता है, वो रूची हो सकता है, वो सोया हो सकता वो गवन हो सकता वो पता नहीं क्या-क्या नाम से हो सकता है ये सब वो प्रोड़क्ट है जो आपके शरीर में खराब कॉलेस्टरॉल का निर्मा करते हैं उसके कारण आपको ब्लॉक लेज़े तो क्या करना चाहिए इमीडेट आपको फैसला करना चाहिए कि हमारे घर में डालडा नहीं आएगा हमारी घर में कॉलेस्टरॉल खराब पढ़ने वाला कोई भी प्रोड़क्ट नहीं आएगा तो आपने भोजन से टालडा मिकाल दीजे और रिफाइंट ऑईल भी निकाल दीजे डबल रिफाइंट भी ऑईल दिकालते ही आपका कॉलेस्टरॉल घट्टा पुरोज़े किया गया हो तीन महीने में वो डॉक्टर भी कह देगा रहे आपका तो बहुत कम होगे LDL और BLE तो कारण आपको पता होना चाहिए कारण सबसे बड़ा जो है बैट कॉलेस्टरॉल खराब कॉलेस्टरॉल जो हर्ट एटेक लाता है कार्डिय करेस्ट लाता है उसको लाने वाला जो प्रॉड़क्ट है जो बस्तू है आपके रसोई में वो डालडा है रिफाइंट ओइल है डबल रिफाइंट ओइल है अब आप उल्टा कहीए कि डॉक्टर तो सब बोलते हैं रिफाइंट ओईल खाओ हर्ट की प्राब्लम से बचना है तो डबल रिफाइंड खाऊ और अच्छा है डॉक्टर इसलिए बोलते हैं कि उनका आपस में एक दूसरे के साथ जबरजस्त कनेक्शन है रिफाइंड और डबल रिफाइंड ऑई दोक्टरों के साथ कनेक्शन है डॉक्टर उटका जितना भी प्रस्क्रिप्शन करेंगे कंपनियों का धंदा चलेगा कंपनियों का धंदा चलेगा तो डॉक्ट रोका भी धंदा चलेगा जितना जाना सब्सकॉत न psychologists क harvest इसलिए आप विग्यापन देखकर टेली बीजन पर कभी भी जिन्दगी के बारे में फैसला मत करें टीवी पर ऐसे ऐसे विग्यापन आते हैं कोई पत्नी अपने पती के बारे में बात करती हुई कहती है कि उनको तो ये तकलीफ है तो मैं उसी दिन से सोया बनस्पती ओएल ले आई तो ये ओएल ले आई तो वो ओएल ले आई बस यही खतर ना क्योंकि एक भी विग्यापन सच नहीं होता और सच विग्यापन करने की उनकी कोई जवाबदारी नहीं है क्योंकि सरकार ने उनको जूट बोलने का लाइसेंस दिया एक भी विग्यापन सच नहीं होता और सच बात विग्यापन में बता ही नहीं जाने तो आप टीवी बिग्यापन लेकर कभी भी ये डिसाइड मत करिए कि हमारे घर में क्या लाना है क्या ने लाना है वो आईल के बारे में है तब तो बहुत कौशस नहीं तो आप जैसे ही डालडा हटाएंगे जैसे ही ट्राइल ये रिफाइंड और डबल रिफाइंड ऑईल हटाएंगे तीन महीने आप देशी घी में खाना बना के खा लीजिए देशी की आप देखेंगे आपका कॉलेस्ट्रोल कम होना शुरू हुआ अब ये महत्तु की बात है जो आपने का वो भी नकली है तो असली बना लीजिए घर में दूद आपके पास आता है दही बना लीजिए उसमें से मक्षण निकाल लीजिए मक्षण को गरम करते घी बना लीजिए वो आप ते घर में है मेरा कहने का मतलब ये है कि आप घी के लिए देशी घी जितना जादा खाएंगे बैड कॉलेस्ट्रोल उतना कम बनेगा डालडा जितना खाएंगे बैड कॉलेस्ट्रोल उतना जादा बनेगा रिफाइंड और डबल रिफाइंड खाएंगे और जादा बनेगा तो पहली ब कि गाए गी का हो तो बहुत अच्छा है। खा लेगा एक ग्राम भी ने बढ़ने देता है जो घी वो भेस का है तो जिनको हर्ट की प्राबलम है उनको भेस का घी तो छोड़ी देना चाहे गाय का घी कहीं से पिर जाए अब आप बूलेंगे गाय नहीं है तो गाय लाइए घौषाला है पट्याला में वो गोशाला वाल उसे निवेदद करिए वो तेशी गाये पालेंगे आपको घी भी देंगे रूची मिलेगा ये सारी समस्याओं का समानालम कर सकते हैं बात जो मोटी समझने की है वो गाये के घी की है दूसरी जानकारी कि आपके घर पें तेल एक्दम शुद लाइए ये जो रिफाइन तेल है तो जिस कंडिशन में वो तेल निकाल के देता वही शुद है ज्यादा से ज्यादा उसको फिल्टर करा लीजिए एक फिल्टर डॉल आता है और एक रिफाइंड ओल गल्ती से भी मतला ये फिल्टर लाइए फिल्टर मनें चानके बस इसना ही है उसमें कुछ कैमीकल मिक्सिं लाइंगे सरसों का लाइं तो नारियल का लाइं तो मुंगपली का लाइं तो तिल का लाइं तो जो तेल आप खाते हैं वैसे आपके लिए सबसे अच्छा तेल सरसों का ही है तो सर्सूं का थेरी दो सबसे अच्छा लेंगिन कोई लोग ऐसे भी है जो नारियल का तिन खाते हों या मुंहपली का खाते हों उनके लिए तो आप गाणा होता है तो आपको एक जीवन क्या ऐसा सच बताना चाहता हूँ जो डॉक्टर जानता है लेकिन वो बताता है, तेल जितना गाणा होगा उतना अच्छा, दूद जितना पतला होगा उतना अच्छा, अब पतला दूद आपको चाहिए तो वो गाए पे ही मिलना, भैसका तो नहीं मिलना, और गाणा तेल चाहिए तो शुद तेल ही गाणा होत तेल को जब शुद रूप में हम प्राप्त करते हैं फिर इसको रिफाइन करने के लिए जो केमिकल्स मिक्स किये जाते हैं वो खतरनाक है हर्ट के वो सब हमारे LDL और VLDL को बढ़ने वाले हैं वो सारे मेरे कुछ मित्र हैं जो डॉक्टर हैं हर्ट इस्पेशलिस्ट हैं अलग अलग गाओं में मने अलग अलग शहरों में काम दरते हैं हम सबका एक ग्रूप है हमने ग्रूप इस्टडी किया पिछले 10 साल कि जिसके क्लिनिक में जिसके पास भी हर्ट अटेक का पेशेंट आता है करने के पहले उसका पूरा हिस्टी लेना तब ऑपरेशन तरना और हिस्टी में पहले ही सवाल हम पूचते हैं तेल कौन सा खाते हो तो 10 साल जितने भी मरीजों के बारे में हमने जानकरी कटी की 90% मरीज वो थे जिनको हर्ट टेक आया और रिपाइंट तेल खाते हैं और माने 90 परसंट खळ्राजादा है हर्कट होने का जब आप रिपाइंट तेल खारे यह तो टेल वद दीजे गी डाल्डा तो बहुत अच्छा है नहीं तो महस्का ला रहे हैं तो मात्रा थोड़ी कम करिए ज्यादा मत काईए जितना पचा सकते हैं उतना ही काईए ये महत्तु की बात है कि घी देशी घी कभी भी गाय का होगा तो एक ग्रहम भी कॉलिस्ट्रल नहीं बढ़ाएगा इसमें आप दिल्कुल बेफिक्र रहे क्योंकि दस साल मैं कर चुका हूँ ये काम और मुझसे पहले पुराने वेद्दियों ने सेक्ड़ों साल ये काम करके देती हैं हमारे पुराने जमाने का याद करिए हमारे दादा दादी नाना नानी आदा आदा कटोरी घी खाते हैं किसी को हर्टेटेक नहीं था हाँ बस यही बात तो वहनत उनकी होती ती इसका मतलब यह कि प्रॉब्लम जो है वो घी के साथ नहीं है प्रॉब्लम आपके एटिट्यूट के साथ है कि आप अगर महनत कर रहे हैं तो घी बिल्कुल पचेगा आपको चिंता मत करें आप थे कशूर मेर कर दो घी मारेगा पर लाके है कि आप चुटे चोटे काम में मेरा यह चुरानी लगे है और ज्यादा धितना कम हो गया है पहले बहुत बहुत पैदल चला Championships जाता था साइकल होती थी पैदल चलते थे तो यह सब फिजिकल वर्ट पहले था अभी बहुत कम है तो इसमें घी का क्या दोश है आप घी को गाली क्यों देते हैं अपने को गाली दीजे न हम मैंदत नहीं करते हम निकम्मे हो गई हम कामजोर हो गई इसलिए यह प्रॉब्लम इसमें घी का कोई दोश नहीं है घी का दोश तब आएगा जब आप महनत भी करें और उसके बाद भी आपका कॉलेस्टरॉल बढ़े तब लेकिन ऐसा कभी हुआ नहीं आज तब महनत करने वालों को घी बहुत अच्छे से डाइजेस्ट होता है तो इसलिए आप घी तो रिपीट कर रहा हूँ जैसे ही नमक बदल देंगे आपका कॉलेस्टरॉल का नमक कल मैंने बताया समुदरी नमक छोड़कर आप सेदा नमक पे आजाएंगे काले नमक पे आजाएंगे कॉलेस्टरॉल अपने आप गिरने लगे तो ये दूसरी बात याद रखे और तीसरी त्युक्ति इस पात यह याद रखिए कि जितनी जादा छिलके वाली दाल और छिलके वाली सब्जिए खाएंगे उतना ही कॉलेस्ट्रॉल आपका गटता चलाएं। छिलके वाली दाल और छिलके वाली सब्जी जैसे लौकी है तोरई है टिंडा है कत्व है करेला है इन सब सब्जियों में हम छिलका उतारते हैं ये मत उतारिये छिलका उतारना बंद कर देजी क्योंकि सब्जियों का सबसे जादा प्रोटीन छिलके में है और फाइबर भी छि चलके वादी सबजीयां खाईे जिन को भी हर्ड की प्राप्मलम में यह सब बात उनके लिए हो रही है सब के सब छिलके वादी सबजीयां खाए तो अच्छा था अ आलू का भी छिलका ना होता है तो आप कहेंगे फिर स्वाध नहीं लगे गा आणु को उबाले उबाले और उबालकर सबजी में डाले तो आणु में न उतारे तो भे स्वाध तर यह ढप heel प्ता लूम है यह प्ता भोबी और उब का चलिका समझते हैं वह जो डैटल होते हैं छोटे छोटे चोटे भीस कि बहुत काम कीज़ करेले का चिलका कभी मत उताड़ी यह लौकी का मत उतारी तोरे का मत उतारी कट्ठू का मत उतारी ज्यादा सब्जियां छेद्टी वाली खाना शुरू कर दीजे खाले स्वाले कोलेस्ट्रोल अपने आउप पिट्ट में लगेगा अधराफ को वह भी बत कि आरह्र की दालर कि छिल्का मानें बिना पौलिश की हुई दाल नहीं होती तु बिद сам आप खाे ऑन चाद क्या सीखिंगा। पॉलिश नहीं होती तो बिना पॉलिश किया हुआ चावल खाईए बिना पॉलिश की हुई दाल खाईए पकता नहीं है कैसे पकेगा तरीका मैं बता देता हूं हाँ ब्राउन राइस जिसको आप कहते हैं वो चिलके सहित होता इस लिए प्राउन है वो बहुत अच्छे से पकता है कैसे पकता है चावल को पकाते समय थोड़ा दो भूद घी डाल दीजिए बहुत अच्छे से पकता है बहुत अच्छे से पकता है या चावल पकाते समय थोड़ा नीमू ने चोड़ दीजिए उसमें बहुत अच्छे से पकता है एक एक दाना उसका खिला अलग रहता है तो छिलके वाला चावल, छिलके वाली दाले, छिलके वाली सबजियां ये सब खाना है अरे उस मरीच को जिसको कॉलिस्टरॉल पढ़ा है, हर्ट के अटेक आने की संभावना है या आर्ट्रीज और वेंस में कच्रा जिमाँ तीन बाते हुई, चौथी बात और एक जानकरी द जाओ, जैसे मक्की है, बहुत अच्छी है हर्ट के लिए, बाजरी है, बहुत अच्छी है हर्ट के लिए, जुआरी है, बहुत अच्छी है हर्ट के लिए, गेहूं अतना अच्छा नहीं है हर्ट के लिए, अगर गेहूं खाना ही है, तो अकेला गेहूं मत खाईए, उसमें mix करिए क्या mix करें? थोड़ा चना mix कर दीजे थोड़ा सोया पीन, थोड़ी जुवारी ऐसी चीज़े mix करिए जो मोटे अनाज में आती है फिर उसकी रोटी बनाएए मिस्सी रोटी कहते हैं या क्या रोटी कहते हैं? मिस्सी रोटी यस, वो खाई ले आप गेहू की रोटी कभी भी मत खाएं ना खाएं वो सभी पेशन जब को हर्ट की प्रावल्मम मिस्सी रोटी खाएं, मोटी रोटी खाएं और जब गेहू आप पीसने के लिए लेके जाते हैं चक्की पर और वोगों के साथ बहूट सारी चीज़ है तो उसको बोल करके मेरा आटा मोटा फीसो बारीक पत पीसो और बीना रोटे तो मेरा आटा मोटा पीसो बारीक पत पीसो और वो आटा घर में लाके कभी بھی चली से छांगना ने क्योंकि उसकी जो चोकर आप में निकाल दी वो ही आपके हर्ट को बचाने होगी जो उपर के चिल्गे हैं जो चोकर हैं वो ही आपके फूल को पकला करती है तो इसलिए इस तरह से आप अपने लाइफ को थोड़ा एड़िस्ट करिए अगर हर्ट की प्रॉब्रिम अगर आपने ये सब शुरू कर दिया और थोड़ी दो तीन चीजें और अगर कर सकें तो बहुत अच्छा है शाम को मैंने का खाने के बाद कम से कम हजार के हजार कदम पैदर चलना, आपको वाकिंग करना शाम को बहुत जरूरी है दुपेर के खाने के बाद आराम करना बहुत जरूरी है थोड़ा वजरासन में बैठना बहुत जरूरी है ये सब करते हुए अगर आपने आपको ढाल दिया जो मैं बता रहा हूं तो आपका 6-8 मेने में कॉलेस्ट्रोल अपने आप ही खत्म हो जाएगा आप हिरान हो जाएंगे कैसे हो गया आपने फूड हैबिट्स थोड़ी सी चेंज की वो हो गया जो खराब कॉलेस्ट्रोल बढ़ाने वाली चीज़े हैं वो हटाते गए और जो अच्छा कॉलेस्ट्रोल बढ़ाने वाली चीज़े हैं उनको बढ़ाते गए आप ठीक हो गए तो बिना मेडिसिन के बिना ट्रीक्मेंट के बिना ओपरेशन के आप अपने हर्ट की प्राप्लम को ऐसे ठीक करें अब आप मूनते हैं इसमें और कुछ कर सकते हैं हाँ और अगर कुछ कर सकते हैं तो कर लीजिए कुछ ऐसी चीज़ें खाईए जो कल से मैं बात कर रहा हूँ जो अलकलाईन है सारी अलकलाईन चीज़ें खून को गाढ़ा होने से बचाती हैं और पतला बनाती तो आप बोलेगे क्या खाएं, बहुत सारी चीज़े हैं हमारे आसपास, सबसे एल्किलाइन चीज़े हमारे भोजग में या आसपास की, मैंने सॉरी रसोई में और पडूस में, आवला, भरपूर आवला खाएंगे, अब भरपूर आवला खाने से मतलब नियमित रूप से आ आवले रोज खालें, जिनको भी हर्ट की प्रॉब्लम हैं, ब्राई खालें, चट्टी बनाके खालें, मुरब्बा बनाके खालें, फिर कोई बोलेगा मुझे डाइबिटीस भी हैं और हर्ट की भी प्रॉब्लम हैं, तो जो डाइबिटीक हैं, वो मुरब्बे वाले आवले को पानी में दो के उसे खा लें आंगले की केंडी आती है उसे खा लें आंगला किसी भी रूप में खाना दो बहुत खून को व्यवस्थित करता है एक चीज दूसरी और चीज क्या खा सकते हैं अगर आपकी थोड़ी भी कैपसिटी है खर्चा करने की तो आप ये ऐलोविरा एलोविरा जूस पील है बहुत अल्किलाइन है और खून को एकदम व्यवस्थित कर देता है एलोविरा जूस आसानी से उपलब्द है पट्याला में मिलता है गुर्पृत भाई से आप संपर्क कर लें उनके पास व्यवस्थाए और भी कहीं मिलता हो स्वामी रामदेव ज पिर अजिए लिए गमेरा खाना चाहते हैं तो बहुत ही पढ़िया होगा जूस से भी अच्छा होगा एलोविरा फ्रेश खाने का तरीका बता दिता हूं उसका जो पत्ता आता है नो काटके ओंपर वाला छील बेना उसको चिलका उतारना हौने के लिए फिर अंदर का जो का इन घृट करें सकते हैं उसकी चटपी ने सक्तर चबा के कहा सकते हैं यह सब Сबस्क को अचलडा करें किर कर सकते हैं वो डाइजिस्ट आपकर नहीं पाएंगे इसलिए मैं उतर वा दिया बाकी सभी छिलके आप डाइजिस्ट कर पाते हैं तो एलोविना का गूदा लेजिए ऐसे हमारे पास बहुत एकलाइन चीज है गाजर अभी चार महीने गाजर का सीजन आ गया खूब गाजर ख in the形adity diabetes बाले जरूर खाने भगवां का बनाया हुआ कोई भी मीठा पधार sih diabetes वाले खूब खा wise आदमी का बनाया हुआ कूछ नख यह सारी खतरना वीमारे आदमी के बनाय हूए कूँ मेटे पदार्थ में जिसमें वो चीन ही डाविए गाजर भगवान की बनाई है आप कुछ है उसके लिए उसके प्राइब है बॉटल के उपकर 30 ml तू 50 ml आपने 30 ml की तो जरूरत पही है वो उन्होंने प्रेस्क्रिप्शन दिया है शायद वो बहुत हाई डिग्री किसी पेश सब्सक्राइब है तो आपको तुम्हें बता रहा हूं उस हिसाब से कि म्यूनतम दवा लेके या बिना किसी दवा के आप अपनी जिन्दगी को कैसे मैनेज कर सके तो एल्किलाइन चीज़े हैं गाजर है आंगला है टमाटर है पत्ता गुबी है फिर बंद गुबी है फिर आपके पास मूली है फिर चॉलाई है फिर सरसों हैं जो आजकल साख के रूप में ये सब एल्किलाइन है सब हर्ट के लिए टॉमी थे लिए सब तो इन चीज़ों का इस्तेमाल करते हुए भोजन में देशी घीर या तो शुद्ध तेल का इस्तेमाल करते हुए नमक बदलत हुए आप चल पढ़िए जिन्दगी के रास्ते पर एक बार एगर अटेक आ तुका है पुराने किसी समय में दुबारा कभी नहीं आएगा और जो भी ब्लॉकेज है वो बिना किसी दवा के अपने आप ही निकल जाएगा क्योंकि बॉडी में ब्लॉकेज बनाने की टेंडेंस है दवा खाने की इसके लिए ज़रुदत नहीं है मैडिसीन की इसके लिए फिर्कुल जोड़ुरत नहीं है अब एक आखरी बात बता देता हूं अब जेंसी आजाए मानलो इमर्जेंसी इमर्जेंसी क्या होती है आप में जैसा मैंने कहा वैसे सब मैनेज किया ठीक है ? और कॉलेस्ट्रोल आपका इतना बढ़ा हुआ हो कि ब्लॉकेज 99 परसेंट पहुंच गया हूँ उस कंडिशन में उसको रिड्यूस होने में 6-8 महीने लगते हैं इस बीच में कभी इमर्जेंसी आ गई तो इमर्जेंसी मनें अटेक ही आ गया मांदो तो भी घबराई ये मन मैं आ 99% केशन में आटोमेटिक बाई पास होता है बगवान ने ऐसी विवस्था बनाई है शरी ओप अटोमेटिक बाई पास होता है कैसे होता है मानलों मैं थोड़ी देर फिर पुरानी बात पहता हूं यह एक आर्ट्री है यो पूरी तरह से बंद हो गई अब इसमें से ब्रट स सब्सक्राइब करना है तो यहां से काट के फिर सिल देगा और कहेगा मैंने बाइपास कर दिया जो मुझे पैसे देड़ा ऊसकता उसने कुछ नहीं किया हो कि और फिर फास तो ऑटोमेटिव हो चुका है यह सबीकी शरीर में होता है और एक व्यक्ति के शरीर में होता है घरदे की व्यूश्था ऐसी मभवान में बढ़ा ही तो ऑटोमेटिव बाइपास नाइंटीनाइफ परसेंट केसिज में होता है, एक ही परसेंट केस में नहीं हो पाता जब हर्ट फेल हो जाता है, उसी समय नहीं हो पता, बाकी तो अटेक में तो होता ही है, इसलिए वहाँ भी आपरेशन की जरूरत नहीं है, हाँ एक चीज जरूर ध्यान रखिये, कि मान लीजे इमर्जेंसी ह आपको बहुत देज पेन हो रहा है एंगजाइना का माने अटेक का रात के गाई दीन बजे के आसपासी यह आता है क्यों आता है वो जानना बहुत इंट्रिस्टिंग है शरीर के जितने और गंसे ना इंटरनल और गंस हर्ट है किड्नी है लीवर है इन सब का वर्किंग जो का काम करने का एक खास समय है एक खास समय पर हर्ट बहुत ज़्यादा काम करता एक खास समय पर किड्नी ज़्यादा काम करती है एक खास समय पर लीवर ज़्यादा काम करता उसकी मैंने लिस्ट दी है बाहर एक किताब है दो किताबों में यह लिस्ट है पूरी आपका स्वास्त आपके हाथ और अहिन साथ मर्चिपिक साथ दो किताबों में हर एक औरगन का टाइम पीरेंट मैंने दिया हूँ कैलकुलेट करके कि यह हर्ट है इसके काम करने का समय ही है धाई बजे से साड़े चार बजे तर यह ज़्यादा काम करता है बाकी समय काम नहीं करता ऐसा नहीं है कम करता है इसी तरह किट्नी का समय है इसी तरह लीवर का समय है तो जब ज़्यादा का समय है हर्ट का अटेक उसी समय आएगा तो ज़्यादा तर अटेक 99% सुबह धाई वजे से साड़े चार बजे के बीच में ही आते हैं उस समय के लिए क्या करें बहुत तेज पेट होगा बहुत तेज तकलीफ आएगी तो मैं आपको एक दवा का नाम बताता हूं वो सब नोट करके रखें ये रामबा दवा है बहुत सस्ती आती है हो भी उपैथी की दुकान में ये मिलेगी इस दवा को आप इस्तेमाल करें जैसे सौर्बिट्रेट इस्तेमाल करते हैं सौर्बिट्रेट की बारे में आप जाते हैं गोली है जो जीप के नीचे डॉक्टर कहता रख लो ये एक दवा ऐसी ही है वो बिलकुल ऐसे ही काम करती है आपको मरने से तो बचा ही लेगी उस दवा का नाम है Econite, A-C-O-N-I-T-E, A-C-O-N-I-T-E, Econite, इसके आगे एक नंबर लिखना पड़ेगा, नंबर भी मिलेगी, 200 लिख दीजिए, पांच मिली लिटर की शीशी खरीद के रखिए, दस रुपाई की आदिए, और उतनी शीशी से सौ लोगों की जिन्दगी आप बचा सकते, क्या करना है इसको, जब बहुत देज अंजाइना का पेन है, हर्ट एरिया में, हर्ट वीजन में बहुत देज पेन हो रहा है, इस दवा की एक बून जीप पर डाल दीजे, पेशेंट पर, एक ही बून, पांच साथ मिनट पर ही वो कहगा, बहुत रिलीफ हो गया, ठीक है, फिर इनको और बून डाल दीजे, पांस साथ मिनट के बाद, ठीक है का और रिजीफ हो गया, और एक बार डाल दीजे, बस तीफ बार डाल के छोड़ दीजे, और भूल जाए और उसको भी कह दीजे कि तुम भी भूल जाओ, फिर कुछ प्राब्लम नहीं है, डॉक्टर के बाद मी जाने की जरूरत नहीं है, एंजियोग्राफी भी कराने की जरूरत नहीं है, अगर आप करना चाहें तो पैसे ही खर्च होने वाले हैं, आपके और कुछ उससे ज्यादा नहीं निकलेगा, आपने उसको रोग लिया मरने से, अब क्या करना है, वो मैं पीछे सब बत चुका हूं, उसका घी बदलवाएए, उसका तेल बदलवाएए, उसका दूद बदलवाएए, भैस का पीराए तो गाय का लाएए, घी ला रहा है तो गाय का लाएए, फिर उसको कहिए नमक बदलो, फिर शिल्के वाली डालें शुरू करो, शिल्के वाली सब ये सब उसको प्रॉप डाल के छोड़ दें ये एक छोटी सी जानकारी मैंने आपको हर्ट और हर्ट से होने वाली प्रॉब्लम्स के बारे में दी है अब एक आखरी जानकारी और दे देता हूं कि हमारी रसोई घर में एक बहुत अच्छी मेडिसिन है जो इन सब काम को बड़े आसानी से कर लगे उस मेडिसिन का नाम है मैंती दाना मैंती दाना मैंंने जी जे बड़ी ड Одना है पीला-पीला होता है खाने के बात देखेंगे दो बहुत कसेला होता है कड़वा होता है ये बहुत अच्छा řादृ थानिक है अर्दिक गर्जिखन मेंत्रंइन रूप से हर उस पेशन को देना है जिसको अटेक आने की सब्भावना है या आड़ सुक है अंब तो दें लिया वो तो उस समय के लिए बच गिया ख़क्वान की दुआ जो बारी कोड़ा वो चार के काम का है कोटा मेतिदाना वो ही काम है अब इसको खाना कैसे हैं हर उस पेशेंट को यह देना पड़ेगा जिसको भ्लेट में कोलेस्टरोल जादा है ट्राइगलिस्रेट जादा है, कच्रा जमा हो गया, कीचर बर गया, उसको साफ करने के लिए एक चम्मत छोटा वाला मैंथी दाना, एक गिलास गरम पानी में रात को रखना रात भर उस पानी को रखना, सबेरे वो पानी सिप सिप करके पीना क्योंकि पानी पीने का नियम जो बता हूँ धियान रखना, और मैंथी दाना चबा के खाना, बस इतना सा काम का यह उबाला इसमें? नई बिल्कुल नएरी रात को गरम पानी में एक गिलास, काज का गिलास रेहना चाहिए उसमे एक छोटा चमच मैथी दाना, छोटा मैथी दाना वो डाल के रख दीजे, रात बर रखा रहने दीजे, सभेरे पानी को सिब सिब करके पी लीजे और उस दाने को चबा के खा दीजे. डालते समय पानी गरम जरूरी है. दुबारा पीते वक्त पानी गरम करने की जरूरत है. क्योंकि वो मैथी से ही बहुत गरम हो चुका है. तासीर बदल जाती है, उस पानी की भर्ण बदल जाता है, आप देखेंगे, पानी पीला हो जाएगा. लगबग तीन से चार महीने लगाता है, नबे से 120 दिन लगाता है. फिर क्या करना है? 90% केसिस तो इतने में ही ठीक हो जाते हैं, 90-120 दिन में. लेकिन 10% केसिस ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हैं, तो उनको शायद ज़्यादा चलाना पड़ेगा. तो मेंथी दाने का एक नियम हो ये, कि 90-100 दिन देने के बाद, 15-20 दिन के लिए उसको प्रेक दे दी जाए. 15-20 दिन के लिए. और फिर वापस 90 दिन चला सकते हैं, तो दो बार से ज़्यादा शायद रिपीट मैंने आज तक किसी पेशेंट को नहीं किया, दो रिपीटिशन में ही सब्ट्रियर करते हैं. अब मेती दाने में कुछ ऐसे केमिकल्स हैं, जो ठून को बहुत अच्छे से साफ करते हैं. साफ माने ठून में जो खीचड़ वाला हिस्सा है, बैड कॉलिस्टॉल, वो सब खत्म कर देते हैं, मेती दाने के केमिकल्स. तो ये हमारे रसोई की बहुत अच्छी बेट दवा है. और एक अच्छी दवा बता देता हूं, इसी के साथ, चाहें तो वो ले सकते हैं, नहीं तो ये, या वो दोनों मेंसे कोई एक ले सकते हैं. स्वामी जी अक्सर वो आपको बताते हैं, लौकी का रस. ये लौकी का रस भी वही काम करता है, जो मेती दाना करता है. लौकी का रस आप जानते हैं, छिलका नहीं उतारना, लौकी के छोटे टुकड़े करके कदू कस में पीस के उसमें, या मिकसर में पीस के रस निकाल ले उस रस में तुलसी पत्ता धनिया पत्ता और पुदीना पत्ता ये कम से कम पाँच से दस तीनों पाँच पत्ते धनिया पाँच पत्ता पुदीना पाँच पत्ता तुलसी ये तीनों मिक्स करके चट्टी बना के चट्टी माने उसमें कुछ मिला नहीं खाली पीस ना पीस के उसको रस में मिला लॉकी के रस में और इस रस की मात्रा एक कप एक कप मने 150 mm फिर से रिपीट करता हूं लॉकी का रस निकालना है बिना छिल्का उतारे और उसमें पांच से दस पत्ते धनिये का, पांच से दस पत्ते पुदीने का, पांच से दस पत्ते तुलसी का तीनों पीस के डालना है, एक कप रस होगा और इसमें तीनों पत्ते पीस के डाल दिये अब ये पीना है, इसको सबसे अच्छा पीने का समय है सवेरे खाली पेट और अगर सवेरे खाली पेट कोई नहीं पी पाता कारण कुछ भी हो उसका तो दुपहर को खाने के बाद तो जरूर लेना है, शाम को ये नहीं ले सकते तो पानी पीने के लगबग 40 मिनट बाद, 40-45 अलोवेरा का जूस भी है, जो बनाना गर्मे वो भी उसमें और 40 मिनट जोड दीजे, पानी ले लीजे, अलोवेरा जूस ले लीजे, फिर 40 मिनट जोड के और आप ये रस ले लीजे, लौकी का और अगर कुछ लेना है, तो 40 मिनट गैप रखती है, हर एक दवा से दूसरी दवा के बीच में, 40 मिनट से लेकर एक घंटे का गैप, बहुत ज़रूरी है, आई रुवेरा की कोई भी दवा खाने के इमीडियेट बाद ले सकते हैं, अब आप पूछेंगे खाने के इमीडियेट बाद तो लस्सी पी नहीं है, तो लस्सी पी लीजे, फिर 40 मिनट बाद ले लीजे खाने के इमीडियेट बार लेंगे उसके आगे नहीं जा सकते। माने लंच टाइम तक आपको ये पी लेना है, शाम का समय इसके लिए अच्छा नहीं है। खाने तो वाइड़ी लस्याजी और देही आवी जाए, रड़ के आवी मख़न निकालते। जिनको हर्ड की प्रॉब्लम नहीं है, वो मख़न निकालते। से आप schedule करें हर चीज का एक schedule एक याद रखे liquid चीज़ सबसे पहले solid चीज़ उसके पाग अब मैंधी दाने में कुछ तो solid part है और अलोविरा चीज़ में कुछ भी solid नहीं है तो पहले liquid पाग में solid सवेरे का ये नियूँ और एक दो दवाइं बता देता हूं इसी तरह की जो काम में आएंगी हर्ट के लिए आपको अपने ही रसोई में इसी तरह की और एक बहुत अच्छी दवा है अर्जुन की छाल वो भी बहुत एलिकल आईन है इस अर्जुन की छाल का पाउडर आता है आप उसको यूज करिए हर्ट के प्राउब्लम के लिए जिनकों भी है कॉलेस्टरोल ज्यादा या ट्राइगलिस्रेट ज्यादा या फून में कीचर जबाएं जो मैंने बोला था अर्जुन की छाल बाजार में मिलती है 30-40 रुपए किलो है इसमें शहद मिलाके शहद नहीं मिला सकते तो बुन-बुने पानी में मिलाके हैं जी सो रुपए किलो को तब तो आपको ठबी लिए किसी अगर आप उसको थोग बजार से खरी देंगे 30-40 रुपए किलो से ज़्यादा भाउग नहीं है उसका पूरे भारत आप थोग में खरीद लीजे ना मैं कहरा हूँ मारके थोग में जाईए 30-40 रुपए किलो से ज़्यादा भाउई नहीं है तो आप जो है अरजुन की चाल का पाउडर इसको भी इस्तेमाल कर सकते हर्ट पेशेंट के लिए ये भी बहुत अलकिलाइन और एक तो चीजे बताता हूँ जो इसी तरह से अलकिलाइन है और हर्ट के लिए बहुत पाउडर ही लेना अरजुन की चाल अरजुन की चाल का पाउडर एक बार में तो आधा टी स्पून एक टेबल स्पून है टी स्पून टी स्पून आधा इतना ही लेना है एक बार में एक दिन में फिर दूसरे दिन लेना है फिर उतना ही तीन महीने लगाता है आप इसे भी ले सकता अरजुन की चाल के और माफ करिएगा यह जितनी चीजें बता रहा हूं यह सब और नेटिव के ऊप में बता रहा हूं एक साथ सब मत ले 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 प्रश्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार् तो उल्टा हो जाएंग। हां इसलिए जितने पॉइंट में बता रहा हूँ या तो यह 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 ऑर इसलिए ज्यादा बता खाला हूं चैनल आपको इस बात का एडिया हो कि हम कितने रिच हैं भारत कितना रिच है कि खाली रसोई में हर्ट को ट्रीट करने की कम से कम बीस दवाएं हैं जो दुनिया के किसी किचिन में नहीं वो हमारे हैं तो हमारी रिचनेस का पता चले और दूसरा हमारे पुराने बुजर्ग दादा दादी नाना नानी जो कहते रहे हैं उस पर आपका भरोसा बढ़े और देता कि इतना ही काफी है वैसे ही रक्त में कीचड़ बहुत हो गया माने कॉलेस्ट्रॉल बहुत बढ़ गया तो वो जो इंसुलिन जाना चाहता है वो नहीं जा सकता जिस स्पीट से जाना चाहिए नहीं जा सकता स्लो हो जाता है कम जाता है या कभी-कभी ऐसा हो जाए कि रगत बिलकुल गाडा हो गया एक तम थिक हो गया तो वह इंसुलिन बैट जाता है वहीं और साथ और हम्लूको जा Cup ये रहता है साथ गख़ुकोज उसके वह słuपर बैठता था इंसुलिन वही बैट जाता PC थो बैठा हुआ इंसुलिन है कोई connection नहीं है, cholesterol की साथ connection है. हमेशे यह रखी इस पार. दॉक्टर भी जानता, लेकिन बताता नहीं हुई है. क्यों नहीं बताता? क्योंकि cholesterol को कम ज़्यादा करना तो हमारे हाथ में है. मैंने बता दिया, इतनी सवरी क्रिया थोड़ी देर पहले आप कम कर सकते हैं, ज़्यादा कर सकते हैं. डॉक्टर आपको ऐसे बहुँ, ये तो ठीक नहीं होगा. जिन्दगी बर insulin का injection लेना, जिन्दगी बर ये tablet खाना, अब जिन्दगी बरी खाना है, तो तुम किस बीमारी के लिए हो? जिन्दगी बर तो खाना खाना पड़ता है, जिन्दगी बर तो डाल खायी जाती है, सब्ची खायी जाती है, insulin थोड़ी खाया जाती है. insulin तो है हमारे शरीब में, बाहर से फिर क्या करते हैं? तो बाहर से जो artificial insulin है, ये थोड़ा काम कर देता है. क्योंकि ये नया-nyया है, ठका हुआ नहीं है, ये जाके थोड़ा सा खट-खट कर देता, glucose को पहुँचा देता, लेकिन फिर उत्मी देर के बाद वो कतम हो जाता है. cycle नहीं बना पाता है. cycle तो होई insulin बनाएगा, जो आपकी pancreas से निकलता है. तो आपको क्या करना है? diabetes के patient को भी सारी ताकत इस बात पर लगानी है, कि उनका रख्ट का cholesterol घटे. और जैसे जैसे cholesterol घटेगा, खून पतला होने लगेगा, ये insulin ही glucose लेके जाने लगेगा अंदर, जो नहीं जा रहा है. सिंपुल सी बात है. तो diabetes के patient को भी वही करना है, जो heart के patient को करना है. तो heart और diabetes एक ही सिक्के के दो हिस्से हैं. इसमें भी खून को पतला करना पड़ेगा, cholesterol कम करना पड़ेगा, अच्छा cholesterol बढ़ाना पड़ेगा, बुला cholesterol कम करना पड़ेगा, तो वो सब काम करिए, जो आप heart के लिए करते हैं. माने, heart patient और diabetic patient का एक ही prescription है. मेतिदा ना खाइए, आम ना खाइए, अरजुन चाल लीजे, और ये आपको बता है, जितने prescription थोड़ी देर पहले, मैंने का एक घी बदल दीजे, नमक बदल दीजे, तेल बदल दीजे, एको नाइट. वो एको नाइट सिर्फ हर्ड के लिए है, diabetes के लिए लागू नगी होगी. ठीक है? एक दो एक्स्ट्रा चीज़ बता देता हूँ, जो हर्ड में काम नहीं आएगी, लेकिन diabetes में ही काम आएगी. अब तक जो कॉमन थी, वो मैं बता चुका हूँ. अब एक्स्ट्रा चीज़ जो आपको लेनी पड़ेगी, diabetes प्रेशन्ट को, वो क्या-क्या है? आपके रसोई घर में शायद वो ना मिले, लेकिन बाजार में आसानी से उपलते हैं, जामून एक फल आता है. बटनिकल ने में उसका जम्बो लेगी, हिंदी में हम सब कहते हैं जामून, उस जामून की गुटलियां मिलती हैं बजार, सूखी गुटलियां, उनका पाउडर बनाना है, और वो पाउडर रोज एक चम्मच खाना है, गुन-गुने पानी के साथ, ये डायमून की गुटली का पाउडर बजार में मिलता है, खुद भी बना लो, जामून जब आती है तो खूब जामून खालो, गुटलियां सुखालो, सुखा के कूट के पाउडर बना लो, तो डायमून की पेशेंट को ये एक्स्ट्रा है, ये हर्ट के लिए नहीं है ताइब जी सबेरे, जो भी लेना है सबेरे, एक चमच, और एक चमच माने टी स्पून, खाली पेट लेके तो दोब अच्छा, बुन बुने पानी के साथ लेंड चलेगा, जो पहले दावा सुबह उट चे पानी के साथ लेंड उसके साथ भी ले सकते हैं। या मुक्की उठली का पाउडर सबेरे के पानी के साथ लिया जाते हैं। और ज्यादा शुगर बढ़ी हुई है, तो समझ लीजिए कॉलेस्ट्रोल और ज्यादा हैं। तो इसको दो बार करते हैं। सुबह और शाम को हमेशा खाने के पहले ही लेना है इसको जब पी लेना है। तो यह एक एक्स्ट्रा चीज है। बाकी महती दाना आप ले सकते हैं। त्रिफला ले सकते हैं। कि वो सब चीज़ें जो हर्ट के लिए ले रहें वो तो ही ये एक्स्ट्रा दो है जामुन की घुठ्ट्ली के पाउड़ के साथ और भी कुछ है जो ले सकते हैं करेले के बीज का पाउड़ करेला है। उसके बीज निकालके सुखानी जी और यां तो करेला ही चोटा-चोटा पीस करके सुखा लेजी है तो जामुन की उठली can powder आदा चमज कर दीजे क्रेले का पाउडर आदा चमज कर दीजे ये करेले के पीछ से तोगे वाले बिल्कुल नहीं बता रहा हूं अभी आपके पास करेले के छोटे-छोटे पीस हैं सूखे हुए उंका यूज करिए आपके पास यामुं की उखली का पाउडर रहे उसको यूज करिए और अब इसमें चाहें तो नीम की निमबॉली सूखी बना लीजे उसको भी आदा चमच ले लीजे तीनों मिलाकर डेड़ चमच हो गया जामुं की गुठली का करेले का और नीम के निमबॉली का तीनों का पाउडर मिक्स करके डाइबिटीज के पेशिंट हर्ड वाले ये कभी ना ले ये सिर्फ डाइबिटीज वालों के लिए और तीनों मिक्स करके लेंगे तो रिजर्ट बहुत अच्छे है अकेला भी लेंगे तो रिजर्ट है ऐसा नहीं है कि जामुं की गुठली का रिजर्ट नहीं है लेकिन जामुं की गुठली के साथ करेला भी हो और उसके साथ नीम का निमबॉली का भी पाउडर है तब तो वह दख्छे की इतने कि !! तिन महिणे लगाता है फिर 15 बीज दिन ब्रेक, फिर 35 बीज दिन ररेक, जब आप लगे कि आप सब कुछ नौर्फाल हो गया है तो दीडरे बंदे and... घुठली निकाल लें तो छीक है नहीं तो भीना निकाले हिए पीसा हमाoben कोई दिक्कट में यह समधे मिठ्था उंसा अब लेने के बार कोई ड्याविटिक पेशेंट आप आप से बोल दिया है कि बहुंस वघ्गवान का बनाया हुआ कुछ की पीठवा खाये Ch Anita Kewa Kuch international आदमी की दिमाग भी जादा नहीं लगता यह आत्मी खतरनाग है सारी दुनिया में यह उतना दिमाग जहां लगाता है वही सारी गड़गर करते हैं खालीजे देशी खान खालीजे मिश्री खालीजे आप जो है मिश्री खा सकते हैं मिश्री भी पक्तर से आती है मिश्री खा सकते हैं देशी खान खा सकते हैं, गुड़ खा सकते हैं, शहद भी ले सकते हैं, लेगिन चीनी नहीं, शुगर में, गादर पांग बनाएं नो गुड़ में, इस्टीविया ले सकते हैं, गादर पांग बनाने तो गुड़ में बनाएं कोई दिक्कत नहीं, हलुआ बनाते ना, गुड तो वे तो वही है जो पुल्ड है उसमें कोई अस्टे मेरा इतना ही कहना है कि आप यह सनमीठी चीज़ें जो भगवान की बनाए हुई हैं जरूर लिजिए क्यों लीजिए जानिफिक बनाई हुई जो बीठी चीजह उनमें ग्रुकोज है अभर नाइएं को जब सब करना है तो आप एक इए उसका क्वालिटी देखें कि उसका रंडजितना डार्क होगा उतना ही अच्छा है जैसे बेखरा हूं यह आपोडियमका कुछ कलर भाज जम कि पोंडियमके कलरका मुद्या क्वोडियमका अगर लाएंगे डार्क तो डार्क गुड जितना होगा quality उतने अच्छे होगी उसमें chemical उस उतने ही कम होगे और गुड जितना light color का होगा white color का है yellow color का उतना ही खतरनाग है क्योंकि वो गुड नहीं है वो निर्मा washing powder गुड बनाने के लिए आप जानते हैं कई किसान हैं जो दूद से उसको साफ करते हैं तो वो गुड तो ऐसा हो जाता है डार्क और जो गुड को निर्मा washing powder से साफ किया जाता है वो एक दम white होता है एक दम yellow तो आप जबी भी गुड खरीदने जाए तो दुकान वाले को कहें कि मुझे डार्क कलर का ही दो वो कहें कि अच्छा नहीं है देखने में तो उसने का देखने में खराब है लेकिन खाने में वो ही अच्छा है तो आप बुड वो खा सकते हैं diabetes के patient के लिए फिर से repeat कर रहा हूं कि जो कुछ आप hurt के लिए करते हैं वो सब करना है अच्छा जो मैंने बोल दिया जामुन की गुटली का powder है या आपके पास नीथ की दिंबोली का powder है या करेले का powder है यह एक चीज़ है और जामुन की गुटली का powder जैसा ही होमियोपेथी में एक मेडिसिंग भी आता है वो जामुन की गुठली से ही बनता है आप उसका भी चाहें तो नाम लिख लीजे सीजियम जम्बोले सीजियम जम्बोले यह होमियोपेथी S Y Z Y I E U M S Y Z Y I E U M सीजियम जम्बोले J A M B O L I N सीजियम जम्बोले S Y Z Y I E U M S Y Z Y उदर में कुछ और लिखने वाला S Y Z Y I E U M सीजियम जम्बोले जे एम B O L I N यह एक दवा है इसके आगे लिख लेना मदर टिंचा सीजियम जम्बोले बदर टिंचा यह दवा को पानी में मिलाके पीना जो डाइमिटिक हैं उनके इनने किने क्रॉप पंद्रह से 20 ड्रॉप चौथाई कब गुनगुना पानी अगर आपको जामुन की गुठली का पाउडर नहीं मिलता है तब यह दवा यूज़ कर सकते हैं मिल रहा है तो यह दवा मतला यह पानी क्योंकि यह दवा उसी से बनी हुई है चौथाई कब गुनगुना पानी मिला दीजे और सबेरे दुपहर शाम खाने के पहले या ब्रेकफास्ट के पहले डिनर लंच के आदा गंटे पहले इसको पीना तो यह डाइमिटिस के लिए करना और डाइमिटिस के लिए एक छोड़ी छोड़ी बात है और जब ध्यान रखनी हैं आपको कि डाइमिटिस के हर पेशेंट को ब्रेकफास्ट छोड़ना पड़ेगा डाइमिटिस के हर पेशेंट को ब्रेकफास्ट छोड़ना पड़ेगा ब्रेकफास्ट के तमसमय पर लंच हर पर प्रेशन आप अगर 8 बजे ब्रेकफास्ट करते हैं या 9 बजे ब्रेकफास्ट करते हैं तो अगर You जोड दीजे 8-9 बजे भर पेटा खाना खाई ए लंच करें और शाम को 4 जा मैं पांच वजया के आसपास डिनर करें आट नौ बजे लंच चार से पांच के बीच में डिनर यह कंपल सही है पांच का ज्यादा से ज्यादा छे हो सकता छे के आगे लिए सुरियास्त होने के पहले और सुरियास्त होने के एक घंटे के बाद आपका लंच हो जाना बीच में भूख लगेगी तो उसमें आपको कुछ ऐसी चीज़े खा दी है जैसे फल आदी ले दीजे भूपली का दाना खा दीजे चना खा दीजे कि अधिन वाली चीजे तो है वह जिनको बोल चुका हूं रिफाइंड और डबल रिफाइंड नहीं चना खाईए तिल खा लिजे तिल है मुफली है चना तिल की बनी हुई कोई चीज़ खा लिजे चने की बनी हुई चीज़े खा लिजे बुंपली की चीज़े खा लिजे उसके साथ दो-चार कोई फल लेने हैं तो फल ले लिजे जूस लेने से अच्छा है फल खा सके साथ तो दुपहर को इस तरह से आपकी विवस्था करें सबेरे नौ बजे तक अभी जो डायविटिक और हर्पेशेंट है उसको 90 तो चीज़े कॉमन ही है आपने सुन लिया है कुछी चीज़े हैं जो उनकॉमन है तो जो उनकॉमन है उनको शांपो कर दीजे जो कॉमन है उनको सबेरे कर दीजे ऐसा करके आप उपना पुछ का ट्रीट्मेंट कर लिए अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं और ये गंबीन बीमारी जो हमारे घरों में हैं आजकल बहुत जादा तेजी से बढ़ रही है कैंसर गाइबिटीज और हर्ट के बाद तीसरी सबसे तेज बढ़ते वाली बीमारी है कैंसर या कैंसर के पहले बता देता हूं माफ करिए ब्लड प्रेशर हाइपर थाइराइडिजम और ब्लड प्रेशर ये बहुत तेजी से बढ़ रहा है आजकल तो बस इसमें मुझे बताना कुछ नहीं है एक ही लाइन का स्टेटमेंट है बेरा कि जो कुछ हर्ट के लिए कर रहे हैं वो सब आपको हाई ब्लड प्रे प्रेश लिए बातने हुए इस प्रॉश्या होगा प्रेशम और हाइपर थाइराइडिजम वालों को सब करना है जो हर्ट के लिए करना था एक ही चीज़ एक्स्ट्रा है वो लिख लिए हाइपर थाइराइडिजम के कीसेंगे बाकि तो आप होई कर सकते हैं जो कुछ प्राइव पीना हो जिनको हाई पर थाइडेस्ट में थायरृइट बढ़ा हुआ है अब थाइड मढ़ने के बहुत सारे कॉंप्रीटेशन से आप सभी जानते हार्मोने डिस्बैलेंस संक्राइड कॉंप्लिकेशन है बोटा-पार सबस्क्राइद कॉइज है को एक ही कवर कर लेती है वह ददिया हरा धनिया हरा हरा धनिया का पता उसको पीस ना उनको ने पानी में मिलाओ पीना। कॉंटिटी कितनी? पीस कर एक चमच हो जाए. अब जितनी भी क्वान्टिटी. पीस कर एक चमच हो जाए. तो सूके धनिया को कैसे पीसे ने? रात को पानी में डाल दीजे. सबीरे तक नरम हो जागा. ट्रवा चट्टी बना लीजे उसनी फिर पानी में कि पीश लीजे अब ये जो धनिया है वह एक्स्ट्रा है एक्स्ट्रा किसके लिए थाइराइड भी थाइड थाइड पर थाइडियें और इसका उल्टा है थाइड थाइड बहुत खम हो जाता है उसकी बात थोड़ी दिए बात मैं करूँगा जब low blood pressure का case आएगा तब तो हमारे पास चार बाते हो गए एक तो फीपी हो गया हाँ जी और कहा है एक ही जगह है थाइराइड और कहीं है यह नहीं चलिए एक gland है थाइराइड उसमें से secretions जादा होने लगते हैं हाई पुछ हुआल होता है सी DV कम हो जाते तो हाइभाग मुजा हाँ हम चार वादें एक साथ कर चुके पिरसे रिपी करण हर्ड की बात हो गई ब्लद प्रण की बात हो गई उगर्मन diabetes की बात हो गई और थाइराइडिसम की बात हो गई अब थोड़ा आगे चलते हैं कैंसर के लिए एक्स्ट्रा बता बाकि जो भी मैंने के लिए बताया है वो सब प्लड़ प्रेशर के लिए काम का है रिपीटीशन से वाइदा नहीं टाइम वेस्ट होगा आपने नोट भी कर लिए आगे बढ़ते हैं कैंसर बहुत तेजी से बढ़ रहा है इस देश को हर साल बीस लाख लोग कैंसर से मग और हर साल नए कैसे जार और सभी डॉक्टर्स हाथ पर डाल चुके हैं सरेंडर कर चुके हैं इसके बाइदे मेरी आपको एक छोटी सी वित्ती है वो आप हमेशा याद रखिएगा कि कैंसर के पेशेंट को कैंसर से डेथ नहीं होती है जो ट्रीटमेंट दिया जाता है उससे डेथ रहा हमेशा जाता उससे मालता है माले कैंसर से ज्यादा खतरना कैंसर का ट्रीटमेंट है ट्रीटमेंट कैसा आप सभी जानते हैं कीमो तरफी दे दिया रिडियो तरफी दे दिया कोबर्ड तरफी दे दिया इसमें क्या होता है कि शरीर का जो प्रतिरक्षक शक्ति है रेजिस्टेंस व यह उसी के साथ मर जाए किया है कि और मेरे पास कोई भी पेसेंट जो आया कीम थ्रेपी, लेने के बाद मैं उसको बचान नहीं पायािं आज तक का रिकॉर्ड है लेकिन बिसे का उटा भी कोर्ण है मेरे पास कोई भी पेसेंट आया सेके लिए स्टेज अधिश वो सब जीवे हैं, मतलब क्या है, ट्रीटमेंट लेने के बाद जो खर्चा आपने कर दिया, वो तो गया ही, और पेशेंट भी आपके हाथ से गया है, डॉक्टर आपको बूल बुले ही, अगर अगर अब इच्छे महीने ठीक हो जाए, राट महीने ठीक हो जाएगा, लेकिन जाता ही है, कभी भी ऐसा हुआ नहीं है कि कीमो थरेपी लेकर कोई बच पाया, तो आपके घर में, परिवार में किसी को कैंसर हो जाए, तो ज्यादा खर्चा मत करिए, मेरी हाथ जोड़कर विंती है, जो खर्चा आप करेंगे, उस से मरीज का तो भला नहीं होगा, उसको इतना कश्ट होता है कि आप कलपना नहीं कर सकते हैं, उसको जो टेबलेट्स खिलाई जाती है, उसको जो खीमो थरेपी दी जाती है, सारे बाल उड़ जाते हैं, भूं के बाल उड़ जाते हैं, चहरा इतना डरावना लगता है, कि पहचान में नहीं आता, यह अपना ही आत इतना कश्टियों दे रहे हैं उसको सिर्फ इसलिए कि आपको एक रहे हैं जो मेरे पास बहुत पैसा है मैं ट्रीक्मेंट कराके ही मानूगा होगा है और आप अपने आस्परोस की बादा ज्यादा मत सुनिये क्योंकि आजकल हमारे रिलेटिप्स बहुत इमोशनली एक्सप्ल आपकों में नहीं ले जा रहा हूं मेरे घर में अरे तुम बड़े कंजूस आदमी हो बाप के लिए इतना भी नहीं कर सकते हैं मां के लिए इतना यह बहुत खतरनाक लोग है हो सकता है कई बार वो इन्नोसेंटली कहते हूं उनका इंटेंशन खराब नहीं होता हूं लेकिन उनको नौलेज कुछ भी नहीं है बिना नौलेज की वो सजेशन पर सजेशन देते जाते हैं और कई बार मैंने देखा अच्छा खासा पड़ाले का आदमी भी फसता है उसी में पेशेंट को भी गवाता पैसा भी चाहते है कैंसर के लिए क्या करें हमारे घर में एक बहुत अच्छी दवा है जो दुनिया के सब डॉक्टरों ने मान लिया पहले तो मानते भी नहीं थे एक ही दुनिया में दवा है अकेली दवा है एंटी-कैंसर उसका नाम है हल्दी हल्दी अकेली दवा है पूरी दुनिया में जो कैंसर ठीक कर्मे की ताकत रहते हैं हल्दी में एक कैमिकल है उसका नाम है कर्क्यूमिन यह कर्क्यूमिन कैमिकल है तो कैंसर साइंस को मांग सकता बाकि कोई कैमिकल आज तक बना नहीं दो जा है औरहे और यह कंड़िकल भी आद्वी नहीं बनाया बह iedereen को इस्तिया चाल्टी और के इसे कैसे इस्तिया जाताநी offensive मैं यह कर्क्यूमिन नेगली माफ करिए और इत्जांकरिए देना चाहता हूं अठीष गया हुस्त अगर बिल जाए और हल्डी आपके पास हो तो आप उसका इलाज आसानी से कर पाएंगे कैंसर पूशन अब इसमें करना क्या है देशी गाहे का मौत रख आधा कव और आधा चमच हल्डी दोनों मिलाके गरम करना गरम करके इसको ठंडा कर लेना गरम इतना करना है कि उसमें उबाल आना चाहिए फिर ठंडा कर लिए रूप टेंपरेचर पर हो गया तो चाई की तरह से पिलाना है चुस्कियां ले लेके सिफ करकर आधा चमच हल्डी एक इला एक आधा कप गाहे का मूत्र और टी स्पून जो है ना आधा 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 टी स्पून फल्डी आधा चमच आधा टी स्पून अंदी और एक आधा कप आपके पास गाहे का मूत्र इसको मिलाना है बॉय करना बॉय करके इसी तरह से एक और आईरुवेदिक दवा है जो इसमें डालेंगे तो उसकी रिजन्ट और भी अच्छे आते हैं पुनर नवा उसका नाम है पुनर नवा होगी मिला पुनर नवा वो कॉंप्लिमेंटरी है नि मतर पुनर नवा बदार में मिलती है आधा टी स्पून नवा क अगर आप उसको यह पंजाबी में मोलते हैं पंजाबी में इसको भी आप डाल नवा कोई भी दुखान वाला समझता है सस्ती है कोई मेंगरी इसको भी आप डाल उसी में मूत्र में उबाल रो और आप अगर एक साथ ज़्यादा मूत्र ला सकते हैं तो उबाल के रख भी सकते हैं इस मूत्र को कांच की बोतल में ये खराब नहीं होता है कांच़ की मॉतिल में एक बार उबालके आदा लीटर या ही लीटर मूतर है तो उसी मात्रा के बते हए से आप हंदी की मात्रा बढाना RAW नर्वाकी मात्रा रहा नहीं वो पैट में आतार वो मूतुर आर्ग है वो मुत्र नहीं गाए के शरीर से निकला हुआ सीधा सीधा मुत्र नहीं वो तो काम नहीं आता है इसमें आता तो मैं खुद बताता है गाए का मुत्र जो सीधे उसके शरीर से आता हूँ अब इसमें और एक चीज है जो मैंने एक्सपिरियंस किया है कि गाए हमारे भारत में जो देशी है उसी का बूत्र काम आता है जरसी का बिलकुल काम नहीं आता है और देशी गाए में भी जो गाए काले रंकी हो उसका बूत्र सबसे अच्छा परिणाम देता है काली गाए हरी काए यह ह हाली के बौल के बोयी करके पुनर नवा डाल के बॉइल करके काशिटी बौतल में पुष्रिज में मत रखिए वूत्र इनकी नहीं है आधाई कप लेना है एक बाद है तो कैंसर के ट्रीटमेंट को आप इससे शुरू कर सकते हैं और यह जब सेकंड स्टेज तक होता है कैंसर कभी कभी थर्ड स्टेज तक तो इसके बहुत अच्छे रिजल्ट है जब स्टेज थर्ड क्रॉस हो जाती है फोर्थ में पहुंच तब रिजल्ट में प्रॉब्लम है और अगर आपने किसी पेशेंट को कीमो तरफी वगेरा दे दिया तो फिर इसका कोई असर नहीं आता कितना भी पिला दो कोई रिजल्ट नहीं आता पेशेंट मरता ही है यह हमारा बारे साल का तज़ुपा है तो आप इसको अगर दे रह जैसा डॉक्टर कर रहा करने दीजिए भगवान से प्रार्थना करिए उसके इतना ही करें और अगर कीमो तरफी स्टार्ट नहीं हुई है और उसने कोई अलोपेथिक ट्रीक्मेंट इस्टार्ट नहीं किया तो आप देखे कि इसके मेरेक्विलस रिजल्ट आप क्योंकि य कैंसर के लिए इस तरह से आप अपने जीवन में काम कर सकते हैं इसके अलावा और भी बहुत सारी मेडिसिंस हैं उनको मैं बताना नहीं चाहता है क्योंकि थोड़ी कॉंप्लिकेटि वह बहुत अच्छा डॉक्टर या वैति उनको हैंडिल करे तब होगा आप से अपने घर यह तो आपके घर में जो है रसोई के पास तर्मेरिक माने हल्दी और रसोई के नस्दीग गाये माने मूट चाहिए और काली होगी तो बहुत अच्छा है बस इसमें योग और सामधानी रखनी है कि गाये का मूत्र लेते समय वो गर्भुबती नहीं होनी चाहिए अगर गर्भुबती गाये का मूत्र लिया तो भी रिजर्ट नहीं आएगा तो इसका मतलब सीधा सा यह है कि गाये की जो पच्छडी है जो कभी भी मान नहीं बनी है उसका मूत्र हमेशा आप यूज़ कर से अच्छा यह तो बात हुई कैंसर के ट्रीटमेंट की जिन्दगी में कैंसर हो ही न यह और भी अच्छा है जानना तो जिन्दगी में कभी भी आपको कैंसर ना आए इसके लिए बस इनकी चीज़ याद रखिए कि हमेशा जो खाना खाएं हमेशा उसमें डालड़ा तो नहीं है उसमें रिफाइंट ओयल तो नहीं है डबल रिफाइंट ओयल नहीं है ये देख लीज़े एक बार दूसरा जो भी खाना खा रहे हैं उसमें रेशेदार हिस्सा जादा है हाली फाइबरस डाएट जिसको हम कहते हैं जैसे छिलके वाड़ी डाले खा चावल भी छिलके वाला खा रहे तो बिल्कुल भिश्चिंत रही है कैंसर उने का कोई चांस और कैंसर के जो सबसे बड़े कारणों मैं से 2-3 कारण है एक तो कारण है तंबाकू दूसरा है बीड़ी और सिगरेट तो तंबाकू बीड़ी सिगरेट और गुटका वो किसी भी नाम से बिकता हो गुटका ये चार चीजों को तो कभी भी हाथ मत लगाई ये क्योंकि कैंसर के मैक्सिमम केसे जिनी के कारण है पूरे देश सरकार आजकल भारत की काफी कोशिश कर रही है ब्यूरी सिगरेट पर उन्होंने प्रतीबंग लगाने की कोशिश की है गुटके पर भी अभी कोशिश कुटकी है थोड़े दिन में वो कहरे है शराब पर भी करेंगे, तो जैसे जैसे इस दिशार में हम आगे बढ़ेंगे, हम कैंसर से बचेंगे, कैंसर के बारे में सारी दुनिया एक बात कहती है, डॉक्टर्स हों, एक्सपर्ट्स हों, साइंटिस्ट हों, कि इस से बचाओ ही इसका उपाए है, बता देता हूं, अभी दो मिनट में बता देता हूं, तो हम कोशिश करेंगे, कैंसर का ठीप्मेंट करें, किसी का, या हमारे परिवार का, तो ध्यान रखेंगे, उसकी कीमोतरफी स्टार्ट हो गई, तो कुछ कोशिच मन करिए, फाइदा नहीं आएगा, आपको भी डिप्रेशन आ जाएगा, को भी दे सकते हैं, गेहूं को बुवना और उसके जो खिले निकलते हैं, उसका अर्रस निकालके देना, वो कॉम्प्लिमेंटरी है, हाँ, दे सकते हैं, एक कहुण गालब किती हैं, तुसी में सिगरेट्स, तबाकू, गुठके तो ज़ाद होता है, पर यह मैक्सिमम प्रॉ काफी तेजी से बढ़ रहा है, तो माताओं को बहनों को क्या करना चाहिए, जिंदगी में कभी ना आए, आपके यह सबसे अच्छा प्रिवेंशन है, कि जैसे ही आपको आपके शरीर के किसी हिस्से में unwanted growth का पता चले, unwanted growth मनें, जो आप नहीं चाहते और वो हो गई, रसॉल हो गई, गांट हो गई, तो इमीडियेट आप कौशस हो जाए, हाला कि दूसरी बात यह भी कहना चाहता हूं कि सभी गांट और सभी रसॉली कैंसर नहीं होती है, दो या तीन प्रतिशत ही गांट है, इसी कैंसर में गणवर्ट होती है, लेकिन आपको चिंता तो मनें कौश अच्छी दवा है चूना, शरीर के किसी भी अंग में गांट हो जाए, रसॉली हो जाए, ट्यूमर हो जाए, जो नॉन कैंसर है, बात में वो कैंसर में कनवर्ट हो सकता है, इसकी सबसे अच्छी दवा है चूना, चूना वही जो पान में खाया जाता है, चूना वही जो अब खाईगे कैसे, सीधे जीप पे लगाईगे तो जीप फट जाएगे तो उसको खाने का तरीका पानी में गोल के पाथ भी लीजे, दही में गोल के दही भी लीजे, लसी में गोल के लसी भी लीजे, दाल में डाल के दाल खा लीजे, सब्जी में डाल के सब्जी खा लीजे, कहीं भी शरीर में गाठ है तो. पता करने का बहुत सिफफुल तरीका है जो भी माताओं को पेट में रसोली हो जाएगी उनकी मेंसिस साइक्लिंग पूरी तरह से बिगड़ जाएगी उससे पता चले खून बहुत जादा आएगा और 28-30 दिन में मेंसिस आना चाहिए वो 15 दिन में ही आजाएगी दस दिन में आजाएगा बारे दिन में आजाएगा चौदे दिन में आजाएगा और हो सकता है कि वो एक हफ़ते चले दस दिन चले पंगरे दिन चले ब्ली बहुत होगा ठकान बहुत आएगी शरीर में कमजोरी बहुत हो जाएगी तो उससे तुर्ण भाँ बिचे कि रसवनी हो रही है यहा चुकी है बात में गण करके थोड़े दिन एक बटाने जा रहा हूं कि वह और चल रही हैं को बेहनों को कहीं भी गांट हो कि उनके पासिक की जो गड़बड़ी है वो नोट करिए या तो बहुत खून जा रहा है या तो उनको हर दस पत्रे दिन पे मैंसी शुरू हो रहा है और या कभी-कभी ऐसा भी हो जाता इसका उल्टा दो तीन महीने लगातार मासिकी में आएगा मुश्कुल बंद हो जाएगा तो वो भी एक संभावरा हो जाती है रसवली होने इक होने की और एक आखरी है कि अगर मा शादी शुदा है उसके पती के साथ उसका संपर्ख है तो संपर्ख के समय बहुत bleeding हो रहा है तो मान लीजिए कन्फर्म है कि वो गांट हो गई तो इन चार कंडिशन्स को पता करके आप बिलकुल कन्फर्म कर सकते हैं कि आपको चूना की जरूरत आ गई यह चूना सबसे अच्छी दवा है, सबसे सस्ती दवा है साइड इफेक्ट इसके बहुत कम है, बिलकुल मिनीमम है और दुनिया की सब दवाएं उसी चूने से लगए जो रसॉली को गलादी है वोब्यो महनी में रसॉली को गलादी की कई दवाएं है उनके नाम है, केलके रिया फॉस है, केलके रिया कार्व है, केलके रिया फ्लोर है, केलके रिया आयोड है, केलके रिया आर्स है, ये सब चूने सुना है तो वो सब बताओं, उससे अच्छा मैंने आपको मां बता दी जिससे ये सब दभाएं बनती है, चूना ही है सबजी में गोलिके चावल में डालिके खिचडी में डालिके एक चीज छोड़कर किसी में भी गोलिये दूद दूद छोड़कर किसी में भी मिलाके चूना खा ले अब ये तो हुआ रसौली अब जिनको रसौली नहीं आपने कहा वो भी खा ले तो क्या क्या करता है ये चूना ध्यान दे दीजे, इस से बढ़िया दवा शायद भगवान ने नहीं बनाई कोई, मैंने इसका बारे साल बहुत अनगोप किया है, इस चूने से ऐसे ऐसी बीमारी ठीक होते हैं कि आप मेरा मेरे, ये चूना बहुत अच्छे तरीके से ठीक करत है जॉन की, पी लिया जिसको आपके, अचे एपिटाइटिस. आपको मावम हैं ये पाँच तरेका है, एपिटाइटिस ए, ईपिटाइटिस ए, एपिटाइटिस C, D और की. पांच ओर तरेके है बेस्ट मेजिसन है, ये चूना. injun? कैसे खाना है है? हैपिटाइटिस के पे मुसंभी का नहीं मिले तो संत्रे के रस्म, संत्रे का नहीं मिले तो अंगूर के रस्म ऐसी रस्म मिलाकर जॉन्डिस के पेशन्ट को आप दे सकते हैं लगातार पंद्रे बीज दिन अधिक से अधिक तीन महीन है बिल्कुल जड से चीप कर देखा है इसी चूने है केले के बीच में रखके खाना अगर संबब है मानि उसमें थोड़ी सी सावधानी रखनी पड़ती है कि केले की कटिंग इस तरह से होके वो बीच में फिक्स हो जाए और वो केला बीच वाला हिस्सा जीप पर ना लगे सीधे आगे अंदर उतर जाए जीप पर लगा तो फाड़ देगा वहीं से जीप फिर वो शिकायत करेगा पेशेंट या आपने तो मेरी जीप फड़वा दिए तो उससे ज़्यादा सुरक्षित है पानी उससे ज़्यादा सुरक्षित है जूस उससे ज़्यादा सुरक्षित है दाल वगरा वगरा तो आप जॉन्डिस पेशेंट का ध्यान रखिए जूस में देना है उसको और यही चूना जूस में मिलाकर और एक पेशेंट को देते हैं जिनको नपुन सकता की बीमारी है हम लोग अंग्रेजी में उसको प्राइमरी इंफर्टिलिटी केते हैं महिलाओं को भी और पुर्शों को भी पुर्शों में क्या है बीर में शुक्राणों कम है स्पर्म काउंट कम है और माताओं में ओविलेशन नहीं है टाइम पर तो चांस नहीं है माता पिता बनने का तो हम यह चूना दे बहुत अच्छे रिजाइट है वही तरीका है बता दिया तीन महीन देखे दस-पंदरे दिन प्रेक करके फिर्दी और इस चूने को हम इस्तेमाल करते हैं बच्चों के लिए जिनकी हाइट में बढ़ती जिनको हमेशा आप मैसूस करते हैं कि यह बोने हैं नाटे हैं इनकी हाइट नहीं बढ़ गए उनको भी यह चूना दिया घा कि इस से कितने भी साल का एक साल दो साल तीन साल आपको लग रहा है कि हाइट नहीं बढ़ गड़ा ही ग्रोथ नहीं हो रही आप देना शुरू कर दें अधिए एक बार एक ये चुना इकीस साल के उमर के नीचे के बच्चों को जब दिया जाता है तो भनपूर हैट बढ़ा जाता है लड़कियों की भी लड़कों की इसी चुना को हम इस्तेमाल करते हैं उन सब बहनों और बेटियों के लिए ऐसे मेरे पास बहुत पेशेंट है आसी बहुत सारी बेटियां हैं बहने हैं जिनका ब्रेस्ट का डवलप्मेंट नहीं हुआ और हार्मोनल साइकिल उनका व्यवस्क्न है उनको भी हम ये चुना दे के उसमें भी ये बहुत अच्छे रिजन्ट लाता है इसी चुने को और हम इस्तेमाल करते हैं उन सब के इसी चूने को और हम इस्तेमाल करते हैं उन सब लोगों के इए जिनकी आँखों की रोशनी कम है अरे बता दिया पानी में ले लो दही में ले लो लसी में ले लो दाल में ले लो दूप छोड़ कर किसी कमरण गुठने का द और कमरण उसका बेस्पाइनल कौड के इतने भी कॉंटिकेशन से इन के खानाने लोगते का इस अ कज लुड़ती बेस्ट में बेस्टवesting का चुना चुना एंटी बायटुक है एंटी पायरिटिक है एंटी इंफलेमेटरी है एंटी फंगल एक साथ पाँच एक जो गट्वीए वाले होते हैं जो आपराइटेक्स जिनका वीपल फलास आ गया उनको भी दे से कोई दिटता उनके लिए पुले और चुना किसके स्काम मे ले सकते हैं वोगी लिखिए जी छोड़ दीजे ना जो गर्मिंस नहीं होते हैं उनको कहिए कि जाईए एमस में जाईए बबबबई जाईए दिल्ली कनाडा अमेरिका दुनिया करपड़िया हुझे ये तो मैं बता रहा हूँ गरीबों के लिए जो किसी के पास नहीं जा स दवा जितनी महगी ट्रीटमेंट उतना अच्छा तो उनके साथ अपना समय क्यों खराब करती हैं करिये लिए उनके साथ आपको तो मैं बता रहा हूँ कि गरीब गरीब लोग जो साधर लोग पैसे ही नहीं है कुछ खा नहीं सकते दवा उनके यह यह सब और इस चूने से क क्या क्या कर सकते हैं वो सब माता हैं वो सब बहनें वो सब बेटियां जिनके बाल बहुत जड़ते हैं वो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और इस चूने का कहां इस्तेमाल कर सकते हैं वो सब माता हैं जिनकी उम्रत पैतानीस-पचास साल के आसपास आ गई है और उनका मैनोपा प्रफ पीरियट शुरू हो रहा है मैंजिसी साइकल बंद हो रहा है मैंनोबोर शुरू हो रहा है उन सब के लिए यह बैस्ट मेडिस्ट है और इस चुने को कहां का इस्तेमाल करते हैं अगर शरीर में चुस्ती फुर्ती नहीं है हमेशा आलस से रहता है हर समय दिल करता लेटे रहो बैठे रहो कुछ मत करो उसकी भी यही मैडिसिन है चुना एची बुलकंद वगेरा जो बनता है मीठा पार चुने का लगा के रोच खाईए आप एकदम दुरुस्त रहे दांत अच्छे रहेंगे चमकते रहेंगे कभी पीले नहीं पढ़ेंगे क अगर को यह कहने लगा है कि मेरे दात में कीड़ा लग रहा है तो समझ लो कैल्शियम बहुत कम हो रहा है तो भी चूने खाना पुड़ेगा तो यह चूना आपको सब करफ से इस्तेमाल करके देखना बच्चवन बच्पन से लेके बड़ेता हैं जी कुन-कुना रहेगा त कनक्ये दाने के बरावर अगर आपको ऐसा लेगा तो कनक्ये दाने के बरावर तीन कनक्ये दाने के तब बहुत जंदी आपको स्टोन बन जाएगा और आपको किड्नी को या तो लीवर को तकलिफ कर देगा गॉल ब्रेडर को भी तकलिफ कर देगा जिसके पहले स्टोना जी हाँ एक तो आप ध्यान रखना है कि ज्यादा नहीं खाना है दूसरा ये ध्यान रखना है कि जिनको पहले से स्टोन है माने इसका मतलब है कि उनके शरीर में जहुरत से ज्यादा चूना है स्टोन होने का एक ही मतलब है आपके शरीर में केलशियम है digest नहीं होरा वो एक अलग बात है इसलिए stone form हुआ तो वो कभी भी चूड़ा नहीं खा सके जिनको stone formation stone है और बार बार stone होने की जिनको tendency है वो भी नहीं खा सके फैचान किये stone पनने की पैचान क्या है आपके पेट में दर्द होगा जहां किड़नी होती है ना वहाँ बहुत तेज दर्द होगा और दर्द के बाद अगर आप सॉनोग्राफी कराएंगे अगरा साउंड कराएंगे उसमें तुरण डिटेक्ट हो जाएगा तो स्टोन बनने की टंडेंसी है तोमत खाएए स्टोन है तोमत खाएए और एक condition है body में calcification हो जाता है जो थोड़ी देर पहले आपने पीछे से कहा कि हट्डियों के आसपास बहुत calcium deposit हो जाता है और एक दम सूच जाता है हाथ को हिला भी नहीं सकते वो condition तब भी नहीं खा सकते तो ये तीन conditions को ध्यान नहीं रखना है calcification हो गया तो नहीं खा सकते stone formation है और tendency है तो भी नहीं खा सकते और ज़्यादा तो नहीं ही खा सकते कनक्यत आने से कम ही खाए तो अच्छा है ज़्यादा खाने की कोशिश कभी ना करे क्योंकि ये उतना ही परियाप्त है एक दिन के लिए तो स्वामी जी की किताब नहीं आपके तो मैं अभी ये थोड़ी देर के लिए फिराप दे रहाँ थोड़ी देर के लिए मतलब मैं अभी गड़ी देख लिया आठ बजरा लगबग अब आपके question answer के लिए थोड़ा मुझे समय देना है तो आप में अब तक जो सुना है उसमें सवाब कर सकते एक एक कर साथ सर जो आपने भी हंद्ट सब्सक्राइब आसरो को जुटियाइब अच्छा जो आपने बनाया कि से िधिरवाफ येजिजिए कम होता है किसने बहुँ सारे उपाइब होता है कभी भी मेरे आज तक देखा नहीं है लेकिन exception हो सकता कहीं भी HDL मैंने range की आगे किसी का देखा नहीं आज तक इसलिए होता नहीं सामनी रूप से लेकिन किसी condition में हो सकता है कि HDL बहुत ज्यादा हो जाएं तो आपको यह सब नहीं करना है बस इतना ही करना है कोई भी कुपाई नहीं है अब जिनको इस्टोन बार बार बनता है उनको एक तो चूना तो नहीं ही खाना फिर क्या करना है वह आप चाहें तो लिख लीजे एक मैडिसन मैं बताता हूं होग भी होता ना एबी तो बी पी आर बी ची आराइस दीपी ऊर बी इंक राइस इस बरबेर इस एक शब्ड है इसके बाद आगे एक और शुद है वटायरिस उसकी दूसरा ओल भी है वी यूल जी आगे लिख लेना है मदर टिंचर मदर टिंचर यह उसकी पुटेंशी है वो दुकान वाला समझेगा वो आपके लिए नहीं अब यह दवा लेनी है पंद्रे पूदें एक चौथाई का पानी गुद्गुना उसमें पंद्रे पूदें इस दवा की डाल दी है और दिन में ती का टीन से चार बार पीना है सुँभद उपर शाउमरागर चार बार अधिक से धिक कम से तीन करतें में लगातार एक से लिण महींने कभी-चार लगातार मेहले कभी दो थूवैख जा जाते तो जितने भी स्टोन हैं कहीं भी हो गॉल ब्रेडर में हो या तो किड्नी में हो या यूरित्रा के आसपास हो पूत्र पिंट में हो वो सभी स्टोट को डिजॉल्व करती है दिकाते हैं चौथाई पानी चौथाई कब वुद्गुना पानी तस से पंद्रे पूंदे चार बार लेना है एक से बेड़ महीने लगातार लेना दो महीने भी ले सकते हैं इस दवा का साइड इफेक्ट नहीं लगबंग मैंने देखा है 99% केस में दो महीने में ही सब तूट के निकल जा और उसके बाद एक दूसरी दवा जरूर लिख लेजे ये तो है जब तूट के निकल गया दुबारा भविश्व में कभी ना बने उसके लिए एक दवा लिख लिए क्योंकि बहुत लोगों को बार बार टेंटेंसी है स्टोट फॉर्मेशन एक बार तूट के निकल गया ब एच आई एम ए चाहिना और उसके आगे लिखना है बन ताउजंड एक हजार नमबर यह लिक्विट फॉर्म में तवा लिख लिए इसकी दो दो बूद सीधे जीप पर डाल दीजे सुबह दूपर शाम बस एक ही दिन में तीन बार दे दीजे फिर भविश्व में कभी भी भी बनेगा थे नहीं पहले बरबर इस लेना फूरा इस टोन आपका निकल जाए उसके बार आप चाहिना लेना है इंनान उस्टोन हाई नियो लेता है नहीं बड़ेना बिल्कुल नहीं ये गल्टी मत करिए गवार उसके बड़्यक्त семी डिंडस ले लिए वह ले फेले बर्बरीश लें स्टोन निकालना ही पड़े आ उसके बाद चाहिना ने फिर उसके बाद चाहिना कर सकते हैं एक ही दिल लेना है तीन बार लेना है दो दो ड्रॉप सीधे जीप पर डाले को सुबह दुपह शाम बरबरिस तीन महीने तो मैक्सीम हो गया एट्पोस्ट हो गया एट्लीस दो महीने एक ही दिल लेना है तीन डोज बस वो सफीशेंट है अभी मैं कुछ और दमाएं बताना चाहता हूँ आपको जल्दी जल्दी अगर आप करें तो कि समय बहुत ज्यादा हो रहा है अफेक्ट है लेकिन थोड़ा कम जैसे चुणे का इफेेक्ट्त है एक गुरुपए के बराबर तो चुने के पानी का एफेक्ट było स्पीज हो नहीं होगा पत्री ले चुने का पानी पी नहीं लेए पानी भी नहीं लेसा अभी मैं कुछ और जबाना चाहता हूं आपको अगर कुछ क्वेस्चन हो तो दो तीम मिनिट में आप कर लीजे अब तक जितनी बात हुई है कुछ जिद्यासा हो तो पूछिए जिए जी क्या बोला यहां कर सकते दोनों हैं दोनों मिक्स कर से अर्थराइटिस में अर्थराइटिस के आरा हुए अभी तक जितनी बात हुई उसमें कुछ पूछ नहीं हैं हां बहुत अच्छा सवाल किया जो पीली हल्ती है वो कैंसर के लिए और जो आपकी हरी हल्ती होती है एक वो आपके थ्रोट इंफेक्शन के लिए अगे मरते हैं थोड़ा जी इस पुझ आप उसको इतना ही कहिए कैंसर के लिए चलें वो स्पेश्ट उसकी जड़ इस्तेवाल की जाती है आप उसको इतना बोनिक लाई है वो पूछेगा किसके लिए मुझे कैंसर के लिए इस्तेमाल करना बस थोड़ा आगे बढ़ते हैं अर्थ्राइटिस पर चलते हैं अर्थ्राइटिस दो तरह का रुमेंटिड और ऑस्टिव दोनों तरह के अर्थ्राइटिस में एक मेडिसिन तो मैं पहले ही बता चुका हूं चुना जिसको आप कभी भी इस्तेमाल करें दूसरी मेडिसिन भी पहले बता दिया है लेकिन रिपीट करना नहीं हूं बेस्ट मेडिसिन अर्थ्राइटिस के लिए दोनों यह रिवेटिड है तो ओस्टियो है तो लेने का दरीगा बता जुका हूँ एक छोटा चमबच मेह दीगा दाना एक लास गरब पानी में रात को डालना सवेरे उटके पानी सिप सिप पीना दाना चबाके तो अर्थराइटिस पर और एक एक्स्ट्रा मेडिसिन अप में बताने जा रहा हूं अर्थराइटिस के लिए ऐसे अर्थराइटिक फेशंट जो टूटली बैट रेडिन हो गए 40 साल से उनको तकलीफ है कोई बोलेगा 30 साल से तकलीफ है किसी को 20 साल से तकलीफ है और ऐसी कंडीशन हो सकती है कि वो दो कदम भी ना चल सके हाथ भी नहीं हिला सके इतना दर्द उनको होता है तो लेटे रहते हैं बैट पे करबट भी नहीं बदल सकते हैं उस कंडीशन के लिए जिनको बहुत पुरानी अर्थराइटिस है 20 साल, 25 साल, 25 साल उनके लिए एक स्पेशल मेडिसन है जो उसी के लिए काम आती है वो एक पेड़ से बनती है एक पेड़ होता है उसको हम कहते हैं हार सिंगा पारी जन संस्क्रिप में उसको पारी जन कहते हैं हंदी में हार सिंगा उसमें सफेद रंग की फूल आते हैं और नारंगी रंगी तंडी सफेद रंग का फूल टोटा होता है नारक लिवेंडी होती है फूल में बहुत तेज खुश्पू आती है रात को ही फूल खिलते हैं सुबह जब आप उठेंगे तो वो जमीन में गिरे हुए मिलते हैं वो है पड़ी चाहिए वो है हारसिका रही है हारसिका रही है पारिजा कुछ ऐसे हो सकते हैं दो-चार परसंट लेकिन जादा गिल जाए और ध्यान यह रखिए कि रात को फूल खिलते हैं खुश्पू बहुत देज होती हैं दूर तक आती है डंडी हमेशा उसकी नारंगी होती है इसके पार्ट उसका और इंज होता है औ पजीज दाओं आप छावल में क्यों डालने हो तो मुझे नहीं मालूम है आप इसके पत्ते लेजीए यह पेड़ पत्ते छे से साथ पत्ते लेना है एक बार नहीं और उसको पीष ना है पत्थर को पीस लीजे थोड़ा पानी लाल के पिस गया तो एक किलास पानी में वो म लिला के पीसा हुआ चट्नी मिलाके उसको बॉयल करना है, पानी को और इत्ना बॉयल करना है कि पानी आधा हो जाए। काड़ा बन गया है, अब यह जो काड़ा बन गया है इसको ठंडा करके पीना है। और ये सबेरे ही पीना है तो इसलिए रात को बना के रख दीजे सुबह उठकर इसको खाली पेट पीलिजे और पिला दीजे जिनको भी पुराना जोडों का दर्द है दस साल हो गया बीस साल हो गया पंदरेट पचीस साल हो गया आप बहुत तकलीफ है चल नहीं सकते हैं तर और नहीं सिक दो प्रेंकर देना फिर और तीन महीने दे देना मैंने इसमें देखा है कि ज्यादा तर केस एक से जिड्र महीने में छी ठीच ईजा था तो बहुत रेर केस जितको लेना वी आपको बहुत अच्छा है तो अब आप ये दूसरों को बता ही अच्छा इसको आप अर्थराइटिस में यूज करिए जॉइंट स्में में यूज करिए इसका और एक यूज है जो थोड़ी देर पहले बात आ रही है अगर आपको डेंग्यू हो गया अब डेंग्यू में बुखार कही बाद चला जाता लेकिन दर्द नहीं जाता है उसमें भी इसी को इस्तेमाल करें इसे तरीके ना हाँ इसी तरीके बस इतना है कि डेंग्यू के केस में 15-20 दिनी लेना पड़ेगा अर्थराइटिस में तेड़ दो महिने तक लेना पर सकता है उसमें नूर्मल पर सकते सचेल्व तो मिश्चनल इसे सफीत गोड़ेगा उसमें खता है ओंतो हूंती कि पारिखा उंतल ही तो इसमेरम पर ᡟो आजने आगें अजया है, खरगलो चूने में से खीए तो यह तो चूने से खीख होस्या है। सिर्फ चुना, तो इसको फिर रिपीट कर देता हूं, हार सिकार का पेड़ है, उसको पहचानना है कि सपे फूल छोटे, नारंगी रंडी, फूल की खुश्बू बहुत है, रात को फूल खिलते हैं, सबेरे जबीन पे गिरे हुए बिलते हैं, इसके पत्ते को भी पहचानना बहुत आसान है, इसके पत्ते को आप छुएंगे तो काटे जैसे चुपके, नहीं मिलेगा, कोई नहीं रखता, ये तो जहां पेड़ लगा है, वहीं मिलेगा, तो आप इसको घर में लगा लो, ये जो नरसरी वाले लोग हैं, उसके से पौधा लिया हो, दो चार पांच र कहीं भी हो जाता, इसलिए लगाने में प्रॉपर, तो लगा लो, नहीं तो ढूड़ लो, पटियाला में कहीं में कहीं तो मिल जाता, ये गुरुपरिट भाई से पूछ लेना ये बताने, अब आप इसको ध्यान रखना है, वह ये पिसके फूल नहीं लेने है, पत्ते, छे हो जाएगा फिर उस पानी को ठंडा करके पीना यह को भुरा फ्रोसीप हर भाड हो रात को बना के रख देना सबेर ले लेग knights करना लात एक बार रहा को डनदिया सबेरन नहीं करते अब इसमें आप यह करेंगे फिल्टर कर करना या बिना फिल्टर कर तो जल्दी परिणाम है फिल्टर करके पिएगे तो परिणाम हाईगा लेकिन थोड़ा देन लगाई देजिए पेशन्ट मैडिसन ले रहे हैं रोकने रिट लेगे हैं इसको देगी एक परसेंट है इसके एक आज तक पेशेंट मुझे यह नहीं बोला कि मुझे इसका हाँ यह एडिशनल है और एक्सक्लूजिव है इसको लेने के बाद कुछ लेने की जरूरत नहीं पड़ती ना चूना ना मेंधी का नावा इसको ले सकते हैं और जितने तरह के आपको बीमारी आती है बुखार जिसमें जोड़ों के दरद आ जाते हैं किसी भी तरह का बुखार जिसमें जोड़ों का दर्द आ जाए और जल्दी ठीक ना हो उन सब में आप इसको यूज़ करें नहीं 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 जी यह तुनी स्ट्रॉंग दवा है कि यह अकेली ही ली जाती है दूसरा सारे इसके अफ्राइट्स के लिए नहीं किताब में देया हुआ है कि सुन्द मेतिदाना अस्वरंदा हम जरूर लीजें मेरा ये कहना है कि जो किताब में है वो तो आपको मालूमी है मैं तो वो बता रहा हूँ जो किताब में नहीं है आपके पास नहीं बिल्कुल नहीं एक बार में आप समझ लीजे ये एक्सक्लोजिव मेडिसिन है तो अकेली ही ली जाए इसके साथ कुछ भी लेंगे तो तकलीफ हो जाए और एक बीमारी में इसका इसका इस्केमाल कर सकते हैं आरे फैक्टर जिनका भी प्रॉब्लमेटिक है और जाए परकताब कोई चांस नहीं है नीजॉइंट्स आपको रिपलेस करने ही पड़ेंके तो जिनके नीजॉइंट्स रिप्लेस करने की नौबत आ गई हो थाए हो यह कुछ हैंने निकालके नागाने पड़ रहे हो इख जसा प्ड़ों सब के लिए हैं कभी भी मेरा आपको कहना है कि नी जौइंट्स को replace मत करने कितना भी अच्छा doctor जो है कितनी भी बडी guarantee पर कभी भी मत करने उसको आपके पास जो है उसी को रिपेर करके काम चलेगी हमारे देश के प्रधान मंतरी श्री अटल जी ने ये प्रयास किया नी जॉइंस का रिप्लेस्मेंट हुआ अमेरिका के बहुत बड़े डॉक्टर ने किया आज उनकी तकलीफ पहले से जागा पहले तो थोड़ा बहुत चल लेते थे अब तो चलना बिल्कुल बंदो गया है कुरसी पे ले जाना पड़ता अब आप सोचो जब प्रधान मंतरी के साथ ये हो सकता है तो आप तो कॉमन की पोलिस है इसलिए बड़े बड़े डॉक्टर आते हैं अमेरिका से है और हर साल यहाँ केमप लगाते है और इन केमपों में भीड़ उपड़ती है नी रिप्लेस कर लो ये रिप्लेस कर लो ये मत करिये आप बगवान ने जो दे दिया है उस पे भरोसा रखिए उसको रिपेर कर लीजे पैसे पागवन्ड कभी मत करिये कि मेरे पास पैसा है तुम्हें क्यों नहीं कर सकता पैसे से दुनिया में सब नहीं होता जो हो जाता तब तो ये दुनिया ही दूसरे तरह उनको मालूम था लेकिन उनके सहयोगियों ने चलने नहीं दी वो चाहते नहीं थे कि ऑपरेशन हो लेकिन उनके आसपास के लोग थे उन्होंने का रहे अगर अमेरिका का डॉक्टर है इतना अच्छा है मैसा है इतना इसा सबके दिमाग में तो भूत गुसा हुआ ना अमेरिका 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 की यह अच्छछी है अप्वों अमेरिका खुद भिकारी है इसारी दुनि MX तो ये दिमागा फितूर हटाए लिया जिया इसके पास 8-10 बड़ी डिग्री तऊ बहुत बड़ा ग्यानी हो जाएगा बिल्कुल जरूरी नहीं ग्यान का डिगरी के साथ कोई लेना देना नहीं है कोई रिष्टा नहीं हो सकता है किसी के पास बिल्कुल डिगरी ना हो आपके गाउं का साधारन वैद दे हो वो कैंसर मिटा दे आपका और हो सकता है बड़ा डिगरी वाला आपकी जान निकाल ने इसलिए नॉलेज को सम्मान करिए डिफियों के पीछे मत भागिए इतना पागल पन हम में आ गया है कि थोड़ा सा ऐसी डिगरी जो हमें भी नहीं समझती है फर सी एच एम डी एच आपको खुद कुछ नहीं मालूम है कि इसका मतलब क्या होता है आप लगे हैं उसके पीछे के तो बड़ा डॉक्टर है फीस भी जादा लेता दवाएं भी बहुत लेगता ये चक्तर छोड़िए क्योंकि सिंपल मेडिसिन हमारे आसपास में जो उपलब्द हैं वो इतनी इफेक्टिव हैं जो कोई दूसरी कॉम्प्लिकेटिव मेडिसिन ये ये जैसे बने उन वाणते ने काम करते हैं है फुर्द में बोड़ीज और है जो कि रयाएं कि बात करें कुछ हैं ये जना फ़िए हैंने जो हमारे घर नाव ईस्सरुट हैं अस्तमा बुए गया लिया, सल्दी, खासी, जुका, ये तीनों एक ही केटेगरी में रखीर जे, एक ही केटेगरी की मेड़िसन है, इसके लिए अपने रसोई में क्या-क्या है, इसके लिए अपने योग सिंपती से पूरे हुआ है, कि रोय की दंदी साथ हिं, साथ तुल्ची के पते, साथ नीम के पते, एक टुट्की जमैट, इसको आदा के लिए पानी में वाल करके थाफ रह जाए, इसको आजे प्रिवेंटिव ही ले सिखें, नहीं, ये प्रिवेंटिव हैं ये क्योरेटिव है, हम तोड़ा आगे बढ़े हैं, सर्दी, खासी, जुकाम, ये तीन अदरक कोई दूसरे नाम में सोंट कहते हैं, अदरक सूख जाता है, तो सोंट हो जाता है, अदरक सूख जाता है, तो सोंट हो जाता है, तो अदरक या सोंट इसकी बेस्ट मेडिसन है, दूसरी बेस्ट मेडिसन है, वो हल्दी है, तीसरी बेस्ट मेडिसन सर्दी, खासी, ज पांच भी मेडिसिन सर्दी खासी जुकाम की दाल चीनी, मुनक्का अलेग है किश्मिश अलेग है, फिर से बदा है दाओं, सबसे अच्छी दवा है अधरक है, दूसरी हल्दी है, तीसरा चूना है, चौती दाल चीनी है, फिर किश्मिश है, और इसमें आप बैथी दाना भी यूज कर सकते हैं, इतनी दवाएं हमारे रसोई में हैं सर्दी खासी जुकाम के लिए, और इसके साथ कुछ कॉप्लिमेंटरि मेडिसिन के साथ Looks करके यूज करते हैं, वो है काली मिल्च, तुलसी का पत्ता, यह कॉप्लिमेंटरी है, जीन मेडिसिन है अधरक, जीन मेडिस सिने चूना उसके संद्ड कॉम्भी मेंट जी है उसमें से एक है तुनसी उसमें से एक है डाल जी नितालीमिन्ट कालीमिन अब इनको यूज कैसे करना है यूज करने का तरीका अद्रख है उसका रस निकाल लीजिए अद्रक रस को निकाल लीजे और इसमें थोड़ा शहद मिलाके हल्का गरम करके पी लीजे ये एक तरीका दूसरा तरीका है अद्रक का रस निकाल लीजे उसमें तुलसी का रस मिला लीजे और हल्का गरम करके शहद मिलाके ले लीजे वो दूसरा तरीका गरम करने के बाद ही शहद मिलता है शहद मिलाके कोई चीज गरम नहीं कर सकते अगर शहद नहीं है तो गोड़ ले लीजिए गोड़ भी चलेगा अब दोस कितना लेना है? एक पार में एक चमच से जादे नहीं सम बिलाकर एक चमच अब आप खुद दिसाइड कर लेना सब मिलाके एक चमच अदरक का रस, तुलसी का रस और शहद टीमा मिलाके एक चमच सुबह सुबह ले लीजे खाली पेट बहुत अच्छा है एक बार दुपैर को भी ले सकते एक बार शाम को होगी तो उसमें बीपी नहीं बढ़ा होगा, बीपी नहीं बढ़ाता है, यह जुड़ाट कर दूसरा कोई कार्यों को इसी तरह से सल्दी खासी जुकाम में हल्दी का इस्तिमान कर सकते हैं, हल्दी को सबसे अच्छा तरीका है खाने का दूद में मिला है, जो हजारों साल से इस देश नहीं इस्तिमान बढ़ा है, दूद में मिला है, और मिला uğर 보여श्य को बॉइल करना पड़ता है दूँद को फिर उसका असर आता दूसरा तरीका है कि अगर दूद उप्लक नहीं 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 मट डाले बिना भूर के खाने की कोशिश करिए हो जाए तो अच्छा बिल्कुल ना जाए तो देख लीजे थोड़ा बहुत अगर किसी कारण से दूद भी ले सकते या दूद उप्लक नहीं तो पानी में भी बॉ दूद में ले सकते हैं और हैं जी मात्रा हमेशा चौथा ही चमच सर्दी खासी जुकांट इससे जावा कि कच्छी हल्दी मिल जा तो और भी अच्छा है छोटे टुपड़े करके दूद में बॉइल कर लीजे उसे और इसी हल्दी को और इक बीमारी में इस्तेमाल कर सके है तेख ओलए कि तॉंसलाइटिस यह बच्छों की जो वीमारी है न तॉंसे उसमें इसको इस्तेमाल कर सबदी टॉंसलाइटिस की टॉंसलाइटिस में अग्सर क्या होता जब बी बच्छे को होगा आफ दोक्टर के पास्जा जी इमीडिएट कहेगा ऑपरेशन करा दो काटक कि निकल दो ऐसे समस्का जैसे भालतु दे दिया बगवान में एक आज कल के एक तो डॉक्टर माताओं को बोलते हैं कि अपना गरभाशे काट के निकलवा दो और यह दूसरा टॉंसिलाइटिस के लिए बोलते हैं यह दोनों ही अगर आपने निकलवा दिये तो फिर बगवान भी आपकी मदद नहीं कर सकता यह जाने एक बार बच्चे का टॉंसिलाइटिस का आपने ऑपरेशन करा दिया और कट के निकल गया फिर जिंदगी बार उसको ना कोई दवा काम आएगी उसको उस तकलीफ के साथ ही जिंदा रहना पड़िए इसलिए यह गलती कभी मत करी अ पाने बहुत पुराना हो गाए एंथ तो हल्दी को सेधा इस्तेमाल करना ना दूद में ना पानी में सीठे लविस्ते इस्ते मअर निये कैसे नॉन में बहर लिए और मूँ जितना फुल सकता है उसमें अंदर ले जाके चमंद चोड़ दीजे दैजा इने हुच्च नार के अगर टॉंसलाइटिस क्रोनिक है तो एक्यूट है माने हाल फिलाल में हुआ है पंदर वीज दिन महिना दो महिना तो आप उसी तरह से दूद में लीजिए इसको या पानी में लीजिए बच्चे डोत अच्छे किता हलती पौनी है जी तब पिना मिखे दोता पिंदे ने मिश मिश्री पाई जाएगा मिश्री दे दीजिए चल जाएगा सब्सक्राइब पानी नहीं पीना है वो लार के साथ अंदर जाएगा पानी उनको गंटे बर तक नहीं देना और इसमें थोड़ा एक और दूसरी विमारी इसी से जुड़ी थ्रोट इंफेक्शन गले में खराश हो गई और गले में किसी तरह का इंफेक्शन है गला बैट गया है तकलिफ ऐसी है पानी भी पीने में तकलिफ हो रही है आपकी लार में गले में भी तकलिफ हो रही है इ सबके लिए यही हल्वी इस्तेमाल करना है दूद में घी के साथ हल्वी, दूद और घी घी माने कायगा हिल्वी, एक ग्लास दूद रहेगा चोथाई चमज हल्दी रहेगा एक चमज घी रहेगा यह दीनों को मिक्स करके बौई करना है बॉई करके खूब गरम-गरम चाय की तरह से की शाम कोई कापी है इस वाइजी फिर से रिपीट करता हूँ एक किलास दूद्ध चौधाई चमच छल्दी एक चमच घी घी माने का आएता इसको एक दूसरे में मिलाके खूब बॉई करिये और इतना गरम हो चाय जैसा और चुस्कियां लेके पीना सिम्ट करके नहीं नुक्सान तो कुछ भी अच्छा बलावी पी सकता बस मात्रा हल्दी की थोड़ी कप कर दीजिए है जी शुगर माने चीनी में चीनी को तो विदा कर दीजिए थोड़ा बुड़ ले लिया तो चलेगा चीनी तो छोड़ी दीजिए तो भी निकल जाएगा और जुकाम के लिए मैं और एक दवा बता चुका हूँ जो पहले से आपको मालूम है चूना चूने को इसी तरह से जैसे पताया हुआ है आप यूज कर लीजे तो जुकाम की कर देगा या कि logic आतंब चलो energy पे Oscar जो है उसकी आपके घर में जो सबसे अच्छी दवा है वह एक ही उसका नाम है गाएका गी देशी गवाएकreich कि कि आपने थोड़ी और पहले बहुत आतीया बार बार चीके औ हैं कि द्रुकE A रएए बार बार जुकाम हो रहा है तो एलर्जी ही है समझ लीजे और इसी से जुड़ी हुई और एक बीमारी है स्टॉफीलिया वो एलर्जी का ही भाई है ऐसा समझ लीजे इन दोनों डिसीज में बहुत अच्छी जो मेडिसिन है हमारे पास वो है देशी गाए का घी इसको क्या करना है नाख में डाले के सोना है एक एक बूंद देशी गाए का घी रात को सोते समय दोनों नाख में डाले के सोना है हलका गुनगुना करना है हलका गरब करना है तब ही नाख में जाएगा और डालने के बाद ऐसे खीचना फिर सो जाना है लगातार पंद्रे बीस दिन अगर आपने किया तो चालीस साल पुरानी भी अलर्जी ठीक कर देता है गहीज की तुलना किसी से नहीं हो सकते हैं तो आप इसको इसको इस्तेमाल बरे और यह क्या काम कर देता है घीजिनको नीथ नहीं आती अच्छी उनकी बहुत नहीं आई गया अच्छी हैं जी सर्सों का तेल मुझे नहीं मालूँ उसके जो चीत मैं नहीं जानता हूं उसके बारे मैं नहीं कह सकता मैं जो जानता हूं और खुद करता हूं पिछले बारे साथ से वो ही कहां देशी गायका घील हलका गरम करके नाक में डाले के सोना तो एलर्जी खड़म करेगा भी ठीक कर देगा और क्या क्या ठीट करता है रात को जिनको नीद नहीं आती अच्छी उनकी नीद आएगी बहुत अच्छी खरागे की बिल्कुल बंद्ध की दिन में हैlar दूसरा दिन नहीं लगता पहले दिन में बंद entrevist कर देगा कुज था बिल्कुल ठीस चिस ळियर थ बहुत लोग मूँ खोल के सोते उनका मूँ बंद करा देगा यह वो बंद करके ही सोई नहीं कुछ नहीं मिला सिंपल कायगा बस हलका गरम करना ताकि डल जाया से और यह क्या क्या कर देता है इस पंद्रव 20 दिन कम से कम तीन महीने अधिक से अधिक और यह क्या क्या कर देता है यह सबसे अच्छी दवाह देशी गायका की यह ब्रेंट के हर वुस्स हिस्से तक पहुंच जाता है जहां कोई नहीं पहुंच पाया आज तक ना डॉक्टर पहुंच पाया ना कोई मैं कर सकते हैं आपको इससे नुक्सान कुछ नहीं आएगा यह पकर की फाइदे इतने हैं इसके क्या होगा एक दो दिन आपको नाक से सारा रेशा गिरीगा एक दो दिन वो सब कच्राइगी जमा है वो निकाल देगा ये शपाई करता इसकी प्रॉपरटी है क्लिंज़िंग तो यहां सब जुकाम अगर बलगम जिसको आप कहते हैं कम वो सब निकाल लेता है यह दो दिन निकालेगा फिर उसके बाद इतना रिलेक्स हो जाएंगे आप कि आप इसको भूल नहीं हुआ इसलिए मैं बार बर कह रहा हूं देशी गाय का घी हां है एक मिनट टेक मिनट आपने बढ़ी अच्छी बात कहिए सुन लिजे सा अगर तीन चार साल पुराना है तो गी नहीं अपरुत है और दस साल पुराना है तो उससे भी अच्छा गाएगा देशी की जितना पुराना होता जाता है कीमत उसकी उतनी बढ़ती जाती है वेल्यू उसकी उतनी बढ़ती है है जी बजार में नहीं मिलेगा कोई व्यक्ति जो देशी गायव पालता होगा उसके पास मिल जाएगा जिनका रेश्मा गले में मिलता है वो भी जी इसकिन का प्रॉप इसकिन पर अभी आ रहा हूं थोड़ी देव अभी बात चल रही है स्नोफीलिया की बात चल रही है नकसीर की नकसीर आप समझते हैं नाक से खून आ जाता है उनकी भी यह बेस्ट मेडिसिन है देशी गायव प्रॉप जाता है उनको बोल सकते हैं मुझे मिल ले अपनी रिपोर्ट के साथ थोड़ा आगे बढ़ते हैं नकसीर की बात हुई ना कई बार गर्मियों में खून गिलता है कई बार वो इतना गिलता है कि परेशान हो जाते हैं लोग तो यह घी डालना शुरू कर दीजे खून निकलना तुर क्लाट करता है एक तरफ खून निकालने में मदद करता है जमा हुआ खून और इक तरफ नए खून को जमा देता है दोनों इक वालिटी इसमें एक साथ है बता रहा हूं अभी पहले बात चल रही है नाक कि अवाप मीचे पहुच लेगों अगर तो आप इस घी को आप इस रूप में इस्तिमाल कर रहा है बहुत अच्छा है मेरा यह कहना है कि यह कैसे उपलब्द होगा मान लीजिए तो मेरी आपको एक छोटी सी सलाह है अगर आप मानें तो आप आट-दस लोग मिलकर आट-दस गाय कृदी देश की गाय कृदी जिनके भी घर के सामने थोड़ी और मैंने कई धरों में कुद्ते देगी कुद्ते रखे हुए गाय रखने में क्या प्रॉब्दू कुद्ते से तो अच्छी ही है हर समय जहां देगो कुद्ता पाउँ उठाके कई भी शूशू कर देगा गाय तो ऐसी नहीं तो गाय रखने के फाइदे सबसे बड़े हैं अच्छा आप नहीं रख सकते तो और एक और सज़ेशन देता पट्याला के आसपास के कुछ गाओं के किसानों के साथ आप दोस्ती करें और किसानों को कहिए कि देखो मैं गाए आपको देना चाहता हूं खरीद की दस बारे हजार की देशी गाए आती है किसान को को तुम तुम तुमारे गर में रखो इसका दूद मुझे देना और गोबर और मूत्र तुम लेना कि उसके खेद में काम आए दो बता रहा हूं उसका लाखोड रुपए का यूरिया निए पी का घर्चा यह बचा देटे का तो तुरुन तयार हो जाते क्योंकि हमने ऐसा बहुत जगे किया बहुत जगे भारत में बहुत जगे किया जो गाए नहीं रख सकते उनके पास काली गाय तो बहुत ही अच्छी है ना मिले तो सफेद लेलो लाल लेलो बस देशी लेना में देशी के पीछे जो कंदा होता ना वो बहुत हुचा होता वो ही एक पहचान है उसकी तो देशी गाय रखे आप क्या कर सकते हैं घी आपको उपलब दो जाएगा दूद आपको सबसे महतु की बात जो मैं कहने जा रहा हूं मूत्र अपलब दो जाए जो कैंसर में काम आता है और कोई दवाही नहीं है कैंसर और गाय का मूत्र सिर्फ कैंसर में काम नहीं आता है गाय का मूत्र हर उस बीमारी में काम आता है जितने नाम में अभी तक ले चुका हूं आप तो गुवान का दिया हुआ कुछ ऐसा है जो हर बीमारी में काम को जाता है जहां कोई दवा काम नहीं करती सब फेल हो जाता वहां गुव मुत्र में हम जब जाते तो रिजल्ट आगे इसलिए इस गुव मुत्र को आप साधारण मत समझें यह दूद से जादा किमती जिनको गाए के मुत्र का पता चल गया है उनके गाओं में दूद दस रुपई लीटर है मुत्र 50 रुपई लीटर दूद से महना मुत्र है क्यों दूद को बोनस मानते हैं असली मूत्र हैं और गाय मुत्र के लिए पाली जाती है आयो वेट में गाय का जितना वरणन है वो मुत्र के लिए और मेडिस्नल है वो गाय का बाली हर बीमारी में आप इसको इस्तिमाल कर साथ मैंने जितनी दवाएं आपको बताई हैं अब तक इनको एक तरफ कर दीजिए और गोमुत्र को एक तरफ कर दीजिए सब बराबर कर देजिए अगर तराजू का पड़ा आपके पास है तो सारी दवाएं जितके मैं नाम बोल चुका हूं मैंतिका जाना और ये और ये ये इक पल्ने में रख दी कि गोमुत्र दूसरे में बराबर है दारू की लेते हैं तो उसमें क्या तकलिए ये बांगे पीलिजे कि मैडिसन है एक दो दिन आपको तकलीफ होगी पीने में उसके बाद तो बिल्कुल क्लियर होता है अब इसमें क्या क्या ठीक कर सकते हैं वो आप लिख डालिए गोमूत्र रूपर लिग लिजे बीमारियों के नाम बता जेता हूं हर बीमारी में ये अभी थोड़ी देर पहले आपने वबासीर की थी बेस्ट मेडिसन है गोमूत्र कितना भी पुर किसे के दॆ भी बावासीर होगी दो इसोरी अभी बादी यर खुनी दो नौन वे बावासीर ही बावासीर की बेस्ट मेडिसन है जिसको फिश्चुला शुचियों बावीमारियों की थी बियारों फिश्चुला bum鉄塔 सकी आप बयारी आप बाशी बाश जड़ों क्यों किर्षा हाई ब्लड प्रेशर की बेस्ट मेडिसें है हर्ट अटेक रोकने की बेस्ट मेडिसें कैंसर के पचास-पचास लीटर है और आपको शाय सुनके हरानी होगी लेटिन अमेरिका के देश सिंद से गाई ले लेके जा रहे हैं ब्राजील में मैकसिको में चिली में कोस्टारिका में कोलम्पिया में ये पांच और अरजेंटीना में छे देशों में सारी गाई सिंद की हैं वो यहां से लेके जाते हैं एक गाई लेके जाते हैं उसके साथ एक सार लेके जाते हैं और उनकी फिर बहुत अच्छी देखवाल करके तीसरी नसल जब आती है तो उसको एक करोड का वो किसी को भी बेचते हैं एक करोड का क्वालिदी क्या भी है उसका जो मूंत्र हो जाता है वो इतनी effective medicine हो जाती है ब्राजील में एक-एक करोड रुपई की सिंदीग आए एक-एक करोड दूद साथ लीटर सत्तर लीटर 80 लीटर 90 लीटर तीन आदमी लगते हैं निकालने वाई हैं और मशीन से निकालने नहीं देत हो देशी गाई की विशेषता मशीन जरा भी लगाई तो आपको नहीं छोड़ेगी थे हाथ से निकालना परता है क्योंकि वह बहुत sensitive कानी यह जरसी गाई को तो कुछ sense ही नहीं है हाँ देख लो ना बैट गई तो बैट गई खड़ी हो गई तो खड़ी हो गई जरसी और देशी गाई के सामने उसके बच्चे को हाथ लगाके देखो मार डाली गया ऐसे बहुत सीधी है लेकिन उसके बच्चे को कुछ हाप predicted किया तो आपको छोड़ेगी नहीं तो शेर को नहीं चोड़ती आपको क्या चोड़ती जंगल में कभी देख लो देशी गाई अपन सबसे विचित्रता क्या है या ख्वाल क्वालिटी है उसकी बहुत अच्छी बात उसमें है कि उसके शरीर में पीछे कंगा जो है न ऐसे तरह वो उसका डिश एंटीना है वो क्या करता है सूरी से निकलने वाले रेडियेशन को रिसीव करता है आप जानते हैं सनलाइट में अ उसके खोन में मिलकर एक हर्मॉन बनता एक क्यमिकल डवनब उता है वो कैमिकल उसमें यूनिक है जो दुनिया के किसी जानवर में बने और वही यूई है जो हल्दी में है जिसका नाम है करक्यूमिन इसके मौतर को दुनिया में सबसे अच्छा मधा है तो ब्राजील वाले इसके मूत्र से दवाएं बढ़ाते हैं और वो डॉलर कमाते हैं गाये उनके पास नहीं हैं तो सित्न से खरीब ले जाते हैं पंजाब पंजाब माने पाकिस्तान का पंजाब वहां से खरीब ले जाते हैं क्योंकि सबसे अच्छी गाया भी वहीं बची हैं तो वहां से लेके भारत में भी थी ये सब, लेकिन बटवारा हो गया, तो सेदा अलीज में पाकिस्तानी चला गया, तो मेरा आपका कहना है कि आप से पाकिस्तान कोई बहुत दूर नहीं है, आप भी एक काद ले आओ, और लाके उसके साथ एक बैल भी ले आओ, फिर उसकी नसल तयार होती थोड़े दिन में, दस-पीस साल में इतनी गाए हो जाएगी कि सबको उसका दूद, सबको उसका मूँ कि सबको घी मिल जाएगी, और एक काम आप करा दो पंजाब, यहां पर अकाली दलिके आप बेठे हैं, एक काम ये करा दो कि पंजाब में गाय खटना बन करा दो, सबसे जादा गाय कटती हैं यहां देशी गाय कतल खाने उसके बने हम पालते हैं आगे बढ़ते हैं कसा ही ले जाके कार देखा और उसका मास अब गाय का दस वारे हजार उपए से जादा का नहीं बिगता और वही गाय अगर जिंदा रहे तो 20 साल जीवित रहती है 40 लाक रुपए क पंजाब के लोगों का दिमाग कुछ घूंग गया है वो जरसी लाके और सरकार भी उनको कहते हैं पैसे लेलो जर्सी लाओ, वेक वाले कहते हैं लोन लेलो जर्सी लाओ, ये अंग्रेजों की सारी चाल थी जर्सी गाये लाना, क्योंकि अंग्रेज खाते थे गाये का मास, और जर्सी गाये में गाये का मास, मानु मास जादा है, दूद के लिए ग मनश्र से ज़्यादा गाये हैं, आपको मालू है? नमबर ओफ सिटीजन्स एक तरफ है गाये, उससे ज़्यादा है उनके पार, फिर भी डेन्मार्क का कोई आदमी एक बून दूद नहीं पीता, चाहे भी पीते हैं तो काली पीते हैं, जब मैं उनको पूछता हूँ, क्यों न गाये बिखवानी हैं, और इनकी जगे देशी गाये लानी है, वो शुरू कॉन करेगा, आप करो, और मैं आपके साथ गाओं गाओं चलूगा, लोगों को ये समझाने के लिए, समझ तो आएगी, ऐसा तो है, समझ आएगी, फिर उनका एक ही सवाल है, जब उनका एक ही सवा हैं, पाकिस्तान से, जो कम दूद की चाहिए, वो तो भारत में भी है, भारत की भी देशी गाये 10 लीटर, 15 लीटर, 20 लीटर, 25 लीटर तक आराम से देखी, अब बस एक और जानकारी आप से मुझे शेयर करनी है, कि गाये का दूद जो जादा हो गया, दूद जिस गाये को बैल बनने के बाद ताकत कम होते हैं, और जिस गाये का दूद कम है, उसके बच्छडे बहुत मजबूत बैल होते हैं, ये भगवान का नियम है मेरा ने, जिस गाये को दूद जादा होगा, उसके बच्छडे बैल तो बनेंगे, लेकिन जादा बजन नहीं खीच सकते, लेक टूर्ट इसे लिए इसाब निकाला था कि इसल पर capital जाना से जादा 10 साल चलेगा उसब साल करेंगे तो 20 साल चलेगे 20 साल के एक का करेंगे का ट्रूल दुनिया में डीजल परेट्रोल जितना है वे हो 20-20 साल में खतम होले तब बैल ही है जो आपकी कार को खींच के ले जाएगा और इस पर एक फाइदा होने वाला है कि यह जो गाई का गोबर है ना गोबर बहुत अखुत है यह जैसे बूत रद्वत है वैसे गोबर बहुत है गाई के गोबर में वो सब क्यमिकल हैं जो अच्छी खेती करने के लिए जरूरी और गैनिक फार्मिंग जिसको आप शेटी ना उसको कहता हूं जिस खेती में जहर नहीं डालना यूरिया डियेपी उसको करने का एकी तरीका गोबर त मैं 15 साल से मेरे खेत में गोबर डालता हूं मेरा गाउं में जनम हुआ मेरे घर में खेती होती है 15 साल से हम गोबर डालते हैं गोबर के साथ गाए मूतर भी मिलाके डालते हैं इतनी जवर्जस्त खेती होती है कि सब दूर दूर के लोग देखने आते हैं हमारे गाउं में ज डालते हैं उनको एक एकड़ में 90 तक होता है नाइंटी मीट्र टन है और दूसरों का गन्ना होता है आठ फिट नौ फिट हमारा गन्ना होता है 14 फिट फंद्र फिट है दूसरों का युडिया डियमी की गन्ने की रिकवरी है सब चीनी मिल वाले परेशाने हमारा गन्ना लेने के लिए हम किसी को देते ने क्योंकि हम उसका गुड़ बनाते हैं और उस गुड़ में भी जहर नहीं बाहुते हैं उसको दूद से साफ करके वो गुड़ बनाते हैं वो गुड़ हमारा बजार में 70-80 रुपए किलो जाता है और व्यापारी एक साल पहले एडवांस दे देते और कहते हैं जी अगले साल किसी को मत लेना मुझे ही देना मैं उन व्यापारियों को पुछता हूँ बहुत गुड़ है ले लो तो उनने का आपका गुड़ हम अंतर अश्री बजार में डियों सरू पर किलो बेचने इंट रखेंस तो एक ही जैसी है हम सब इंसान भी एक जैसे हैं दो आंख मेरे एं दो कान मेरे दो आप पस इतने हैं कि थोड़ा जैंसिक ही और थोड़ा एंटेयों हुट औरfre tech scientiaal disability और उत्र से दभाएं कैसी बनाना जो जो किसान में सीखा सब लखपती हो गए एक भी किसान अभी बैंक का करजदार ने सब बैंकों को करजा दे रहे क्योंकि खर्चे सब के घट गए और आमंदनी सब की बन गए गाय में इतनी ताक है मुझे अब बच्पन का याद आता है मेरी दादी मा मुझे कहती थी अब वो जीवित नहीं है वो कहती थी गाय के गोबर में लक्षमी का दिवास पहले तो वो कहती थी 33 करोड देवता है तो मेरे तो दिमाद में नहीं बचपन में गोमय वसतिलक्षमी गो मूत्रे eujjjmanin तो से मिलंद्थ समझ सब्सक्क पता चल गया कि गाय के गुजब को जब खेट में डालते हैं 90 वीट्रिक कंटन होता है तो लक्षमी आती है और गौहरं के गोवर को कहिजब में डालते हैं कुनक बीज़ते हैं तो धन गार कर फर्षिस कुंटल तक कानक आता है दान बीजते हैं 29-37 कुंटल दान आता है, कबास बीजते हैं तो 7-8 कुंटल कबास आती है, सब्जीयों की खेती करें तो एक एकड में हर दिन कम से कम 5 कुंटल सब्जी तूटती है, इतना फाइदा है गोवर की खेती करने का, तो आप भी करो, अब आप में से किसी के पास खे जे खेति करने का फॉर्मुला एक एक लखेत में थे एक लखेत मेंकत पन्दरह दिन का गोवर गयगा पंदरह दिन का मूत्र कि दोनों मिला आए और उसमें देढ़ दो किलो गुड़ डाल देना भुड एक ड्रम में बला 뭐가 दिए प्लासिक का हमें प्लास्टिक के द्रब में 15 जितना मुले वो सब एक ड्रम में मिलाना और देड़ दो किलो दाल का आटा डाले कोई भी दाल, मुं की दाल, नसूर की दाल, रेर की दाल, तुर की दाल, चने की दाल, मा की दाल, कोई भी दाल का आटा, एक देड़ थी, चने की दाल का आटा मने बैसे, तो ये डाल के पंदर दिन रख दे रहा है, पंदर दिन में ये खा 10 गुना पानी मान लीजिए गोवर की quantity थी 50 किलो कल बना करिए तो 500 लीटर पानी मिला दे है गोवर था 100 किलो तो 1000 लीटर पानी मिला दे है तो गोवर का 10 गुना पानी अब ये तयार हो गया ये खाद है जो आपको इस्प्रे करना है अब आप स्प्रे कैसे करेंगे, खेत अगर खाली है, तो इस्प्रे मशीन है न, उसका नौजल निकालने आगे से और उसमें बड़के स्प्रे हो जाएंगा, और खेत में अगर फसल खड़ी हुई है तो जब पानी लगाएंगे फसल में तो पानी में बिला देना तो पानी के साथ चला जाएंगे और ये खाद को महीने में ज़्यादा से ज़्यादा दो बार देना है बस केघ मैइने में जो मार एक बार विदेंगे तो भी άच्हा लेकिन दो बार से ज약्वादा देने की जरूरत ने है तो मालीजे चार महिने की फसल तो आठ बार देना पड़े ला की तीम हाइने की फसल है तो संही फ्सल वॉञड' कि तो पसल के इसाब से दिन टै कर लो । और एक इकड़ waves और एक आया का है तो एक गायchen दिनका और चार एकड़ के लिए दो गाएका कामी Ka much याब फिर उसी साब कने केशियों करते हैं अब इसमें दूसरी चीस जो बताना है वो यह कि पेस्टी साइब बनाना हो। इस्प्रे कीड़ा वारे के लिए यह तो गया खाथ है यूरिया डी-एपी डालने की बिल्कुल जरूरत नहीं है यह खाथ दालने कर दो निंव के पत्तेज़े यह सबी गाउं में भूद इलिगार्य रूप में तो गाय का मूत्र लेना 25 वीसकों कई उसमें दो से 5.5 kg नीम के पत्ते की चटनी डालना बनाके नीम के पत्ते जैसे ही एक और पेड्य होाइश जो सभी गाहों में ईफ़ता आख आख, सुना आख, तो आख के पत्ते, दो ड़ाई किलो, इसकी चट्ट, आख, देशीवाना, दो ड़ाई किलो आख के पत्ते, दो ड़ाई किलो नीम के पत्ते, और एक शरीफा होता ना, शरीफा, दो ड़ाई किलो शरीफे के पत्ते, नहीं मिलता, रामपंग सिताफंग इसको कि चलो छोड़ो नहीं मिलता मैं और दूसरा बता तो बेल पत्री मिलता बेल पत्री तो बेही पत्री के पत्ते जो शंगर बगवाद को चड़ाते दो डाई किलो बेल पत्री के पत्ते दो डाई किलो डीप के पत्ते दो डाई किलो आग के पत्ते और कोई भी ऐसे पत्ते जिन को गाए नहीं खाती एक मोटी बात याद रखिए हम कॉंग्रेस घास इसी में इस्तेमाल कर लो कॉंग्रेस घास का और तो उससे अच्छा जादा कोई इस्तेमाल होता नहीं कॉंग्रेस घास लो लो धाई तीर किलो वो तोड़ लो यह सब को पीस के चटनी बना के पंदरे दिन के गोमुत्र में डालके उबालना है गरम करना है और उबालना इतना है कि उसमें खुब अच्छे से बॉइलिंग हो जाए फिर उसको ठिंडा करना है फिर उसमें भी दस गुना पानी मिलागे जितना मूल उसका दस गुना अब यह इस्प्रे तयार हो गया अब इस इस्प्रे को किसी भी फसल पे आप स्प्रे कर दो सब कीड़े मार देगा और इसका रिजल्ट दो ही दिन में आ गया और एक महीने में ज्यादा से ज्यादा ए तो इस्प्रे करने का बहुत सरल उपाय है और खात बनाने यह दोनों का हम लोग उपयोग करते हैं और लाखों किसान इससे सुधर गए सुखी हो गए और वो तो सुधर गए मिट्टी सुधर गए पहले जितना जहर डाला था ना यूरिया डियफी का वो सब जहर काट दिया उपयोगए कि ना यह कुभर और मूट्र यह गोवर मैं इतनी कंछ हैं जो यूरिया डियफी वहीं में नहीं है को थालिय। उसलीए यूरिया डियफी से छेपुना जालता हैं तो आम अगर खिति करते हैं तो इसतरीके से अप्रयोग करिए मनिहांत हर तरह से गाये का सीधा है कि गाय की इज़त बढ़नी चाहिए और इज़त तब बढ़ेगी जब किसान इसको बेचेगा नहीं क्योंकि किसान बेचता है तो कसाई काटता है कसाई गाय पालता नहीं है कसाई गाय काटता है गाय तो किसान पालता है जो किसान बेचेगा नहीं तो कसाई काटेगा तो हमें गाउं गाउं एक अभियान चलाना है कि पंजाब के किसान गाई की इतनी कदर करें इतनी इज्जत करें कि उसको बेचना बनकर उनको जब इंकम होने लगेगी तो कदर बढ़ जाएगी और उनको ये समझने आ जाए कि गाई दूद ना भी दे तो भी इंकम देती है तो तो बोनस ही नहीं दे रही है तो मूत्र गोवर तो ही ना तो वो भी इंकम है तो गाई की इस इंकम का गाउं गाउं परचार हो गया तो मुझे लगता है कि बड़ी क्रांटी आएगी वो क्रांटी क्या आएगी यूरिया डियापी का खर्चा खतब हो जाएगा किसान औ और एक साल में करीब 4,80,000 करोण रुपए बचे का किसा है। और यूरिया डियापी जो बंद हुआ तो खेट में जहर नहीं, जहर नहीं तो अंड में जहर नहीं। अंड शुत हो गया, शरीर शुत हो गया, शरीर शुत हो गया, मन और विचार शुत हो गया, मन विचार शुद्ध हो गया, कर्म शुद्ध हो जाएंगे, कर्म शुद्ध हो गया, पल शुद्ध हो जाएगा, तो स्वर्ग तो यहीं आ जाएगा, वो स्वर्ग लाने का रास्ता गाय से होके जाता है, तो मैंने ये कहानी आपको इसलिए सुनाई है, कि आप ये सब को सुन तो आप कभी भी संपर्क करें, मेल करें, फोन करें, काम शुरू करें और यह जो गाय के बारे में जो भी बता है वो सब के लिए पुस्तक है बाहर गोमूत्र चिकित्सा उसमें सब जान करी है रसोई गर की सारी दवाये हैं उसकी पुस्तक है सुदेशी चिकित्सा, गंबी भूगों की घरेलू चिकित्सा और जो मैं नियम बता रहा था उसकी भी पुस्तक हैं आप अब और्गेनिक फूट्स की डिमांड हो रहे हैं लंडन में डिपार्टमेंटल स्टोर में आप जाईए और वहां आलू का भाव कूझ है जादा वो ड्रैस से मर जाते हैं करीजा तो इसके बारे में मैं आपको कुछ पहना चाहता हूँ सांप काट लेता है तो क्या करें कम से कम खर्चे में या बिना खर्चे में उसका इलाज कर सकते हैं बहुत आसान है कुछ भी मुश्किल हो एक लाज तो आपको बिनकुल फ्री का बताता हूँ जिसमें कुछ भी खर्चा नहीं होता सांप काटता है तो पहले तो आपको मैं इत्याद करीद हूँ कि भारत में करीब सारे 500 किसम के सांप है 550 वेराइटी है जैसे कोगरा है, वाइपर है, रसल्स वाइपर है, करत है ऐसी 550 किसम की सांपों की वेराइटी है जातिया है इन मैंसे मुश्किल से 10 सांप हैं जो जहरी ले हैं सिर्फ 10 बागी सभी नौन पॉईजनस है इसका मतलब क्या हुआ 540 सांप ऐसे हैं जिपके कात्मे से कुछ नहीं होगा आपको इल्कुल चित्ता मत करिए लेकिन सांप का डर इतना है कि कई बार वो हर्ट अटेक्स से मर जाता है आप जहर से नहीं मरता काडियकरेस से मर जाता है हर्टेक्स से मर जाता है तो वो डर बहुत होता है, मन में, तो ये डर निकलना चाहिए और ये डर तब निकलेगा जब आपको ये मालूम है कि 550 किसम के सापों में सिर्फ 10 हैं जो जहरीले हैं, जिनके काटने से कोई मरता है, उनमें सबसे जहरीला जो साप है, उसका नाम है रसल्स वाइपर, उसके बा हैं काला नाम, ये चार तो बहुत ही जहरीले, अगर इन्हों ने काट लिया है, तो 99% चांसे हैं कि डेथ होगी, लेकिन आप अगर थोड़ी होशियारी दिखाएंगे तो आप पेशन्ट को बचा सकते, होशियारी क्या दिखानी है, साप जब भी काटता है, तो उसके दो द करके, ऐसे करके मारता है, तो दोनों दात अंदर खुश है, और ब्लग में वो छोड़ देता है अपना पॉईजन, तो फिर ये पॉईजन ब्लड में मिक्स होके उपर की तरफ चलता है, मालनी जहां काटा है, तो यहां से फिर ब्लग उपर की तरफ जाएगा, और हर्ट तक पॉँचेगा, फिर बॉडी में आएगा, पाऊ में काटा है, तो नीचे से उपर की तरफ आएगा, फिर हर्ट में आएगा, कहीं भी काटेगा, तो हर्ट तक जाएगा, और पूरे ब्लड में, पूरी बॉडी में उस जहर को पहुचने में तीन गंटे लगेंगे. मतलब ये है कि पेशन तीन गंटे तक तो नहीं ही मरेगा जब पूरे ब्रिम के एक एक पार्ट में जहर पहुँच जाएगा हर जगे जहर पहुँच जाएगा तब ही उसकी डैथ होगी अदरवाइस नहीं होगी तो तीन गंटे का टाही में आपके पास पेशन को मचाने के लिए तो उस तीन गंटे में आप थोड़ा कुछ कर लें तो बहुत अच्छा है क्या कर सकते हैं सबसे आसान एक तरीका है कि हमारे घर में एक पुराना कोई इंजेक्शन इंजेक्शन पिरिंज वाला होता है जिससे हम इंजेक्ट करते हैं तो उसमें आगे जो सुई वाला पार्ट है उसको कट करना है ब्लेट से इंजेक्शन में आगे जो सुई निडिल लगाते हैं सुई को कारते हैं नहीं नहीं, सुई को जहां लगाते हैं, वो पार्ट कट करना है, प्लास्टिक वाला, यस, तो जैसे ही आप उसको कट करेंगे, तो वो एक सक्षन पाइप के जैसा हो जाएगा, इंजेक्शन, है न, पाइप जैसा हो जाएगा, पीछे उसमें, कीचने के लिए सक्षन हो गया और आगे वो होल है तो आपको सिर्फ ये करना है कि बॉडी में जहां भी सांफ ने उसको काटा है वो दोनों पॉइंट्स आपको ढूंड ले है और वो इजीली लोकेट हो जाते है कैसे लोकेट होते है जहां भी सांफ काटता है तो वहां सूजन आ जाती है तो बॉडी में कहीं भी हिस्सा फूला हुआ आपको दिख गया तो बस वहीं ढूंडेंगे दोनों निशान उसके दांद के देख जाएंगे टॉर्च लगा के देखेंगे तो बिल्कुल साफ देखते है अब क्या करना है कि जो इंजेक्शन आपने सिरिंज वाला आगे से कट कर दिया जहां पे निडिल लगाते हैं तो उसका जो होल है उसको जहां छेद है वहां पे रखके खीचना है पीछे से सक्षन पाइप की तरह से उसको यूज़ करें कि अब तो जैसे आप खीचना शुरू करेंगे तो वेक्यूम बन जाएगा कि वइक्यूम बन जाएगा आप जानते हैं बच्चे लोग पिचकारी का इस्ते ऊंप अब होली आठी तो यह पिच्टकारी मादयना खीचते हैं फिर उसको पंप करते है है वैसे ही पुछी injection को यूज करना है injection के आगे जहां निडिल लगती है उसको ब्लेट से कट करना है तो वहां पर एक hole बढ़ा हो गया उस hole को exactly जहां पर साम ने काटा है जो point आपको दिख गया मैंने कहा न सूजन आएगी लाल पढ़ जाएगा वहां पर दोनों point उसके दिखाई देंगे दाथ के दो निशान वहां पर आपको जो injection का hole है उसको रखना है ऐसे करके और पीछे जो उसका section की तरह से काम खीचना है उसको जैसे ही आप खीचना शुरू करेंगे तो पूरा injection जो है न सिरिंज वो चिपप जाएगा चिपप गया तो इसका माने vacuum create हो गया फिर आसरी से जब आप खीचेंगे तो सारा blood उसमें भर जाएगा और blood के साथ सारा poison भी उसमें निकल आएगा आप एक बार खीचेंगे कुछ blood निकलेगा फिर वहाँ पे दूसरा वाला निशाने वहाँ रखके एक बार खीचेंगे फिर कुछ blood निकलेगा जब तक blood निकलता रहे आप उसको खीचते रहे और जब blood आप निकालेंगे first time में तो आप देखेंगे वो थोड़ा blackish होगा blood उसका रंग dark होगा blackish होगा तो समझ लीजे इसमें poison mix हो चुका है poison mix हो चुका है तो जब तक वो blackish और dark red color का blood निकलता है दो तीन बार में आप खीच लीजे उतने में ही सारा poison निकल जाता है क्योंकि साम जो poison छोड़ता है blood में वो कुछ ज़्यादा नहीं होता है पॉइंट 5 mg के आसपास होता है इससे ज़्यादा नहीं होता क्योंकि उसके दान में इससे ज़्यादा रही नहीं सकता तो पॉइंट 5, 2.6 mg है दो तीन बार आपने blood खीच लिया उसमें निकल गया जैसे ही आप इसको खीचेंगे तो पेशेंट में आपको changes दिखाई दे जाएगी उसमें चेतना आजाएगी consciousness आजाएगी साम जब काट लेता है और उसके blood में जहर आजाता है तो ब्यप्ती unconscious हो जाता है या semi conscious होता है जैसे ही आप खीचना शुरू करेंगे उसके blood को, impure blood को उसमें consciousness आजाएगी consciousness आगई तो समझ लीजे अब वो मरेगा नहीं तो ये उसके लिए first aid का आप काम कर सकते है इसी injection को जो मैंने आप से कहा कहां से cut करना है जहां आप syringe का lidl लगाते हैं जहां सूल लगा है इसी injection को बीच से cut कर दीजे exactly बीच से 50% इदर 50% इदर बीच में cut कर दीजे तो pipe और बड़ा हो जाएगा उसका hole जो है और बड़ा होगा और उसको रख्या भी खीचेंगे तो एक बार में ही सारा blood खीच लेगा बड़ा injection लेगे बड़ी सिरिंज होगी तो जन्दी काम होगा तो बड़ी सिरिंज लेकर आप इसको कर लीजे आपके पास कोई medicine नहीं है कोई first aid नहीं है कोई doctor नहीं है लेकिन पुराना दुराना कहीं injection पड़ा हुआ मिल जाएग उसी के use से आप ये शुरू कर सकते ये first aid की बात है दूसरा एक medicine आप चाहें तो हमेशा घर में रखिए बहुत सस्ती है होमियोपेथी में आती है एक medicine उसका नाम है नाजा N-A-J-A नाजा होमियोपेथिक medicine है किसी भी होमियोपेथी शौप में मिलेगी N-A-J-A नाजा और इसकी potency है 200 नाजा उसके आगे लिखे 200 दो सो ये medicine फाइब मिली लीटर खरीद के रखिए घर पे फाइब मिली लीटर सफिशेंट है सो लोगों की जान इससे बच जाएगी और इसकी कॉस्ट सिर्फ पाँच ही उपए है पाँच उपए में ही आती है पटियाला मैं शायद थोड़े महेंगे देते हैं क्योंकि कल का मेरा experience है मैं कल एक हो में बैती शौक में गया था तो वो दस रुपए मांगता है तो ठीम बै दस रुपए अगर आप दिली से कहीं से जलंदर से कहीं से करी देंगे तो फाइव एमल फाइव रुपीज पहीं आता है इसकी एक बोटल भी आती है हंट्रिड एमल की वो साथ या सत्तर रुपए में आती है और हंट्रिड एमल की बोटल से कम से कम दस हजार लोगों की जाना बचा से जिनको सांप ने काटा और ये जो मेडिसिन है नाजा ये दुनिया के सबसे खराब सांप का ही पॉईजन है जिसको मैंने बोला करेट करेट का पॉईजन सबसे खराब माने जाता है दुनिया करेट के मारे में कहा जाता है कि अगर उसने काट लिया है तो फिर भगवान ही बचा सकता है medicine भी जल्दी काम ने आते उसी का ये poison है लेकिन dilution में है dilute form में है इसलिए घबराने की कोई बात ने पर आप आईरुवेद का एक सिद्धान्त जानते हैं लोहा लोहे को काटता है जब जहर चला जाता है शरीम में तो दूसरे जहर की मदद से ही वो बाहर आता है तो आप इसको यूज करिए नाजा 200 potency liquid form में लीजे dilution में लीजे अब ये देनी कितनी है एक एक drop उसके जीप पर डालना है patient के जीप पर एक बार डाल डाल दीजे 10 मिनट बाद फिर और एक बार डाल दीजे और 10 मिनट बाद एक बार डाल दीजे बस एक बार डाल के छोड़ दीजे ये patient की जिन्दगी को हमेशा के लिए बचा लेगी और मैंने आप से कहा कि एलोपेथी में जो anti-benam injection है वो available नहीं होते आप अगर पटियाला का कोई सरकारी बहाँ भी injection मिलेगा तो 10-15,000 से लेके 20,000 के बीच में उसकी कीमत है और वो 8-10 injection ठोक देंगे एक साथ कभी कभी 15 तक ठोक देते इस तरह से तो आपका लाख रुपे तो गया है डिर्ड लाख तो गया है और यहां सिर्फ 10 रुपे की मेडिसिन में आप उसकी जांग बचा सकते इंजेक्शन जितना इफेक्टिव है मैं इस दवा की गारंटी देता हूं 100 टाइमस ये मेडिसिन उससे ज़्यादा इफेक्टिव है इंजेक्शन की पुलना में एंटी वैनम इंजेक्शन की तो ये जानकारी आप हमेशा याद रखें अपने जीवन में पता नहीं कब काम आजाए हो सकता है आपके ही जीवन में काम आजा हो सकता है आपके फैमिली के किसी के या बडूसी के किसी के ये मालूम रहे आपके पास कि ये मेडिसिन नाजा है अबिलेबुल है होमियोपेथि की किसी भी दुकान पर आसानी से मिल सकती है आप जाके खुद खरीद के इसको घर में रख सकते हैं लिकुड फॉम में ले दीजेगा जब भी किसी को साफ टेकाटा है इसकी एक एक ड्रॉप दस मिनट के अंतर पर तीन बार जीफ पर डाल दीजेगा बस इतना सा खरीट लेगा तो साफ के काटने का इलाज आप इससे कर सकते हैं अपना भी दूजरों का भी अब इसी तरह की और एक जाग करें साफ जैसा ही कई वार लोगों को बिच्छू काट लेता है इसकोर पी और जब दर्द होता है ना तो वो आदमी बताता है कि क्या तकलीफ है उसको दूसरा जान नहीं सकता उसकी पेन कितनी होती है वहेंकर पेन होता है बिच्छू ना काट लिए अब बिच्छू काट लेगा तो क्या करें तो ऐसी ही एक और मेडिसिन है उसका नाम आप लिखके रखिए उस मेडिसिन का नाम है सिलिशिया S-I-L-I-C-E-A S-I-L-I-C-E-A सिलिशिया उसके आगे पुटेंसी उसकी लिखना 200 200 और यह भी लिक्विट फॉर्म में रखनी है 5 एमल घर में और इस दवा को भी वैसे यूज़ करना है एक एक ड्रॉप टंग पे 10 मिनट में 3 बार अब बिच्छू काटता है तो क्या होता है बिच्छू काटता है तो उसका जो डंग है ना वो उसको अंदर छोड़ देता है वो डंग है वो पेट करता है विच्छू काटे और डंग को बाहर निकाल ले तो कोई फरक नहीं पड़ता है लेकिन काटके वो जो छोड़ देता है अंदर उसमें सारी तक्लीव आ जाती है तो अब उस डंग को बाहर निकालना और यह आसान काम नहीं है डॉक्टर के पास जाएंगे वो कट करेगा चीरा लगाएगा फिर खीच के निकालेगा उसमें ब्लीडिंग भी बहुत होगी तक्लीव भी बहुत होगी यह मेडिसिन इतनी बेहतरी मेडिसिन है कि आप इसके तीन डोस देंगे दस-दस मिनट फर यह केक बूंद और आप देखेंगे कि वो डंग अपने आप निकल के बाहर आ जाएगा और अपने आप ही आ जाएगा जिस रास्ते से वो अंदर गया उसी रास्ते को फाड़के वाफस आ जाएगा और आप हाथ से उठाके रख दीजे और वो पेशिंट कहेगा दर्ग दायब हो गया बिल्गुल तीन डोस में आदे घंटे में आप उसको पेंच से रिलीव कर सकते बहुत जबरजस्त मेडिसिन है यह से जिश्वर और आप सुनके हिरान हो जाएंगे यह मेडिसिन मिट्टी से बनती है यह जो नदी की मिट्टी होती है नदी की मिट्टी जिसमें थोड़ी बालू रहती है उसी से यह मेडिसिन बनती है और बिच्छू काटने के लिए बहुत अच्छे से काम आती है वैसे हम लोग इस मेडिसिन को और भी बहुत सारे काम में लेते हैं एक और जानकरी दूँ कि अगर आप सिलाई मशीन पर काम कर रहे हैं कभी बार या कुछ धागा वागा पिरोने का सीने का तो सुई चुप जात है और अंदर तूट जाती है या फस जाती है उस समय भी यह मेडिसिन आप ले लीजिए वो सुई को बाहर लिकाल देगे पहली सिलाई मशीन S-I-L-I-C-E-A उसके आगे नंबर है 200 200 उसकी पोटेंसी तो आप इस मेडिसिन को यूज कर सकते हैं जब विच्छू ने डंग मारा हूं सिलाई मशीन में काम करते समय हाथ में सुई गुस गई हो तूट गई हो काटा लग गया हूं very good काच लग गया हू अब तो आपका माइड चलने लेगा हूं बहुत अच्छा यह मेरे लिए बड़ी खुशी की बात है कि आपका माइड ऑपरेशनल हो गया है जी वो क्या हो थाईया यह स्क्राइब यह स्क्राइब यूज कर दिया हो यह सब जो काटने वाले अंदर जो छोड़ देते हैं वो सब के लिए आप इसको यूज करें बहुत तेज पेंड रिलीवर है और जो कुछ अंदर छूंटा हुआ उसको बाहर निकालने के मेरे से हम लोग बहुत सीरियस केसिज में भी इसको यूज करते हैं पुटेंसी उसकी बहुत बढ़ जाती है जब किसी को गोली मारे होई गो से अभी इसको यूज करते हैं यहां और पौली लग जाया तो कोई डॉक्टर नहीं निकाल सकता करें और कई बार गोली जो है ना ज्वाट्स के बीच में फच्छा तो भी कोई नहीं नहीं निकाल सकता राइक प्रमोद महाजंद आपको मालूम है तब उस समय हम इसी मेडि मेडिसन को यूज करते हैं और इस मेडिसन की हायर पुटेंसीज वन एम टैने में हम तीन खुराक देते हैं अंदर की फसी हुई गोली अपने आप बाहर रहा जाते हैं और उसको सीजर से उठाके टाब देते हैं इतनी मिरेक्रलेस मेडिसन है अब बत करिए उसको मैं सिर्फ आप जानकरी दे रहा हूं आप जितना कर सकते हैं उतना पर बोल रहा हूं पीच्छू काटने के लिए सुई फस गई है उसके लिए क्योंकि गोली वाले में आप मत जाईए वह डॉक्टर के लिए छोड़ दीजे आप जानकरी के लिए कह रहा तो हम इसी मेडिसिन को यूज करें कई वार आर्मी में मेरे बहुत सारे दोस्त हैं वार जब होती है ना अभी कारगिल वार हुई थी तो हमारे बहुत सारे दोस्त जो आर्मी में हैं उनको गोलियों के छर्रे घुस गए किसी को बैकपोर्न में घुसे हुए थे किसी को ग्र आचले मैंने सब को सिलिशिया देके ही सब निकल वाले हैं और वह बिल्कुल ठीप है आज बहुत इफेक्टिव मेडिसेन हैं बहुत सस्ती मेडिसेन हैं पांच मिली लीटर मैंने का पटेयाल हमें तो 10 रूपए की आएगी दिल्ली में तो 5 ही रूपए की आती है और उतनी मे मिच्छू काटने के अभी तीसरी चीज पर थोड़ा चलते कुटे ने काट लिए कोई एक्सपाइरी डेट नहीं है बस आप इतना ही ध्यान रखेगा कि शीशी खुली ना रह जाए खुली रह गई तो वह सब उड़ जाएगी एक्सपाइरी डेट कुछ नहीं है फुरीज पूड़ कुटा काट ले तो समझे तो आप जानते हैं नहीं कि उसको इंजेक्शिन यह हुए है नहीं दिये हुए और उसमें काट लिया तो अब आप के पास जाएंगे तो फिर वो चौधे इंजेक्शिन लगाएगा और भूशी पेट में लगाता और इतना पेड़ होता है कम से कम 50,000 तक कई बाद गरीब आदने के बाद वो भी नहीं है तो एक मेडिसिन उसकी में आपको पता देता हूं वो भी आप अपने घर में रखिए कुटा कभी भी काटे पागल से पागल कुटा काटे घबरा ये मत चिंता मत करिया बिल्कुल ठीक होगा वो आदमी उसको वो मेडिसिन दे दीजे ऐसे एक एक ड्रॉप दस-दस मिनिट में तीन बार मेडिसिन का नाम है हाइड्रो फोबिनम ह वाई डी आर ओ एच वाई डी आर ओ पी एच ओ पी एच ओ बी आई एन यू एम हाइड्रो फोबिनम बी आई एन यू एम बी फर बॉंबे पी फर बॉंबे फिर बॉंब हाइड्रो फोबिया होता है न उसी से बना हाइड्रो फोबिनम पुटेंसी उसकी दो सब्सक्राइड और तरीका वही है लिक्विट फॉर्म में ले लिजे एक एक ट्रॉप जीट पर डालिए दस-दस मिनट में तीन बार तूंड्र कितना भी पागल कुटा काटे बिल्कुल आप उसको बिंदास देदी और भूल यह यह पर मन में यह मत रखिए कि इंजेक्शन लगा है यह दवार दोई चीजों से इसको बचाना है एक तो सूरज की धूप से और रेफरीज रेटर से हाइडरो फोबिनम है पागल कुटा काट लेगा तब आप उसके लिए यूज करें कोई दूसरा है तब तो चिंता ही मत करिये फिर क्या दिकर रेबीज जो होता है वो सिर्फ पागल कुटे के काटने पर ही होता है अगर सेंसिबल कुटा है तो कितना भी काटेगा नहीं वहम ऐसा बैठा हुआ है डर ऐसा बैठा हुआ है कि कई बार वो आदमी रह भी से नहीं बरता वो वहम से मर जाता है तो आप अपने मत का वहम दूर करने के लिए दवा दे सकते हैं लेकिन बेरा ये कहना है कि उससे कुछ नहीं होता इस्ट्रे डॉक काट लेगा अगर वो पागल नहीं है तो पेशेंट को कुछ नहीं होता वो हमारे मन का वहम है जिसमें हम परिशान रहते हैं और कुछ डर डॉक्टरों ने बिठा रखा है कि इंजेक्शन तो लेना ही पड़ेगा तो ऐसा तो करना ही पड़ेगा अपने ब लेकिन चुकि मन में डर बिठा दिया है भय बैट गया है शंका हो जाती है हमको कंफर्म नहीं होता जब तक कि हम 20-50,000 खर्च नहीं कर लेते ये उस समय के लिए मैंने कहा कि आप ये दवा ले लीजे और इसका एक एक डॉप 10-10 मिनट में तीन बार डाल के छोड़ दीजे बूल जाए है आप भी और पेशन्ट से गई है वो भी बूल जाए है एक ही दिन एक ही दिन और दस-दस मिनट पाने तीसी मिनट में सब काम करता है नहीं नहीं बिल्कुल है कुटे को दें सकते हैं? अगर कुटे को कुटे ने काटा है तो उसके लिए तो इसकी जरूरती नहीं में दूसरा क्योंकि कुट्ता जो है आपसे ज़्यादा रेजिस्टेंस वाला है उसके लिए तो इतना ही करिए कि दूट पिला दीजे हल्दी डाल जाले आपके घर के कुत्ते वो बाहर के कुत्ते ने काट लिया, तो आपके घर के कुत्ते को दूब तो आप पिलाते हैं, बस उसमें थोड़ी हल्दी डाल दीजे, और लगाता है, तीन-चार दिन डाल दीजे, उतने महीं और अपनी जान बचा लेगा. जिस बच्चे ने उन्जी कारदा कुट्टा कि लिए दांद लगा देंगा हैं लिए लगा रहा है और गलती से उसका कोई दांद लग गया तो तुलंत आप इतना ही करिए कि जहां दांद लग जिया है वहां थोड़ा बहुत बलड़ आएगा वहां हल्दी लगा दीजिए बस खतम हो गई बात करेंगे तो जरूर उसमें सूजन आ जाएगी और पक जाएगा सावन क्या है सावन क्या है वो जान लीजिए कास्टिक सोडा सोडियम हाइट्रोकसाइट यह बहुत तेज रियक्ट करता है ओपन वूंड जो होती है फुई हुई चोट उसमें गल्पी से भी सावन एंपलाई मत करिए आपके घर में बहुत अच्छा है एंटी बायोटेक एंटी टिकनेटेक एंटी पायरेटेक एंटी इंटी इंफलेमेटरी हल्दी लगा दीजे थोड़ी देर खतम बात लाल मिर्च क्योंकि बहुत जलन होती है लाल मिर्च कर सकते हैं लेकिन जलन इतनी होती है कि पेशन्ट विचारत चिल्लाना शुरू कर देए उससे ज्यादा सूधिक एफेक्ट है हल्दी के आप उसे यूज़ करें अब और ही बात पर आगे बंदर के लिए भी कर लीज़े बंदर के का काटने से आज तक तो कोई मरा ने दुनिया क्योंकि बंदर शाह का हरी जीब उसके बॉड़ी में बिल्कुल जहर नहीं और बंदर जो है ना आईडियल जीप माना जाता है सारी दुन मैंने बंदर फोड़ा रिसर्च किया उसके काटने से पोई मर नहीं सकता एक बात दूस आरच फेक्टर है वो दुनिया में आईडियल है इसका मतलब समझते हैं सरल भाशा में समझाता हूँ बंदर को कभी भी डाइबिटीज नहीं हो सकती बंदर को हर्ट टैप नहीं आ सकता बंदर को कार्डियक अरेस्ट नहीं हो सकता बंदर को brain hemorrhage नहीं हो सकता बंदर को paralysis नहीं हो सकता और इतनी सारी serious बीमारियों के बाद cancer तो कभी नहीं हो सकता उसका blood ऐसा है भगवान में उसको blood दिया है ऐसा आप इसको उल्डा भी कह सकते तो बंदर के बारे में बिल्कुल एशोर रही है आप बिल्कुल मत गवराईए बिल्कुल मत डरिये वो थोड़ा आपको चिड़ा जरूर सकता है और उसको कुछ भूक भूक लगी है तो चिपनीन के खा सकता है इससे जादा वो कुछ जादा तकलीफ नहीं करता आपको मैं और एक serious बात बताना चाहता हूँ कि हमारे घरों में कई बार कुछ चोट लग जाती है और कुछ चोटे बहुत गंबीर हो जाती है जैसे कोई diabetic patient है diabetic patient को चोट लग गई तो उसका तो सारा दुनिया जहान एक ही जड़ है क्योंकि जल्दिछ हीली नहीं होता है और उसके लिए कितना भी कोशिश करे डॉक्टर हर बार उसको success नहीं मिलता और अट में वो चोट जो है न दीरे दीरे gangrene में convert हो जाती है और gangrene के बाद वो फिर cut करना पड़ जाता है और उतना हिस्सा हमेशा के लिए चला जाता है शरीर से निकल के ऐसी condition में एक medicine आप हमेशा याद रखिए जो gangrene को भी ठीक करती है और osteomyelitis नाम के disease को भी ठीक करती है gangrene आप समझते हैं अंग का सड़ जाना जहां पर नए cells डवलप नहीं होते ना तो flesh में ना तो मास में ना तो bones में कभी भी नए cells नहीं आते और वो पुराने cells सब मरते ही मरते मरते चले जाते इसी का एक छोटा भाई है osteomyelitis वो भी बिलकुल इसी के नस्दीक है osteomyelitis में भी यही होता है कि cells कभी भी regenerate नहीं होते और जिस हिस्से में osteomyelitis हो गया वहां बहुत बड़ा भाव हो जाता है और वो ऐसा सड़ता है कि डॉक्टर कह देता इसको काट के निकालना कोई दूसरा उपाए नहीं ऐसे केसिस में जहां शरीर का कोई अंग काटना पढ़ जाता हो या पढ़ने की संभावना हो गाव बहुत हो गया हो वो गैंगरीन का हो सकता है और उसकी ओमाईलाइटिस का हो सकता है उसके लिए आप एक ट्रीप्मेंट अपने घर में वाने उसकी मेडिसिन आप अपने घर में तयार कर से मेडिसिन क्या है गाए का मूत्र हल्दी और गैंदे का फूल मैरी गोल्ड गैदे का फूल एक तोथा नारंगी और एक कोता पीला दोनों ही काम किया है नारंगी थोड़ा जादा effective है फूल और गाए का मूत्र और हल्दी अब करना क्या है कि गैदे का फूल उसकी पंकुणिया निकाल वही फूल है उसके छोटी छोटी पंकुड़िया होती है वो सब निकाल लिए है फिर उसमें हल्दी डालके गाए मुत्र डालके उसकी चट्नी बनानी गोमूत्र डालके और हल्दी डालके चट्नी बनाने के अब चोट का साइज कितना बड़ा है उस पर से गेंदे के फूल की संख्या तेवों की माली जे चोट छोटे एरिया की है तो एक फूल परियाबत है जादा बड़ा है दो तीन चार आप एक अंदाजा लगा लीजे कितना चट्नी बनाने वो चट्नी को लगाना जहां पर भी चोट है ओपन वुंड है बाहर से खुली हुई चोट है जिसमें ब्लीडिंग हो चुका है खुल निकल चुका है और हील नहीं हो रहे हैं कितनी भी दवा खा रहे हैं हील नहीं हो रहे हैं और हील नहीं होने का कारण एक तो मैंने बोला डाइबिटीस जिसके कारण वह आसन किसे हील नहीं होती है दूसरा कोई जेनेटिक कारण भी हो सकता है दोनों कंडीशन में वो जल्दी हील नहीं होता और डॉक्टर परिशान हो जाता और अंत्म कहता कि अभी मैं कुछ नहीं कर सकता काटी दो इसको दो अब काट दिया तो वो तो कोई इलाज नहीं हो इलाज तो है कि वो अंग भी रहना चाहिए और चोट ही लोंने चाहिए तो इसकी यह मेडिसिन है गेंदे को फूर के पंकुडियां निकाल के पीला वाला है नारंगी वाला है दोनों का तो नीचे का जो ग्रीन पार्ट होता ना वो हटा लेना जैने के पुरिका वो काम का नहीं है यूजलेस है तो पंकुडियां और थोड़ा सा गाय का मूत्र थोड़ी सी हल्दी तीनों मिला के चट्नी बना लेना वो चट्नी को एपलाई करना एक्स्टर नहीं हर चोट में तो होई सकती है मैं तो सबसे सीरियस चोट की बात कर रहा हूँ जहां पर कोई चीज़ अपलाई भी होती उसकी बात कर रहा हूँ नॉर्मल चोट में तो आगे अपास बहुत कुछ है करने हैं मैं तो उस चूट की बात कर रहा हूँ, जिसको डॉक्टर भी सरेक्टर करते हैं, जलने बर भी लगा सकते हैं, नहीं जी, ताजा बना के ताजा लगा, दिन में कम से कम दो बार तो लगाई दो सुबह शाम, और इसको एक बार जैसे लगा गिया आपने सुबह, अब वहाँ प पड़ेगा, तो इसको बोत्र से ही धोनाए, लीडॉट-फ।, इस्तेमाल मत करे, काय के मुत्र को डिटॉल की तरह से यूज़ करे, और धोके साफ कर दीया, फिर बरावर चटनी बनाकर फिर लगा दिया, फिर अगले दिन सुबह कर दीजे, फिर अगले दिन सुबह दिजे इतना effective है ये इतना effective है कि आप सोच नहीं सकते आप देखेंगे तो मानेंगे ये miracle ये सब को जब भी बनाएंगे ताजा बनाएंगे और बना के लगए अरे जब तक मिलते हैं तब तक ले लीजे और बागी समय नहीं मिलते हैं तो पुराने फूल सुखा के ले लीजे मैंने आज तक इस देश में एक भी शहर नहीं देखा जहां हर समय गेंदे का फूल नहीं बिलता हर सीजन में बिलता इसलिए बिल्कुल मत घबराईए यहां पटेयाला में जो फूल बेचने वादे हैं कभी भी आपको गेंदे का फूल उपलब करा देए नहीं तो घर में ही लगा लीजे एक गेंदे की प्रजाती है उसको हिंदी में कहते हैं हजारा ये वो प्रजाती का कहता है जो बारों महीने फिलता बारों महीने फूल देता है मैडिसिन की बात कहता है तो मैं खुद बोलता आपको मैं बार बार कह रहा हूँ मैडिसिन जो है वो अर्क है गो अर्क गो अर्क गो अर्क मैंने गो अर्क भी बोल रहा हूँ वो कुत्र का मतलब है गाहे के शरीप से सीधा निकलने वाला है जी कंटीनियू आप जो है जब तक हीलिंग पूरा नहीं होता तब तक कंटीनियू कर दीजे और इसमें तीसरे दिन से रिज़र्ट दिख जाएड़ा आप अन्दास से आदा पौना चमच ले लीजे गैदे के फूल के हिसाब से रखिए एक फूल में आदा चमच बहुत है आदे से भी थोड़ा कम रहे तो भी चले जाए अन्दास से इसको बना लिए जी किसी का दश्म किसी दवा से ठीक नहीं हो रहा है तो दो ही कंडिशन है या तो उनको डाइबिटीज है या कोई जेनेटिक प्रॉब्लम है दोनों में यह काम आएगा करेगा बिल्कुल काम करेगा अगर सोराइसिस ओपन वुन्ड वाला है एक सोराइसिस है जो ड्राही होता उसमयर तो यह ज़ादा यूज नहीं होगा लेकिन जो तुराइसिस है जिसमें खून मी निकलता है जिसमें पस भी निकलता है उसको तो यह बिल्कुल कम्प्लेट क्योर देता है और यह शृरीर के किसी भी हिस्से में आप इसको लगा सकते। सिर में चोट लगी है तो सिर में लगा ये हाथ पाओं में तो हाथ पाओं में लगा ये अक्सर ये एक्सिडेंट के केसिस में बहुत यूज होती है ये दवा मैं तो बहुत यूज करता हूँ मेरे पास जितने भी एक्सिडेंट के केसिस आते हैं यह वह बना कोई इंजेक्शन के इससे लगाते ही ब्लड बंद होजाता है और ही लिंटी फास्ट होती है तुम्हें लिया हुआ पूरे दिन यूज कर सकते हैं दूसरे चिसरे दिन तीन भी यूज कर सकते हैं साथ दिन तक इस में यूज कर सकते हैं इस चटनी को बनाने थीक ए इसका कोई वैसे एक्सपाइरी डेट तो नहीं है लेकिन मैंने अक्सर जो रिजर्ट देखे हो यह कि ताजा बना के लगाया है तो रिजर्ट अच्छे आये हैं अगर रखा हुआ लगा दिया है तो रिजर्ट उतने अच्छे नहीं आते मिश्ची दूप से ओक्सिडेशन होता आप जानते कोई भी चीज़ को छोड़ देंगे तो ओक्सिडेशन होगा और सब कमी होता है तो आप इसको जी अपरेशन की कोई भी चोड़ बनें अपरेशन का कोई भी घाओ उसको ही करना है इस पैस्ट मेडिसिन ए बहुत बार आप कर देता गौटर और गाव मी बनता और वो जो टांके है न वो जल्वी नहीं पपते इस टिचेस वहाँ पर पस पढ़ने लगता है कभी कभी खून आने लगता उसको अपलाई करिया उसको भी घील करेगा जले हुए को भी ठीक करेगा तो हट अच्छे से ठीक करेगा तो पिर देख्शन लग जाता है लेकिन वो पढ़ जाता है हां उसमें आप डाल दीजे इसको लगा दीजे और मैं तो इनको कई बार यूज करता हूं कैंसर के केसेज में बहुत बार ऐसे मेरे माद पेशेंट होते हैं ब्रेस्ट कैंसर के जिनको ब्रेस्ट कट कर दिया डॉक डॉक्टर तो छोड़ देता भगवान के बरोसे वो कहता आप जाइए अपने और इतना ही कर सकता था उतना कर दिया उसके बाद आप इसको एक सब्सक्राइब करिए बहुत अच्छा है अभी अभी मेरा एक ब्रेस्ट कैंसर का केस ठीक हुआ है वेहार की एक महिला है 45 साल क करे मिलेगा वारे धोनों cionesर तो निपन rebellious मेन चैंसर का मुण को टाटा इंसिट्योंट से वह ईलाज कराते कराते एक साल से परिशान हो गए एक तो सब्सक्राइब ऋफ्यस्राइब कर उन्हों फेसंपस नहीं खेत बेचकर उन्हों ने लूटilton사를 को ओन पीस्जिए तो अभी मैं बिहार गया हुआ था आपको मालूम है यह फ्लट आया तो वहां पे मुझे वो पेशेंट मिल गया उन्हें ने का कि आप तु कुछ कर दीजे तो मैंने उनको यही बता है गेदे के फूल की चटनी गाय मूतर और थोड़ा हल्दी तो उन्होंने पंदरे दिन में ही मुझे रिपोर्ट देगी कि हमारा तो 50% से ज्यादा ही लोग विदिन तो चला ही गया इलिंग इतनी तेज और शाहिद अगले 15-20 दिन में ज्यादा से ज्यादा एक महिने में मिन्कुल ठीट हो जाए है ताटा इंसिट्यूट से रिजेक्ट किये हुए पेशेंट को यह गेंगे का फूल और यह गाये के मूतर और हल्बी ने ठीक कई है एक्जीमा अगर ऐसा है जो गीला है एक एक्जीमा होता है ड्राई सूखा और एक होता है गीला गीला एक्जीमा है तो उसमें बहुत काम करता है सूखे में इसका यूज नहीं आता जले हुए जख़म में बहुत अच्छा काम करता हूँ कोई भी जल गया हो तो आप इमीडियेटली इसको एपलाई करें अब मैं जलने पे आई रहा हूँ तो उसकी दो-तीन प्राइमरी बात बता के फिर इस पे आऊँगा कोई जल गया हो आपके घर में किसी भी चीज से जल गया गरब दूप से, चाए से, काफी से और रसोरी गैस से वगरा वगरा तो सबसे पहला ट्रीप्मेंट आप उनको ये करिए कि उनको फफोले ना पड़े वो सबसे जिरूरी है नहीं तो उसके बाद तो बहुत कॉम्लिकेशन आदे तो उसके लिए क्या करना है आलू आपके घर में है आलू, पटटो बिना छिलका उतारे हुए आलू को धोई दे और इसकी चट्नी बनाएए पीस के और वो इमिडेट अपलाई करिए जहाँ जहाँ जला हुआ जितनी जल्दी कर सके जलने के जितनी जल्दी पांच मिनट में ज्यावका ही जैसे आप आलू की चट्नी अपलाई कर देंगे तो इमिडेट उसकी जलन कम हो जाएगी पेशेट की और वो फफुले नहीं पढ़ने देगा बाल करें, दूद का इस्तेमाल करें मुलतानी बिट्टी का बाल दोने के लिए जो आवला रीठा शीका का यह हजारों साल से स्तेमाल आया है वो करें, जितना बन सके और्गेनिक चीजों का उप्यूग करें भगवान की बनाई हुई चीजों के साइड इफेक्ट नहीं और यह जो आदमी बना रहा है वो अमेरिका में बना रहा हूँ या भारत में सारे खत्रे और सारी तकलीव है उसनी है तो बन सके अतना आपके लाइफ को चेंज करते हो जाये तो मैंने एक दिन स्वामी जी के साथ इस पर दस साल पहले बड़ी बहस की थी जब मेरा उसका परिचे तो बारे साल पहले बहस हुए थी और स्वामी जी के सामने जब ये सारे फेट्सन फिगर मैंने रखे के कैलकुलेशन करके कि हम अगर इतना सा लोगों को चेंज कर दें तो दो लाख करोड़ उपए साल का बचता है उसी दिन से स्वांगी जी ने बोलना शुरू कर दिया इस मुश्रा और खूब बोलते हैं आजकल आप जानते हैं उतके सुबह के शाम के लेक्चर शुरू हो बर्टी नैशनल को जितना गाली बो दे सकते हैं किसी की हिम्मत नहीं है इस देश में उतकी गाली देए सारे देश में घंड़ा मतलब टॉयलिट क्लीनर उनोंने घर घर में पहुँचा हैं सारे देश में इंदोस्तान लीवर और prevalence निस था उन 5 हो गया इतना अकम हो कि हमारे मार्केट से 56 आइटम गाहिव हो गए मैं बोला कैसे कि बाबा जी ने बजा दिया बाजा सब को बोल देते हैं कि हिंदुस्तान लीवर तो देश का लीवर खराब कर रहा है तो लोगों के दिमाग में सीधे बैठ जाता वो आते ही नहीं खरीदने के लिए प्रोड़क्ट डिखते नहीं तो देश के लिए तो अच्छा हो रहा है मल्टी नैशनल्स उससे परिशान हैं आप भी इसमें थोड़ा सा अपना कॉंट्रिबूशन जोड़ देंगे तो और अच्छा हो जाए स्वामी जी तो करी रहा है मेरी कोशिश है ही आप भी थोड़ी थोड़ी कोशिश करें अपनी पर्सनल लाइफ से शुरू करें दीरे दीरे आपके पड़ोसियों की लाइफ में ये आ जाए फिर पूरे महले में आ जाए फिर पूरे गाओं में आ जाए तो हम पूरे देश की एकॉनमी और इसका नक्षा बज़ सकते लाकों करूर देश का बचाके देश में किसानों को समरुद शानी बनाके इस भारत माता को सुजलाम सुफलाम बना सकते हैं यही हमारा लास्ट टार्ग है कि भारत देश के लिए जो गाना लिखा गया ना सश्ष श्यामला मातरम सुजलाम सुफलाम बनाना है सिर्फ इसको गाने में नहीं गाना है बनाना है सुजलाम सुफलाम माने समरुद्द शादी बनाना है कोई गरीब ना रहे माने हर्वेक्ती समरुद्द शादी हो तो भारत देश अमीर हो ये उद्देश लेकर हम चल रहे हैं हेल्थ आपकी अच्छी हो स्वास्था आपका अच्छा हो ये हमारे लिए साधन है साध ओको three हमारा इंट्रेस्ट है कि आप ठीक हो जाए दूसरों को करें दूसरा तीसरे को करें दूसरा चौथे को करें चेन पूरे देश में बने लाखों करोडों की जो दमाएं विक हों हजारों करोड के कॉस्मेटिक्स भी करें वो बंद हो फाल्टू के टॉयलेट्रीज आइटम भी करें साबुन मंजट वो बंद हो तो देश को सही में हम बना पाएंगे और मैं वार्निंग देते हुए आपको कहके जा रहा हूं एक बात कि अगर हमने ये नहीं किया तो क्य रात दिन लूटना इस देश को शुरू कर दिया है इस इडिया कंपनी चार सो साल पहले एक आई थी जिसने धाई सो साल इस देश को लूटा था उसी में हम गरीब हो गए कंगाल हो गए अब साड़े चार अजार कंपनिया आ चुकी है पेपसी कोला, कोका कोला, कॉलिगेट पामुलिग, प्रॉप्टर इंड गैंबल, रेकटेट कोलन, जॉन्सन इंड जॉनसन, यूनी लीवर, सब भी देशी कंपनी, रात दिन लूट के जो पैसे लेके जा रही हैं, ये आपके खून पसीने की कवाई के पैसे हैं, ये अगर भारत के बाहर गए, तो भारत तो गर गरीव होता जाएगा, जिस देश में जाएंगे ये पैसे, वो देश हमी हो जाएगा, और वो अमीर हो जाए, हम गरीव होते जाएं, तो फिर राजनेतिक शक्ती भी कम हो जाएगी हमारी, जिनकी आर्थिक शक्ती नहीं होती, उनकी राजनेतिक शक्ती नहीं होती, उनका ध थोड़ा सा सेंसिटाइज हो अपने देश के लिए स्वयम के लिए थोड़े इंटेलिजेंट हो चूजी हो क्या करना है क्यों करना है क्यों करना है क्यों नहीं करना है थोड़ा सोचना शुरू करें विचारना शुरू करें एक भीड की तरह से चलते जा रहे हैं सब के सब एक अमेरिका को समझ में आ रही है क्योंकि अमेरिका में पचले 50 साल में कल्चर डवलप हुआ खर्चा जादा करो आमतनी बले कितनी कम और इस एक दुष्ट कर्व में जाकर ऐसा फ़स गया है अमेरिका कि पूरी एकॉनमी खतम हो गई है आज हाले तितनी खराब है कि अमेरिका को चीन से करजा मांगना पड़ रहा है अपनी एकॉनमी को सस्टेन करने यह नौबत कभी हमारे देश के सामने ना आए इसके लिए एक ही रास्ता है खर्चा कम करें बचत जादा करें हमारा बचाया हुआ एक एक पैसा देश की अर्थव्यमस्था में काम आएगा ऐसी आपको यही बात कहकर मेरा व्याख्यान पूरा कर रहा हूं आपसे माफी चाहता हूं कि कुछ ज़्यादा बोल दिया हो तो चमा करना और आपको अच्छा लगा हो तो दूसरों को यह बताना इन सब बातों का गाओं गाओं गली-गली घर-घर-घर पॉब्लिसिटी हो इस इस संभावना से आप सभी वहावार व्यक्त करता हूं धन्यवाद देता हूं और यूरिन की प्रॉब्लम हमारे भुजरुगों को अक्सर होती है रात में बार बार यूरिन जाना पर सकता है क्योंकि रिटेंशन कैपिसिटी कम हो जाती है यूरित्रा की मुत्र पिंड जो रूब के रखता है पेशाब को वो कमजोर बढ़ जाता है उसकी सबसे अच्छी मेडिसिल है खजूर पिंड खजूर को चुट चुट टुकड़ों में काटे हैं फिर दूद में डालके उसको खूबाले हैं उबाले हुए दूद को पी हैं सोने के पहले और जो खजूर है वो चबाके खाए दो खजूर एक दिन में लेना परियाप्त है एक डिड़ बढ़ने लेंगे तो ठीक हो जाए इसी पिंड खजूर से बच्चों की भी समस्या हल हो जाती है जो रात को विस्तर पेशाब कर देए खजूर को पिंट खजूर भी जैते हैं और यह खजूर है चुआरा है सुखे रूप में मिलता है तो दोनों में से कुछ भी इस्तेमाल कर से लिए प्रॉस्टेट में भी यही काम आएगा जो बार बार आप मुझे पूछ रहे हैं प्रॉस्टेट की प्र जालीवाल जी आए हैं उनकी दरब पत्मी भी आई हैं उनके साथ उनके एक कजिन भी आए बांजे उनके घर में एक बहुत विशेश दवा है वो आपके बहुत काम की है मुझे आज ही देखने आए उनके पास मैधी का दाना है और वेल प्रॉसेस्ट है माने उसको जो प्र इन टाइमस बेटर होंगे जो मार्केट में में थी है तो आप में से किसी को भी अगर डाइबिटीज है इसको आप ध्यान से सुनेगे किसी को भी डाइबिटीज है तो आप दानिवाल जी का फोन नंबर ले लिजे एड्ड्रेस ले लिजे अभी वो खुदी आपको एनाउ ले सकते हैं जिनको इसकिन की डिसीज है वो भी उसे ले सकते हैं क्योंकि वो प्रोसेस किया हुआ है और हाई ब्लड प्रेशर वाले सब लोग उसे ले सकते हैं जिनके ब्लड में कॉलेस्टरॉल बहुत जादा बढ़ा हुआ है वो भी उसे ले सकते हैं जिनके ब्लड में ट्र दर्द होता है चाहlaw को जूइंड है नी जूइंड में एंग्र हुआइंड हैं उसे लेил, आप ऐसे समझ लिए टाना है जो प्रोसेस किया हुआ है वो कम से कम द दो companies लोगसे और चुकाल PBS के लिए ले सकते हैं वेट एक्ञीमा WiFi के लिए के लिए यूज़ाना है उस पानी ना है वोर जो दाना है उनके उनके घर में राइडाइस हो ग्राइट में बनाके उपलंद कराने वाले हैं आपको एक पैकेट की जरूरत है एक ले लिजे दो की जरूरत दो ले लिजे एक साथ सब लोग ज्यादा ना ले ले ज्यादा लोगों को मिल जाए और उन्होंने यह भी बोला कि यह खतम होने के बाद वो फिर उकलब्द करा देगी कि यह सेवा के लिए आपकी दर्म पत्वी को भी है यह जादा दूर नहीं है एंड्रेस फोट नंपर वो खुद ही बताएंगे वो खुद अभी दो मिनट कुछ बोलने वाले हैं तो मेरा आपको सिर्फ बताने का काम था कि उनके पास जो मैंथी दाना है वो वेल प्रॉसेस्ट है वो प्रॉसेसिं आप नहीं कर पाएंगे वो प्रॉसेस किया हुआ मैंने तो आपको बोला सिर्फ बती दाना खाने का मुझे आज ही पता चला दुपहर में उन्होंने दिखाया कि इतना सब रखा हुआ है तो आप जरूर नहीं लीजिए उनके हां जाके जरूरत के हिसाब से लिजिए अगर दूसरा मेडिसिन है दाल चीनी दाल चीनी को पाउडर मनाके शहद के साथ लेना एक चमश दाल चीनी पाउडर एक चमश है मिलाए चाटिये उसको सुबह और पीचे से गुनगुना पानी देजिए यूरिक एसिट के लिए सबसे अच्छी मेडिसिन है घिये का रस एक प्रस निकालिए फिर उसमें 5 पते घनियें कि 5 पते पुदीने के 5 पते तुलसी तीनों पीस के मिला लिजे इसको पीना और सुबह खाली पेट पियेंगे तो बहुत अच्छा नहीं तो दुपहर को खाने के आदा गंटे के बार अस्थमा के लिए दालचीन पाउडर एक च अगर यूरिन रुख गया है किसी का भी तो आप एक काम करिए एक होमियोपैथी की दवा का नाम लिख लिए वो दवा आपके घर में नहीं होमियोपैथी की दवा है किसी के साथ भी यह हो सकता है बच्चों के साथ भी हो सकता है बड़ों के साथ यूरिन पूरी तरह से रुख गया अब बेट फूलता जाएगा यूरिन जब तक बाहर नहीं निकलेगा और अनीजीनेस और सारक कुछ होने वाला एक दवा है उसका नाम है एकोनाइट ए-सी-ओ मैंने इसको बहुत पहले बताए था हर्ट के लिए जब अटेग आता हो रात को दाई तीर वजे आप ये दवा की ड्रॉप डाल दीजे वो मरेगा नहीं आत्मी तो ये हर्ट अटेग में भी काम आती है बेस्ट प्रिवेंटिव मेडिसिन है और यूरिन रिटेंशन की तो स सबसे अच्छी मेडिसिन है पेशाब रुक गया हो इस दवा की तीप बून डाल दीजे जीप पर दस-दस मिनट में बिल्कुल खुलकर पेशाब हो जाए अपने बच्चों को नहीं पीने देते अपने लोगों को नहीं मैंने जब पहली बार देखा उन लोगों को इस बारे में काम करते मने तो मुझे बहुत हैरानी हुई फिर बहुत पूछा मैंने क्यों नहीं पीते क्या प्रॉब्लम है तुम तो गाई रखते हो तो उन्होंने बहुत धीरे से बहुत दिन बात बताया कि इससे कैंसर होता है जर्सी गाई के दूट से हैं एच एफ मने होलेस्टियन फ्रीज हैं जर्सी गाई की एक नसल है तो वह सभी के दूट से प्राबलम है इसलिए डेलमार्ग में नॉर्वे में सुटन में फिनलेंट में एक भी देश जो सब जर्सी गाई पालते हैं को गाय का दूद नहीं पीते हैं चाय भी पीएंगे तो काली चाय पीते हैं बिना दूद की चाय नाग में गी डालो गाय का कलॉड निकल जाएगा या दोड़े दिन चूना लो क्योंकि मरी ट्रेन का टाइम हो रहा है एक दवा लिख लो आप आपके लिए है बाकी कोई ना लिखे इस दवा को क्योंकि यह जर्णल मेडिसिन नहीं है इदी के केस के लिए या कोई ऐसा केस आपको मिले तो उसको बताएं जिनको पढ़ते पढ़ते जब किया जाती है यह हर्ट की प्रॉब्लम है और सीरियस प्रॉब्लम इसकी दवा काली फॉस के आगे नंबर लिख दीजे थ्री एक्स थ्री एक्स यह दवा की चार चार बोलियां तीन बार दिद контр Kill धुस के हैं झार जार चार जा कर यह दोवा के चार चार को इसकी फवा कर दॉच्वा के लिजे बार दो जो मिलें ङित्व मरी की जा मारra को हो ज़र भी जा जानली का जाय कूै कर के जाली है